हेलो CFA Candidates I welcome you all to this new revisionary series of CFA level 1 2024 exams हम स्टार्ट कर रहे हैं सब्जेक्ट डेरिवेटिव से डेरिवेटिव सब्जेक्ट के बारे में दो मिनिट लगा के बात कर लेते हैं देन विल जंप यह चोटे चोटे से लगी बाट दिया गया है चोटे चोटे से बना दिये गए सो दैट आप लोगों से कुछ मिस्स ना हो एंड कीपिंग दवडियू का लेवल डेरिवेटिव का इजी टू मीडियम रहता है मेरे ख्याल से बहुत जादा मुश्किल कुष्टिंस इससे नहीं आते हैं प्रैक्टिकल कुष्टिंस एक्जाम में नहीं पूछे जाते हैं मुझे ऐसा लगता है एक्जाम का फोकस या एलोएस की अगर मैं बात करूं तो वह थियोरी परें बट आप जो वीडियो देखोगी उसमें पूछे जाते हैं I don't really mean theoretical I should have said here theory from analytical point of view तो this is actually analytical analytical meaning कि आप से चीजें आप से प्रैक्टिकल कुष्टिंस पूछे जाएंगे without giving the exact what you call numbers तो आप से जो questions पूछे जाएंगे वह आप से तब बनेंगे अगर आपको practically चीज़ें बहुत अच्छे से समझ आती है but question में कुछ number के लिए नहीं बोलेगा कुछ calculate करने के लिए नहीं बोलेगा but अगर आपको चीज़े practically समझ नहीं आती है तो exam में question solve करना मुश्किल हो जाएगा वैसे question का level मेरे इसाब से generally easy to medium के बीच में रहता है the most critical part about derivatives is that level 2 और level 3 के derivatives का base यहां पर level 1 में बनता है अब होता क्या है कि candidates because this is a portion which is generally slightly lower in terms of weightage candidates इसे फटा-फट पढ़के निकाल देते हैं या फिर कुछ बहुत फास्ट वीडियो देखके clear कर लेते हैं कि चार-पांच घंटे में पूरा पूरा derivatives हो गया नकी इसमें बहुत जादी बड़ी problem problem यह है दोस्त कि आपका level 2 और level 3 का basics हो गया पूरी तरीके से खराब next hedge funds is a big career option for CFA charter holders and CFA experts मेरे class में बहुत सारे स्टूडेंट्स हैं जो अभी prop desk के लिए work कर रहे हैं they make really really good money even during their 11 exams even during their 11 candidates there is no reason कि अगर आपके derivatives के basics अच्छे नहीं अच्छे हो तो आपको in prop desk in hedge funds में बहुत अच्छी profiles में बहुत अच्छे पे पाकेज़ पे जौब ना विले but that is only possible if you understand things practically as I said I come from a background where I deal with derivatives on a day-to-day basis in practical real life my trading volumes are really really big I focus on the fact that I don't want to be a YouTube trader that's why I mean so practically I trade on a prop desk ठीक है नो तो prop desk पे हम इतनी जादी openly YouTube पे ट्रेड नहीं कर सकते we don't really showcase the amount of money we make the amount of positions that we have we the strategies are proprietary मतलब हम ये strategies को publicly available नहीं कर सकते otherwise हमारी edge lose हो जाएगी that's the thing so that's why all I can say is that मैं जब derivatives आपको पढ़ाऊंगा तो बहुत जादा analytical standpoint से पढ़ाऊंगा even if you have studied it earlier I can 100% guarantee that you will learn a lot while viewing these videos all I require from you is a lot of patients expect ये मुझसे बिल्कुल मत करिएगा चाहे इस वीडियो में चाहे आगे की वीडियो जोएंगी उनमें कि मैं आपको तीन गंटे चार गंटे में सारा का सारा स्लिबस पटाफट करा दूं आपको उपर उपर से रट्टे मारने वाली knowledge आ जाए वो इंटेंशन ही नहीं है आपको थोड़ा सा समय लगाना पड़ेगा बट मैं एक चीज़ की 100 परसेंट प्रॉमिस करता हूं अगर आप इन वीडियो को देख रहे हैं साथ में नोट बना रहे हैं तो मैं 100 परसेंट प्रॉमिस कर रहा हूं आपको डाइट यॉर सेल्ट स्टड सारे हैं तो साथ में नोट जरूर बनाईएगा मैं बहुत जादा सिस्टेमाटिक तरीके से नोट फॉर्माट में मूव करता हूं तो नोट जरूर बनाईएगा वैनेवर वांट तो स्टडी एनिफिंग गो बाक एंड रिव्यू दे नोट से अब चलते हैं रीडिंग्स की अची बात है आप देरेक्ली सीबुक देख रहें तो भी रीडिंग्स यहीं है तो लेट मी से दिस एज सी एफ ए रीडिंग्स के एसाब से कि यह हो जाएंगे टेन ऐसा जस्ट सेक कि यह हो गई सीएफ की दस ठीक है जी अब श्वैजर के साफ से यह लर्निंग मॉड्यूल से सीएफ के साफ से यह रीडिंग नंबर है मुझे बहुत जादा फोकस चाहिए आपका इस टेबल के तरफ देखिएगा द्यान से जब मैं आपको डेरिवेटिव्स पढ़ाऊंगा आपकी बुक में जो ओर्डर दिया हुए वह यह इस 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 टेटेट डवन स्टेटेट इन फ्रंट ऑफ यू यह और मेरे इसाब से हद वाहियाद और बुरा और पढ़ने के लिए अगर आप इस ओर्डर में पढ़ेंगे अगर आप चीज़ें अच्छे से पढ़ना चाहते हैं तो प्लीज फॉलोव दा ओर्डर डैट आयम यूज मैं आपको सबसे पहले डेरिवेटिव का नीड्स बेसिक्स क्यों जहुरत पढ़ी हो सिखाऊंगा यह सब सिखाऊंगा फॉवर्ड के माध्यम से मतलब रीडिंग 72 यह सबसे पहले होगा फॉवर्ड के साथ ही अंदर एक तरीके से तो यहां पर कवर हो जाएगा नेक्स्ट फॉप मल्टिपल एफारेस कंबाइन बिकम सॉब्स एट्स इस यूर रीडिंग नुबर तो मैं सबसे पहले यह वाली रीडिंग पढ़ाऊंगा रीडिंग फाइ ठीक है नेक्स्ट वी विल स्टडी रीडिंग नंबर 71 या फिर सीएफे के साब से रीडिंग नंबर 4 मैंने आपको जो मेरा ओर्डर है क्लास ओर्डर वह यहां पर लिखके दिया हुआ है मैं इस फॉर्माट में आपके साथ चलता रहूंगा वान तो सेवन रीडिंग यह कं इसके पूरी की पूरी चीज़ें कवर हो चुकी है यहां पर इस एक रीडिंग का सेल्फ डिसकुशन सेल्फ स्टडी सेल्फ रीडिंग फॉर 30 मिनट्स रिक्वाइड होगा प्लीज जा कि अपनी बुक से कर लीज़ेगा इफ यू फॉलो दिस आई थेंग यू कन बी शूर्ट इन डेरिवेटिव स्पोर्शन आफ यह मेरी गैरेंटी है मेरे क्लास में मुल था कि चार-पांच घंटे में कंप्लीट नहीं होगा तो पूरी की पूरी डेरिवेटिव को दो तीन पार्ट में हमने तोड़ दिया है यह यह वीडियो फस्पार्ट है इसके अगली पार्ट आगे चलके आ जाएंगे मेरे ख्याल से वी आर एस्टिमेटिंटिंग देल भी और टू पार्ट तो वन रिडिंग यह मतब एक वीडियो यह होगई इसके अगली एक और वीडियो लेके आएंगे आपके लिए दिज टू वीडियो विडियो विल डू दू दट कंप्लीट बिट ऑफ डेरिवेटिवेटिवेटिव पॉर्यू थांक्स अलोट लेट्स मू से होती है यह स्टुडियो सेट अप है वो लाइव सेट अप है स्टूडियो सेट अप में कैमरा एंगल काफी अच्छे रहते हैं विकास देर इस नो सुडेंट सेटिंग इन फ्रेंट आफ यह चोटा सा वडियो कॉल एड्जस्में आपको करना पड़ेगा प्लीज बीज आप इसके बदले विस्तारा इंग विस्तारा इसके बदले विस्तारा एयरलाइन्स और क्रूड ओयल मैनुफाक्टरर को गिन लीजे मुझे फरक नहीं पड़ेगा ठीके आप कोई भी दो परसन को रख लीजे दा स्टोरी विल वर्क पर्फेक्टली फाइन आई लव मेकडीज आई लव पोटैटोज आई लव फार्मर्स इसलिए मैं इसके भी टाइम जीरो लेट से आई स्टाट मैं ओन बर्गर मेनुफाक्टर बर्गर लेट स्टाट मैं रेस्टरॉण ठीक है मैं विलाइगो बॉट माइब बिजनेस ऐल गो इन दे मार्केट बाइब बंस बाइब ब्रेड बाइब ऑल टॉपिंग्स दिस दाइट बाइब पोटैटोज बाइब दो स्टिक्की मैं की आजाती हैं तो है ना मैं उन्हें लेकर आऊंगा बर्गर फिलिप करूंग किलो कि लेटस दस रुपए की एक बर्गर में लग रही है एंड सो और इंसो फूर्ट इतने रुपए के मसाले इतने रुपए का बटर इतना रुपए तेल डिस डाट आइक इन आई नो दप्राइस ऑफ और रॉम माटेरियल कंपोनेंट्स पॉर येस और लो इफ आए वा यहां बोल दे रहा हूं आपको समझ आएगा तो मैं बर्गर्स की प्राइजिंग कैसे करूंगा I will say that मेरे जितने भी रॉम माटेरियल कॉस्ट आए उमानलो 20 रुपए का अगया ठीक है ना इस पर मैं डाइरेक्ट लेबर गिन ले रहा हूं कि पीपल इंवर्ड वेटर्स एंड डिलिवरी ड्राइवर्स देस्ट आइवरी मैं यह मैं सारे के सारे किन लेता हूं दस रुपए ठीक है अधर एक्स्पेंस दस रुपए यही हो गई कॉस्ट चालिस रुपए का बर्गर बना I say that I will have 25% profit margin I will sell this burger at 50 rupees yes no for every burger sold I'll make 10 bucks sure no friction in this piece correct if let's say I'm standing at time zero I know for a fact that मैं 10 रुपए एक बर्गर के पीछे कमा रहा हूंग correct I start doing this the business runs bloody well बहतरीन चलता है business I start opening franchisees the volume gets even bigger and then I become mcdonald's correct ab once we are talking about any company आपको आज का भाव तो पता है रॉप मतेरियल का या रूज़ों या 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 ना लूओं तिक रॉपिटेबल होंगा या नहीं करेक्ट इस फ्रेंचाइज छोड़ो लेट से अभी सारे के सारी ओनर ऑपरेटेट स्टोर से ओनर ऑपरेटेट मेरे पास बहुत पैसा है मैं जाके एक जगा करी दूंगा वहां पे कंस्ट्रक्शन कराऊंगा वहीं पर ही मार्केटिंग करूंगा लोकली एंडाल सेलिट लेट से इस इ फुला हुए यह लोग मेट्रो कुछ पैसे देते होंगे हर महीने के यहां चलो 20 लाग रुपए 25 लाग रुपए रेंट दिया महीन होगा वर्ट इफ लेट से आंब बर्गर सेंग मेग डीज आम ओपनिंग वन अफ मैं स्टोर्स इन करनाट प्लेस राजीर चौक मेट्रो स करेक्ट अगर मैं महीने के तीसलाग रुपए कमा लेता हूं और वहां तीसलाग के खर्चा है वीर इन दगेम विकश देन आमेट नो आमेट ब्रेक इवन लेवल फिर दीरे दीरे रिवेन्यू बढ़ता जाएगा तो वही रहने वाली है फिक्स्कॉस्ट पढ़ा हुए ना जिसकी वैसे लिवरे जाता था आपके पास नहीं पड़ा तो कोई टेंशन नहीं जो मैं बोल रहा हूं उसे समझ आजाएगा आपको महीने का मेना रनिंग खर्चा 30 लाग रुपए का है मुझे यह देख रहा है कि क्या मैं कहीं से भी 30 लाग रुपए जोड़ पाऊंगा नाओ इल स्टार्ट थिंकिंग कि ओके इफ आई सेल एक्स नंबर ऑफ बर्गर मेरा कॉस्ट होगा 40 रुपए मेरी सेल प्राइज होगी 50 रुपए मैं 10 रुपए कमाऊंगो तीस लाग विचने मिलब दिन के कि इन विदन ए टीन लाग डिवाइड वाइड वाय-थिद दस ऑर बर्गर दिन के बेचने दिन मैं 15 घंटे और उपरेट करें यह मांदो 10 घंटे और गुपरेट कर रहें तो दस ब्रुपरेट के तो दस आर बर्गर पर गंटे निकलने चीवर ऐसी क हाँ या ना यहीं से प्रॉब्लम स्टार्ट होती हूं कि रॉम माटेरियल में क्या आ रहे हैं पोटाइटोस वीट वेजीज ओईल या बटर येस नो ओल दीज प्रोड़क्स आर कॉल्ड कमोडिटीज इनके प्राइज वेरी करते रहेंगे पोटाइटोस के प्राइज विल डिपेंड ओन तो वो किसान आदमी बनाएगा मंडी में बेचेगा वहां से रिलाइंस फ्रेश पर आएंगे वहां से आप लोग खरीदेंगे ना इनको कोई स्पेसिफिक लोग पोटाइटोस सप्लाइ गरते होंगे येस नू अब अगर यह पोटाइटोस का भाव उपर नीचे होता रहे तो यह जो 40 रुपए यह वी ऊपर नीचे होता रहना चाहिए इन दा सेम को रिलेशन पोटाइटोस का प्राइस गोज अप फॉट्टी रुपी शूट बंप आलू के भाव गिर जाए तो यह भी भाव गिर जाना चाहिए येस नू तो जैसे हम हमें जब भी जोएल्री ले आज का भाव 42 रुपए अबर गए आज 41 पचास आज 30 है ना और आलू जादा होगा थी किसानों ने तो लो आज 25 रुपए ओफर भी तभी निकालेंगे हाँ या ना जेमिन प्रॉब्लम और इस इस नौट अस्टोरी दाइं मेकिंग इड़ दॉप इस आक्चुली है प्रॉफिट्स विल्हाव हाई को रिलेशन तु दॉद प्राइज अप्राइज अपने प्राइज में स्टेबिलिटी कैसे लाग आप सोचके देखो ना screener.com नाम सुना है ना screener.com पे आप कंपनी के पिछले 10 साल के प्रॉफिट्स देख सकते आप रिलाइंस ऐसी कंपनी इसके प्रॉफिट देखेंगे 100 120 150 180 200 250 देज़ा लॉजिकल अप्साइट ट्रेंड इन गरेक्ट टीच एसके ट्रेंड देखेंगे देज़न देज़न और लॉजिकल अप्साइट ट्रेंड इन इस अप्रॉफिट्स आ राइसें अन्द कर्व इस लाइग दिस शुरू में फ्लाइगा इन देन शर्टनली बिकांव स्टील तो बाद में एक्स्पोनेंशियल राइज होने कर जा रहा है करेक्ट नाओ इफ यू कम टू दिस डूमेंग और मेंग डीज के प्रॉफिट्स आपको यू उपर नीचे दिख रहे हैं तो वोड़ वांट टो बीडा इन्वेस्टर इन्वेस्टर इन्वेस्टमेंट तो पॉइंट ही नहीं में इन्वेस्ट करने का इन्वेस्टर इफ को छोड़ो व्यूव। एक्सिस्टिंग मैंने मेड़ी लगा है आएम दी ओनर ऑफ मेड़ी आएम थिंकिंग आई ब्लडी एल आई डॉन्ट नो मैं पैसा कित्ता कमा हुआ इस से कौन से नए स्टोर ओपन करूँ अगर मैं मेड़ी की जगह पर हो तो मुझे लएगा मैं किसी तरीके से स्टोर ओपन करने को छोड़ कि गुड़दाओं में नॉइडा में सीपी में जगह लेनी है उसको छोड़ खेत खरीद आलू पक्के कर पहले बर्गर तो होई जाएंगे आलू कर आलू हाथ पे नहीं आ रहे हैं भीग ले हाँ या ना दिस वन साइड ऑफ प्रोग्लम तू बढ़ गया तो एक एडवांटेक भी चल रहा है कल भाव गिर गया तो है ना यह यह मान लो यह पूरे बीस रुपए आलू के यह है कि लेट सेगे कंप्लीट ट्वेंटी रुपीज ऑफ पोटैटो जोनी ना मैग्डीज वूड लवग दा सिट्वेशन वें तुमोरो दिस 20 becomes 10 किसान आलू बहुत लोगा दें और यह बीस रुपर गिरके दस रुपर हो जाए मैग्डीज की पार्टी है है ना फुदी बर्गर गाएंगे बैटके अपने पार्टी बर्गर गाओ है ना बट ऑनेस्ली स्टीकिंग अगर ऐसा केस है ना देन यह रुनिंग ऑन होग त दुबारा सुनना क्या क्या रहूंगे मैग्डीज is operating in which process they are operating on a cost plus basis उनको चाले सुर्पे की कॉस्ट पढ़ रही है तो दस रुपे की प्रॉफेट मार्जिन ले रहे हैं कॉस्ट का 25% tomorrow if the prices of raw material drop from 20 to 10 what will be the overall cost of the burger 30 what will be the profit margin 25% तीजर वर्वेट पच्छे स्टका जोड़के 37.5 में निकाल देंगे बर्गत हाँ या ना अगर मेंग्डी आज पोटैटो खरीदने क्ले जा रहा है आज मार्केट से आलू खरीदने क्ले जा रहा है तो तो देंगो प्राइस पर शूर परिक्या, निक्ट यूरे या से क्टिमे का है यह रहा है इस्टीर पाइस सब्चिकोर्चिक्ट कि اسब सुट उड पोटैक संद देंग धेरो दो अचोर्ज एपरकर यह ए तो एीजवाइस्टीर को यू तक्टोरख उतने है तो देंग Il आस पूटोड़क्टी अ입니다 प्राइस द्रॉब्स बिलोग ट्विंटी वाट आम ट्राइं टू से इस इवन फॉर अलोग यह उनको अंसर टेनिटी बर्दाश्ट नहीं हो दिये वह बोल रहें ठीक है कम हो जाएगा तो हो जाएगा लेकिन मैं आज गिनू क्या मैं आज क्या एक्सपेक्ट करूं मेरी कॉस आएगी कितनी मैं बर्गर बेचूंगा कितने विकास प्राइस के साथ साथ डिमांड भी लिंक हो जाएगी ये कल आलू कभाव बीस से एकसो बीस पहुंच जाएगा प्र तो कोई नहीं खा रहा है बर्गर फिर तो चिकन बिर्यानी फिर किस बात क्यार मैंटीज के आलू प इसको एक बार पार्क करते हैं अब दूसरे वरण्दगी प्रॉब्लम सुनते हैं लोग करें एलेक्शन भी आ रहे इनकी प्रॉब्लम की पहले बात करो कि उब्गेंड़ ये तो फिर भी मेटीज हैं इनको तो क्या होब या तो एक मिलियों डॉलर का प्रॉफिट आएगगा या तो एटब्रीट इन डॉलर्स का है न यह तो सौर्टेड अब दूसरे एंड प्रॉब्लम देज़ें एलेक्शन भी आ रहें किसानों की बुद्ध की बात कर लेते हैं एक बात है न है इन्हें आलू खरीदने दे उन बिछारों को बेचने हैं कि वहां पर वह क्या कह रहे हैं वहां पर फामर्स तेंग यहां यहां पर जाके बेच सकता हूं मानलो आज बहुत महेंगे बिक रहाएं तो उनको मोटिवेशन आए उनको लएगा कहां यह सब कुछ दूसरी चीज़े हुगाते हैं आलू युगाओ इसी प्रॉपिट है एक कि किसां टो इंचेलिजयन था निस एंट फेड़ लग गया तुम सब किसांत तुम सब ने अलू लगा अपने यह कि पर csukत में थे ने मारकेटी मिठीडि मेटी नहीं है इंडिमांड इस रूपे की democrats साफ सब्सक्रेड नहीं हैं महें इस तो दो दो रुपह बच जाएगा अब वो कॉस्ट आ गई सॉरी अब जो मार्केट का जो प्राइज आ गया वो आ गया पंदरह रुप्य का पहले जो दो रुपह बच रहा था अब तीन रुपह जेट से जा रहे हैं let's say your cost of producing potatoes was 18 and your expected selling price of the potatoes was 20. but because everyone was growing potatoes there was too much harvest of potatoes in the market the prices of potato fall to let's say 15 your expected profit was 3 per kg your actual profit is minus 2 per kg hiya no it's other the cleave me you know the fact of the matter is they are not even recovering their cause they are gone they are gone yet to pack a little thing ही लुटेंगे एक नहीं तो बहुत सारे लुटने वाले एक साथ है ठीक है न यह तो समझी problem मेग्डी जानना चाह रहा है कि certainty से यह पता चल जाए कि आफ्टर वन यह आफ्टर सिक्स मॉन्स आफ्टर तो यह विल बीड़ आउट फ्लो ओफ मनी देट आइवल आप तो दू इन और तो गेट हंड्रेट केजीज ऑफ पुटाइटो यह नो फार्मर जानना चाह रहा है कि आफ्टर सिक्स मॉन्स वन यह टू यह जब भी वाट विल बीड़ कैश आउट फ्लो देट आइवल गेट पॉर गेविंग अवे हंड्रेट केजीज ऑफ पुटाइटो यह स्नु करेक्ट दोनों को प्राइज ऐसेटेंट करना है फ्यूचर का ठीक है यह विट मी तिल दिस पॉइंट वाट देसेज वोटरें काम करते हैं आज ही तै कर लेते हैं दो लोग की प्रॉब्लम थी एक थी मैगडीज एक था फार्मर मैगडीज फार्मर मैगडीज को फियर है कि प्राइस गिरना जाएं मा लक्षमी से डरो पार्मर को डर है प्राइस गिरना जाए ना वैसे दोनों को डर क्या है प्राइस अंसर्टिनिटी अट ताइम वन या फिर एनी टाइम विच इस बियॉंड टाइम जीरो नहीं होना चीह ताइम जीरो के बाद पोई भी पॉइंट पे क्या प्राइस होगा ताइस देर फियर यस नो है नो ओके दिस वाज देरिवेटर वर बॉन लाइक इस स्टाठी ऐसे हुआ था इस नो इसको एक साल बाद तो भाव मिलता है का कॉस्ट लगती है कि मिला के हमारी लंका लग जाती है तोकि हम आउटफ्लो आज कर रहें इन डियूसाल बाद क्या इन फिल बिल्ट होगा डिपेंट अन्द, मार्किट डैड़निक से टाइम one, विविड़। बंकरफिद वे अर आप लोग बहुत लोग उनको आरतिया भी बोलते होंगे आरती यह ना जिन्होंने नहीं सुना मैंने कुछ बोला नहीं आपने कुछ सुना नहीं मुझे नहीं पता रती इस क्या होते हैं पता नहीं कहां से लेकर आजाते हैं लोग मैंने कुछ निगां ठीक है हाओ डिड़ दा कॉंसेप्ट स्टार्ट एक बार वो देखते हैं फार्मर्स आर स्ट्रॉगलिंग विद फैक्ट देड़ प्राइज में डिक्रीज दपर प्राइज ऑफ देर प्रोड्यूस आलू और प पोटैटो की हार्वेस्ट फसल होगे और हम काटे इसमें एक साल लग जाएगा मैं को बेचना एक साल के बाद है इन्होंने क्या कि है इन्होंने बोला आज ने कॉंट्राक्ट एंटर कर लेता हूं बिट्वीन फार्मर कि एंड शॉपकीपर ठीक है तो मान लो रिलाइंस कि से writeわか स्वाइब करीव अमेश्छ फिए रिलाइंस एंट फ़ार्मर अंधोर इंटर इंटर इंस बंडर लासे आप निघ्ट्राक्ट मेरे लिखा होगा वाट विल इस कांट्राक्ट इस कांट्राक्ट इस कांट्राक्ट है बी एंटर एट यहाप डेट लिखी होगी और टी जीरो और यहमारे संब पार्मर र्लाइंस कोira देने वाला को पोटैटो और क्या लेने वाला है पैसे ठीक है इस कॉंट्राक्ट विल से दाट टाइम वन फार्मर विल डिलिवर पोटैटोस तू रिलाइंस एंड रिलाइंस विल पे दमनी तू फार्मर यह पैसा कब मिलेगा टी-वन पर टी वन पे ती वनमनी विल एक्सचेंज हैंस आट टी ग्लाइंड यह कितना पैसा होगा एक हे कितना पैसा होगँ यह टाइम जीरो पर टाइम बैफ टीरो यृट टाइम बइस इरो का पॉर दोस उसे जीरो कि आंप दोस उसे बशा तक है कि मैं या इस धरगी नहीं है उसे तक्म में ने डिन एब ढरत से हाग्ट है is the most important thing that will define your success सब के सब एक आंसर दे रहे हैं दोजन्ट मीन वो सही है दोजन्ट मीन की वो गलत हो दोजन्ट मीन की वो सही है इधर it means nothing to you it should mean nothing and it's a good thing that to you it meant nothing so now money will exchange money will be exchanged at t1 how much money would be exchanged at t1 is determined at is determined at अगर ये भी टीवे नहीं है तो फिर कॉंट्राक्ट के पास कह रहा है मेरे साथ कॉंट्राक्ट मोटा भर कह रहे हैं कटते हैं क्या कॉंट्राक्ट के रहे हैं एक साल बाद इसाइब तो किसे पर जोचर मोटा रहा क्यों ते रहे पास तो फिर में एक साल बाद ही हम अना सीरा हालू लेक्रिए पर चीर्ट कर जेए लिए हम बैट्ट्याज वेक। निछे लिए हैं अना थास तो यह जा अन ट्स तो चार्स को गार प्र. बालू मच्टन बनीवस दीए हैंगे का जीए प्रीछ प्राइज ना लाए तो पैसे का आदान परदान होगा ही नहीं नो एक्सचेंज अ मनी एक्सचेंज अट टाइम जीरो लिखना तो है मनी एक्सचेंज टाइम जो दिया तर्फिर आपने दो अप्शन नहीं जो दिया को एक रुपया नहीं हो रहा है मुझे उसके चहरे को देखके रहा कि वो भॉज जाया तो एक में भी एक्सचेंज नो एट्ट टाइम जीरो क्या होगा एक पटाइम लिख होगा है के सिर्फ और सिर्फ पड़ाक्ट साइए इंबर इस कॉंट्राक्ट की बात कर ले देन चुह we finalize that this contract is entered at time 0 money is exchanged at time 1 at time 0 what is the money exchange कोई किसी को एक रुपया नहीं दे रहा at time 0 क्या हो रहा है सिर्फ साइन मारने दो दो सिर्फ कॉंट्राक्ट पे साइन हो रहा है कि हंजी रिलाइंस is promising I'll supply potatoes इसके से बाद कुछ नहीं होगा लेकिन कितना पैसा लिया जाएगा फार्मर्स ने फार्मर्स जितना पैसा लेंगे और रिलाइंस को जितना पैसा देना पड़ेगा यह को यह देटर्मेन कब होगा टी जी रो पर यह लुद घी जी रो पर टी वन पर होना है तो कंट्राक किस बात कर रहे है पिर टीए तो गार्यों तो प्राइज money at time 1 दुबारा the contract is being entered at T 0 and the contract says that the farmers will deliver potatoes at time 1 at a pre-determined price price being defined today itself yes no this contract is called a forward contract आपके लिए तो यह सिर्फ एक contract है इस contract में बोला के जा रहा है एक साल के बाद delivery ली जाएगी या दी जाएगी डिलिवरी दे कौन रहा है पार्मर उसकी पोजिशन को एफ माइनस बोलूंगा में यह contract क्या हुआ बता न दिस contract is in is a forward contract इस contract is a forward contract इस थो इस दो पार्टी जैंड कौन कौन पार्मर एंड रिलाइंस मैं इनकी पोजीशन क्या बोलूँ है देखना दिस पर्सन फार्मर विल डिलिवर दा कॉंट्राक्ट सॉरी विल डिलिवर दा पोटाइटो ठीक है न इसकी पोजीशन क्या है पोजीशन क्या सेल पोटाटो इसकी पोजीशन क्या है वाइप पोटाटो जप्लस नूं यह कौन्ट किसंट के तहत कम हो रहे है फॉरवड कोंट्राक के तहल so I will call this as F minus and F plus yes no with me till this point sure okay let's say at time 0 the contract is entered into the contract says that the farmers will deliver the potatoes at time 1 at okay I will be 25 I can see time 0 I can tell you time 1 P25 farmer Lega the line P25 per kg rupees 25 per kg yes yes so here I pay forward price Koga rupees 25 per kg sure yeah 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 कि वाट इस दी अंडर लाइंग और है पुटाइटो बात निकली है तो बोल दिया अपना कोई लेना देना नहीं है इस वर्ट से बीडिक है क्यों बोला बता दे रहा हूं कि आपका पस्ट एलो ऐसे तो यह सारी की सारी चीजों का डेफिनेशन देते हैं मैं नहीं पढ़ पा पाटी ने वह सब नहीं पढ़ूँआ मैं मेरे लिए ठीक है एफ माइनस इस शॉट फॉरवर्ड कॉंट्राक्ट अब प्लस इस लॉंग फॉरवर्ड कॉंट्राक्ट कि कंवेंशन है कि एक को शॉट एक को लॉंग बुला जा रहें लॉंग मतलब बाइंग पोजिशन शॉ प्राइस ऑफ पोटैटोस एक ताइम वन इस रूपीस 35 पर केजी इन था सेनरियो फार्मर रिलाइंस पोटैटोस डिलिवर होंगे एड टाइम वन यहां पर कितने पैसे मिलेंगे टोटल यह आपने लिखना आपने नोटबुक में बोलना नहीं यह व्यक्तु राइट देस इन यह नोटबुक इव दप्राइज एक टी वन इस रुपीस 35 पर केजी बोट मैच विछ विल्ट फार्मर जेसर वनियर इव दाप्ड लॉपीस 20 पर केजी अबthe prize drop 2 21 पर केजी वा विल दा फार्मर जेट तैम वन यह दोनों की दूना चीज़े शमर नीं आपने टो इफ आई वूड बीन यॉर पोजिशन आई वूड मेक दिस एज माइन नोट्स या चलो ठीक है नोट्स में लिखवा दूंगा अभी नोट्स की चिंता मत करो अभी नोट्स की चिंता मत करो बस यह दो आंसर निकालो और अपने पेज के टॉप पे लिख दो एक साल के बाद भाव कुछ भी ओ फरक ही नहीं पड़ता है पच्छिस रुपे इंटू सौ रुपीज 25 पर केजीज इंटू हंड्रेट केजीज पच्छिस सौ रुपे दिये जाएंगे इस इस पॉइंटर करने का तो रीजन ही यही था ना कि आप क्या चाहते थे कि प्राइस कुछ भी हो लेना देना आजी सेट कर ले प्राइस इस fixation is the mandate for this no to the price that would one of the money that would be exchanged will be 2500 irrespective of the market price at time one with me till this point correct okay अच्छे एक बात बुता ना गुझा पॉरा मुह अहीं देखना इस पीस इस कॉल्ट फॉर्वर्ड प्राइस इसे प्राइस कह रहें करें इस देश्ट प्राइब दे प्राइब दे गॉंट्राक्ट यह जो मैंने आपको सारा का सारा सिखाय ए है ना और दिस इस कॉल्ड फिजिकल सेटिल्मेंट यह है फिजिकल सेटिल्मेंट इसके अगला तुछ एक वर्जन देखेंगे लेकिन अभी तक कि इतना समझा है उतना इनप है कि चलो अगला वर्जन भी देख लेते हैं फिर नोट्स को कम्प्लीट करा दूँगा सुनना कि दिरा टाइम्स वेन एक्जाक्ट इस सेम कॉंट्रैक्ट इस एंटर्ड बट क्या होगा लेट से जो रिलाइंस है यह है गुड़गाओं में और अग्ड इस फार्मर इसन पंजाब इस नाओ वाट है थापन्स इस थाट इस तो पीपल आव एंटर्ड इंट्ट इन तो अग्स्चेंज पोटैटो इस ट्रूपिज ट्रूपिश्ट पर केजी और एक्ट यह पोटैटोस का भाव निकल गया 35 पर केजी दुबारा बोल रहा हूं अब का जो स्टेट्मेंट बोलू है यह बहुत जादा इसका इंपोर्टेरবक है आपके लेवल टू के अंडर स्टैंडिंग के आपकी प्रॉक्यू अंडर्स्टिक से मिल आँखाम सारी है केंडिडेट से मिलता हूं लेवल 3 केंडिडेट से मिलता हूं थैडली बहुत सारे टीचर्स को देखता हूं जो अपने केंडिडेट्स को एक वरजन में पढ़ना सिखाते हैं वो क्या बोलते हैं दैट F-plus forward plus यह long forward contract is the party which has agreed to has entered into a contract to buy the underlying at a predetermined price by definition this is correct but by intuition by logics this is stupid अगर हम यही भाशा बोलते रहेंगे रटते रहेंगे तो हमें करने कुछ नहीं आगा इसे कॉल ऑप्शन में बोलते हैं कि a long call has the right but not an obligation to buy the contract at exercise price पर शॉर्ट फॉर्वड शॉर्ट कॉल क्ली क्या बोलते हैं कि शॉर्ट फॉर्वड हैं अब्लिगेशन टूसेल दिए अंडर लाइं यह the obligation to deliver the underline at the exercise price यह ना बहुत जादा जार जानेश है आपके इस तरीके से पढ़ेंगे तो डेफिनेशन सोल हो जाएगी अच्छा एक पॉजिटिव साइड इस तरीके से पढ़ने का मैंने जो भी डेफिनेशन बोली है आपको समझ आरी थी कौल वाली को छोड़ दो पर आपको अधरवाइस समझ आरी थी आपके एक्जैम का ये लेवल लेवल से तीन पोजिशन लिखेंगे बोलेंगे बता इन में से लॉंग फॉरवड कॉंट्राक्ट उसके आप तीन डेफिनेशन दियोंगे और एक पर टिक मारों हो गया एक्जैम में इस लेवल के कुश्चिन पूछे जाते हैं ठीक है प्राक्टिकल लाइफ में क्या देखते हैं ये बोलने से डेफिनेशन अच्छी आ रही है लेकिन इंट्यूशन नहीं आ रहा है अब इंट्यूशन डवलप करते हैं ध्यान दीजेगा एम हंड्रेट परसेंट शूर इफ यू गिव मी नेक्स 10 मिनिट्स आफ यॉर् मैंने टी जीरो पर कॉंट्राक्ट एंटर किया कि मैं 25 रुपए में एक किलो अलू सप्लाइ करूं एक साल के बाद भाव हो गया 35 रुपए मुझे खुशी होनी चाहिए दूख हाई क्यों एंटर गिया 35 का विग्जात है हाँ या ना करेक्ट है अच्छा बात बताव मान ल लेकिन आप कॉंट्राक्ट एंटर कर लिया कितने का बेचना पड़ रहा है 25 का टीक है दस रुपए का डिफरेंस आ रहे है प्राक्टिकली 10 रुपए का डिफरेंस है है ना मैं 55 रुपए के आलू सप्लाइग करू इसके बदले 55 रुपए लूप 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 दिस वन व पे आफ लोजिंग दो प्राइब दी अधर वे गैन भी इडि अधर वे गैन भी थाट इन दिस केस फार्मर वाज फार्मर है प्रॉमिस दाट टाइम वन पे टाइम वन पे कितना कैश इंफ्लो होना है एक बार हंड्रेड रुपीज पर गेजी को हटा देता हूं इसे 2525 भी कर देता हूं टाइम वन पे यह ग्राफ बनेगा यह इमेज बनेगी यह जानना मतलब दिस वाज डिस्फाइंड एटी जीरो इसल्फ इसंट इस टाइम वन पे भाव कुछ भी हो इस बात से तो फरक ही नहीं पढ़ रहा है यह तो पहले डिटर्मेन हो चुका है कि टी वन पर यहीं इमेज बनने वाली है कि फार्मर पोटेटो सप्लाइब करेगा और 25 रुपे रिसीव करेगा येस नो है ना देखना एक बार अगर कॉंट्राइक में एंटर नहीं किया होता तो यहां पे पैसे कितने मिलने थे यह नहीं पता था अब अब फॉर शूर पता है कि 25 रुपाई मिलने से इस इस बात बता ना जो मैंने पोटैटोस दीए ये इसकी टू वर्थ क्या है आज की 35 तो क्या मैं यह बोल सकता हूं मैं 35 रुपए दे रहा हूं और 25 रुपए ले रहा हूं हां मैं 35 रुपए दूँ या 35 रुपए के आलू दूँ एक ही बात है न रुक्तराक्ट रुपए यह बोल सकता है यह लेट्स पॉटेटोस इस वर्थ रुपीस 35 तो एसे दाएट फ्रॉम पॉइंट फॉपए फॉर्म और फॉपए लुपए वर्थ गूट्स या सब्सक्ता है तो बीस टेप खूर्ट या फिर गूटर्ट या फिर और अगर दिफ् तरीके से बोलो तो इस गिविंग अवे 35 गेटिंग 25 मैं आपको 35 रुपह दो आपसे 25 रुपह लूँ इससे बेटर यह नहीं होगा कि इसको चुप चाफ से दस रुपह देते हैं अच्छे काम करते हैं इसमें अभी चेंज कर देते हैं इसको अभी मैं मैं मेकडीज कर दे रहा हूँ है है कि आप पोजिशन वी एक बार दॉपहरा टीजीनों से स्टार्ट कुरते हैं मैंडीज क्या डर रहा है एक साल के बाद भाव बढ़ना चाहिए गटना जाहिए और फार्मर क्या डर रहा है एक साल के बाद भाव रिर न जाए डोन Guru धोननों मैंनू माननों मैंने k७क मार्केट्स बना दिया सब्सक्राइब कोई फोन बेज सकता है मैंने मार्केट प्लेस बना दिया मैंने का यहां पे मैं एग्रो बेस प्रोड़क्ट्स की ट्रेडिंग अलाव करता हूं कि भूप मार्केटिंग की देश था बहुत सारे अपको लिस्ट कर दिया बहुत सारे अगया बर्गर करता हूं थे एक साल बात और खरी दूंगा फार्मा ने प्रोमिस करता हूं ने एक साल बात मेपकी में चेंगी हाँ यहाना आ अब कितने मिलने वादे माक्सिमम मैक्सिम mendra कितने पैसे ठरणफ से यह सब्सके पास से जागे सकता कर् güçmi है ए यए स्वाइश और वी किम ये स्नू येस नू मेटा सि पार्मर की क्या पूजिशन और Tapu pre Smith चीज का दर था, farmer had the fear that the price may decrease, है ना, the farmer is worried about the bearish scenario, yes, no, क्यों, because अब अच्छा यह bearish scenario में था, मैं जिसको फिर बोलूँगा उसीको वैट बोलूँगा ब़र जाने के लिए कुछ भी जा सकते तो वह और क्या हो क्या हो कि दो से एकदम सही आंसर दिये सुनना कि फार्मर में जैसे ही कॉंट्राक में एंटर कर लिए वो बोल रहा भाड में जा कुछ भी प्राइज हो मुझे तो नेट नेट 25 रुपई मिलने वाले भाव बढ़े इच्छा है भाव कि रिख हाँ या ना अर्यू विट में तिल दिस पंड करेक्ट इस सेनारियो में फार्मर के जैट से 10 रुपई चली गए लगा इसे 10 रुपई यहां से मिल गया है बजार का वाओ क्या होगे 35 मेटी मार्केट में जाएगा पैठेश रुपई देगा इन से पोटेटो ले लेगा येस नोट इक्वली गुड नो अच्छा फार्मर क्या करेगा मार्केट में जाएगा पोटेटो बेच देगा और इसके बदले क्या मिल जाएगा ऐसे 55 रुपर फार्मर को क्या मिला प्लस 35 माइनस 10 तो फार्मर को 25 रुपर मिल गए मेडीस को क्या मिला मेडीस को मिला प्लस टेन माइनस थर्टीफाइव इसके जब से पच्छे सुरुपे चले गए येस नो इन्हों ने ऐसा किया क्यों विकास मेंटीज वास बेस्ट इन गुड़गा फार्मर वास बेस्ट इन पंजाब यार कहां इतनी दूर माल भेज़ेंगे इस सब्सक्राइब कर दे 25 रुपीज नाओ उसी फार्मर से आए या किसी और फार्मर से आए क्या फरक पड़ रहे आलू को थोड़ी नहीं लिखा हुए फार्मर का ना ठीक है न श्योर आपको जो चीज़ बहुत अच्छे से समझ आने चीए वो क्या है इफ एफ फार्मर इस एंट बार में छोड़ो वूसुएवर इस एंट्रिंग इंटु एन एफ माइनस पोजिशन है जबीरिश बेट बूस पोजिशन है जबुलिश बेट विच मी सोखर तो लुट इस अच्छान बार मैं फार्मर की पोजिशन ले रो कर दो पर्मामरा थाडने शोजर पर्मर's TAX perfect was पर्मर's TAX public and儿 he had an outflow основ अधूर no he had an outflow exposure he wanted to get sorry यह देन इंफ्लो एक्स्पोजर स्वरी एक्स्पोजर ट्रांजेक्शन फार्मर का एक्स्पोजर ट्रांजेक्शन क्या था फार्मर वांटेड तू सप्लाय पोटैटोस थे इंट इंट्व एंट्व एंट्व एज़ ट्रांजेक्शन कि वाट इस हैंट्र ट्रांजेक्शन की आज देशाइट हो जाए कि मैं टी वन पर क्या भाव रिशीव करूंगा और you you know similarly make these also had an exposure transaction and the hedge transaction you करेक्ट and then they had entered into this hedge transaction which was a forward transaction correct correct with me so far how did they hedge it अब देखना मैं बोल के रहा हूं farmer को risk क्या था the risk was price increase हो जाएगी तो क्या now the farmer had this risk that what if the price increases what will he do he will sorry the farmer had the risk that what if the price decreases that's his fear what will he do he will want to mitigate his fear he will want to hedge his fear he will want to transfer his risk yes no so now I have this fear that I am the only earning member of my family yeah I am I earn 90% of my family's thing what if something unplanned happens to my life that's a risk that I have what will I do abhi emotions emotions to side but if I know for a fact that let's say I make hundred rupees per annum if something and for uncalled for happens to me tomorrow something that I have not planned if something of those sort happens to me tomorrow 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 this is a person that he can amapara how will my family take care of their finances that's a risk that I have what will I say I'll say is there any way to transfer this risk from me to someone else my kisiko risk day I'll also have to give some money for someone else to bear this who is this someone else the insurance company you know second I know for a fact that I am living in Google it's probably it's definitely amongst India's most costly in terms of medical expenses good about Bangalore Mumbai in salam and I know for a fact that even if I have to take a two-day package to a fortis it will cost me a fortune high or not I'll be bimari-bimari hooghe to jail lenge kya karzaket jana hospital admit hoona to but admit hootethe samehye yeh tension nye hoona chahi ki room yeh ya yeh haom yeh best room batao kya available hai tumhahre paas yes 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 but those rooms will come at a cost a 20k per day or 30k per day more than the cost of Amoria Sheraton and a teaser per day cost like that's a risk that I have I want to transfer that risk who will assume that risk assuming the risk medical insurance company so I got a premium data on the sale of these are all right I have taken the best plan that is possible in medical insurance and license कि डॉक्टर के बाज आते हैं सोचना नहीं पैसे ले आज भाई यह दो अपना तो देख पुर्जे सारी ठीक रहने चाहिए कमाई बनी रहने घर चे तो सम्वारी लें हम क्या हो गया ठीक है न मैं किसी को रिस्क दे रहा हूं मार्केट में कोई एक बंदा बैठा है रिस्क ल सब्सक्राइसमेंट दूरिं आई पिल कराई पिल देख रहा है मरे गाना गुगल एक्सपर्ट इन टेकिंग मनी फॉर दैक रिस्क अच्छा इनकी भी कुछ कैलकुलेशन होती हो कि यह सी बेवकुफ सम्वान कुछ भी कर रही है ओविसली दू दू देर बिट आफ कैलकुल साइन्स वाला सब्सक्राइब करते हैं देटर्मिन वाट शूट भी बहुत ऐसे ग्रॉस लेवल पूल रहा हूं तो यह एक्षरी सुनेगा तो मुझे गोली मारते करें देटर्मिन कि तुमसे इंशुरेंस का पैसा नहीं कितना तो देटी डेमोग्राफिक्स एंट फाइनसे देटी इस तो पीसे सामल्टेनेश्टी तो देर एक्षरी सिटिं इन अगर्ट वाट रिटर्मिन की इंशुरेंस प्रीमियम होना कितना चाहिए अच्छा इंशुरेंस कंपनी क्या करती होगी वो जैसे इस क्लास में कि वो लि पैठे है ठीक है जटी विल वांट टो टेट एस्टर निंग टू एस्पेक्स अ अफ फाइनस ये ट्यास सटीं मॉर्टालिटी रेट्स भी आर स्टेटिं फाइनस ठीक है इंशुरेंस कंपनी क्या चाहता है बंदे मरें ना मरे लिए दो लोग पूजा कर रहे हैं तुमारी यह जिन्दगी बार प्रीमियम दे हम प्रीमियम खाए और इनको कुछ देना पड़े पूरी जीवन में हाँ या ना करेक्ट माहा तो ऐसी कर रहे हैं माहा तो माया विचारी उनको छोड़ो गउख है ना अब देखना याट टू पीपल सिटिंग इन अमार्केट एक हूँ वा पीपल इफ आ गिव इंशुरेंस तो हंड्रेट पीपल या इफ आ कंसिडर आप टोटल पॉपलेशन सेट अफ हंड्रेट प्रोबेबली वन वूट डाइन नहीं है तो सौ में से एक मरेगा तो नव वाट वूट दे वांट की एक को जितना पैसा देना है हूँ इस समवन ड है कि सब्सक्वर एक करोट रुपए देदा या टोटल प्रीमियम कलेक्ट हो जाए एक करोट वीसलाग रुपए का एक करोट रुपए जो मर रहा है उसको देदे बीच में 20 लाग कर बचे उसमें अडवर्टाइब्टाइसमेंट क्यूष्ट कोस्ट इंप्लॉई को मुए तको दोलोा प्यान्योता चारा है is that he is supposed to get something, he's supposed to get something, is fyrus what is this something it is small? So he says I have a risk, the price that I might receive tomorrow is less than my expected price, इन हाय नाहम ठीड़ा न नितस्वाओ I सब्स्सांई यह अंता यह वीर्साइर्प आज फने फट्डेस्त वाइनल। झाल्ड पूर्ड़ करें повтор इसको अभी के लिए एक्सपर्ट बोले टीए अधिए टीए यह एंटर्स इंटो एंट्राइक्ट विच एन एक्सपर्ट सुनना स्वारी वाद इंटरॉप्शन है जो आ वस सेंग आट पॉर आप फार्मर देवन एक्स्पोजर देवा पोटेंशल रिसीट कमिंगे ठीक है उसको पैसे मिलने वाले इस वाट डिस रिसीट लेस देन माइक्सपेक्टेशन तो यह क्या बोल रहा है। ठीक है फिर काम करते हैं एंटर कर लेते हैं जब फिर है प्राइस पॉल होने का उस्टाइम पर हैज ट्रांजेक्शन क्या होगा पॉवर्ड में एंटर करना एफ प्लस या माइनस माइनस यह था समझने के एंगल से रटना चाहते हो तो सुन लो अभी बोल दे रहा हूं तुम क्या चाहते हो तुम आलू बेचना चाहते हो पैसे लेना चाहते हो यूँवांट तू गेट रिट यूँवांट तो शॉट पोटैटोज एंड रिसीव मनी यूँवांट तो दू देस्पॉट आज ही करना चाहते हो लेकिन आज तो अलू बने ही नहीं है तो तुम क्या करोगे ऐडियली यूवांट टू पोटैटोज माइनस तोडे बिकास य जो भी तुम्हारा एक्सपोजर है उसके लिए जो भी तुम्हारा सॉल्यूशन है जो आज करना चाहते हो वही फ्यूचर में करोगे तो इफ देर इस रिस्क दैट प्राइज में गो डाउन तोडे या इफ देर इस अबैट एट प्राइज विल गो डाउन यह वांट तो विल भी और एक्स वाट विल भी और हैज विल भी डूर शॉट फॉरवर्ट तो कुल मिलाके जो आज करना है वही फ्यूचर में करना होगा सिंपल रटने की चीज़ है कि बैट क्या था भाव गिरेगा तो क्या करोगे बेच दो मेरे पास जमीन है कि मुझे लगता है डेली घर पढ़े होगे तो क्या करों मा सारे बेच दो माट वाटेवर्य नॉक्त दूदर डूटए पीचर है जो उट्वा फ्रवाध ट्रांजेक्श्षेंचन दुप और फ्च्रांजेशन डूटेंट प्लस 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 पोजिशन लगत की बाट जाएगा अगर मेंग डीज को लग रहा है कल भाव बढ़ना जाए तो क्या करेगा ट्रक उठा आलू पगड़ के ला पाहर से जितने मिलते हैं खरीद ले यूड वॉड वांट टुड़ाइट टुड़े यूड वॉड वॉड वांट टुड़ाइट टुड़े वाट शुड्यू दू एज़े ट्रांजेक्शन यूश्ट बाइफ वार्वर्ड विशुट दू लॉंग फॉड एफ प्लस ट्रांजेक्शन विट मी सो पर पर पर्फेक्ट कोई फ्रिक्शन नहीं यहां तक करेक्ट अब अच्छ चलो ठीक है यहां तक कोई फ्रिक्शन से दो अभी कूशिए पार्मर की एफ माइनस प्लस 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 और एफ को समझान चाहिए क्या विर यस मैज़ीस की एफ प्लस पोजीशन बिरेश बैट विलिश-मेपर पोस, यह समझाना चाहिए आपको बहुत अछे से तरुक्त है सूनना एक शाल के पाहался transaction कैसे होगा the transaction will happen on these lines farmer will give potatoes and receive 25 rupees farmer will give potatoes and receive 25 rupees irrespective of whether the price is 35 or whether the price is 20 what in which scenario will this happen this will happen in the scenario in which there is physical settlement physical settlement मतलब आलू दो पैसे दो ठीक है मान लीजे यह दोनों के दोनों अलग-अलग स्टेट्स में या दूर-दूर बैठे एक दूसरे से तो यह बोल सकते हैं अब कौन इसको आलू पहुचाने के लिए जाए कि कौन आलू पहुचाने के लिए पैंतिस के आलू देने थे 25 से रुपए मिलने थे कुल मिलाके दस रुपई तो देने बन रहे हैं तो कितना बढ़िया हो अगर फार्मर उठाके मेंग डीज को चुप चाप से दस रुपए ही दे दे यह क्या हो रहा है यह है कैश डिलिवरी फार्मर ने उठाके दस रुपए दे दिये मेंग डीज को यह कौन सा ट्रांजेक्शन था यह था हैज ट्रांजेक्शन लेकिन फार्मर का इन जनरल एक्सपोजर क्या था इन जनरल फार्मर्स ठर्मर्चावस स्पोस्जर वेस पीज से ड एक ट्रस ऑ तर क्रावस फोड़े मेंपोटर मेंपोंटर क्वेशन अठीट ट्रीuğ इन हम एन्टर्स अट्रिफाइश था हैज वार्चावस ऑन्रोय।ंट था मेंपोटर्मर्स व तर्लुपस्टों इस बि्ज्टाव पर्चावस है ना एक साल के बाद देखेगा तो उसे 25 मिल रहे हैं घर पर पर परिशान बैठा था क्या रहा है क्यों जब अधिस के साथ कॉंट्राक्ट कर लिया अच्छे कास से 35 मिल रहे होते इस बेटे को करा रखता है बेटा क्या बोल रहा है इंशुरेंस था पापा कि यह आज तो पहते सो गया कल पांच और रुपए हो जाता तो क्या करते फिर वही रोड पे फेगते नालिये फेगते पॉलिटिकल पार्टी फोटो खीचती हा कि क्या फाइदा हो इस से चुप चा के साइड मेग डिस के साइड का देखते मैग डीष मेग डिसका मेडीक t received potatoes. So what is his exposure transaction this minus 35 and this plus 10 is his hedge transaction. Haan या ना. So MacD's has received sorry MacD's has paid 25 net net में. You are with me till this point. This is the second scenario in which we are saying that the delivery is happening in cash mode. यहां पे फिसकल दिलिवरी ओरी ती यहां पे cash delivery or you cash delivery meaning the underlying that is not being paid by a paid by minus party to a plus party. The underlying is not paid. The cash difference is paid. फिसकल दिलिवरी में क्या हो रहा है? फिसकल दिलिवरी अंडर लाइं इस दिलिवरी अंडर लाइं इस दिलिवर्ड इस दिलिवर्ड बाइं ड लाइं है खिसे फिस्ति हैं झाल झाल कर दिलिवरी में क्या होगा है अंडर्लाइं इस नॉट डेलिवर्ट कि अंडर्लाइं जस्काइब टेलिवर्ट कि छेंज इन प्राइस इस देलिवर्ट तो मतलब पोटाटोज नहीं दे रहा है सिर्फ उसर्फ डिफरेंस इंप्राइस दे रहा है कैश दिलिवरी वाला स्कानपोंट एक बार और बोल रहा हूं फिसिकल दिलिवरी में उठा के इप्रोन इस वर्याथ आपैटोज फार्म स्वैश्ण फार्म इलिवरी देख रहें सब्सक्राइब के और चल्रिवरी में इस वी अनटर्ली बीघ डिलिवरी में प्लस नू गाई दिलिवरी में लू वाट इस है मिलना था पॉटाट सबाव क्या है मार्केट में दिवनपे थीमीन तो क्या समान देना था 25 यहाई-धू-डTr फार्मर विल से ओके लेट मी पेड़ेस तेन रुपीज ओनली कि पैस का समान दे रहा था 25 रुपई ले रहा था क्यों इतना गेम खेलना है इससे सीधा उठाके दस रुपई दे देता हूं ठीक है ना दस रुपई एक तरीके से द द वाल्यू अफ दिस कॉंट्राक्ट तेन रुपी जोनली में डीज को इस कॉंट्राइक में इंटर करके क्या मिला 10 रुपई तो ठीक दस रुपई तो ठीक है दस रुपई देता है न लूजिंग पार्टी विल पेट तुद विनिक पार्टी तेस तेन रुपीज यस नो दस रुपई दे दिये और एंड में जाके क्या मनी? What is, what will happen? Farmer has paid Rs. 10 to make these, make these otherwise exposure क्या था? make these otherwise exposure on the outflow. He had to give away market price and receive potatoes. Potatoes मिल गए, he gave away the market price. The market price was 35. So this blue highlighted piece is the exposure transaction. This blue highlighted piece is the exposure transaction for make these. Yes, no. And this 10 rupees plus is the hedge transaction forward receivable. Yes, no. From the standpoint of farmer, his exposure was outflow of market price. Sorry, inflow of market price and outflow of potatoes. He gives away potatoes. He receives market price. Off rupees 35. But 10 पर्पे चलेगा इसके pocket से क्यों क्योंकि जो forward में enter किया था उसमें इसका नुक्सान हो गया. हाँ या न यह केस नमबर टू में कैसा बनेगा? In case the price is rupees 20, how will, how will it happen overhead? In this case, if the price is rupees 20, can you draw me this whole piece? If the price is rupees 20, can you draw me the whole cash delivery का figure कैसा देखेगा? Please करो. If the market price is rupees 20, if price at T1 is equal to 20, so कैसा देखेगा देखना? MacDs will pay to the farmer rupees 5, yes, no. Market price इसे मिलना था, इसने देना था, यह तो आई गया, as it is, hedge hedge में this guy received 5 rupees, this guy paid 5 rupees, over here, what was the difference, यह plus 35 था, यह कर लो, minus 35. 35. This was minus 35. This was plus minus 10. This is plus 10. Hi, Anna, over here, this is exposure. This is hedge. Yes, no. net net may, the price will remain 25 in both the cases, isn't it? Which is same as this piece. और यही तो होना चीए था, this should have been the end result. Perfect. With me on this, no friction. This was physical delivery. This was cash delivery. Correct. I am moving ahead to the next bill. Next video record कर रहा हूं सक्लिए. Till this point of time, you have heard of two parties. These two parties were MACDs and farmers. F plus and F minus positions respectively. Correct. Both these parties had an exposure position. The exposure position was, एक को पैसा देना था, एक को पैसा लेना था. आलू चाहिए थे, एकने आलू बेचने थे. While all this was happening, बहुत सारे restaurant owners, बहुत सारे potato buyers और बहुत सारे potato sellers, farmers, मेरे platform पे interact कर रहे थे. ठीक है, this was happening. Now, there was a person who had bloody hell no business of potato. कोई पढ़न लिखके, CA, CFA, MBA, finance, this, that, ऐसा वाला कोई बंदा आया और उसने देखा कि ये लोग एक आलू बेच रहे एक आलू खरीदर. ये लोग कुछ contract contract करते हैं, आपके दूसरे को लेंदेन कर लेते होगे. इस पर्सन हैड नथिंग तुदू विट पोटेटों बट ही वाज़ा स्मार्ट गई. ये कुट सम्हाओ आइडेंटिफाए कि कल भाव क्या होगा अलू गा, अट लीस ही थोट सुथ हूँ. उसे लगा मुझे आलू से लेना देना नहीं है, लेकिन मुझे ये लगता है कि मैं ये बता दूंगा कि कल इसका भाव बढ़ रहा है या धट रहा है. He thought that he understands this game. तो he said, even if I have no exposure, I can take a hedge position. दुबारा. मैगडीज ने आलू खरीद के बर्गर में लगाना था. मैडीज had to buy potatoes and then use it as a raw material in its burgers. मैडीज had an outflow position. Yes, मैडीज had an outflow position. So it was entering into an F plus transaction. मैडीज entered into an F plus transaction. मैडीज entered into an F plus transaction. And if I look at this diagram, if I look at this figure of cash settlement, when the prices increased, मैडीज made 10 rupees out of the hedge transaction. Yes, no. This 10 rupees, 1 second rupee. Just one sec. ये ब्लू आला पाट. This is the hedge transaction. No? And this green part is the exposure transaction for MECDs and farmer respectively. The hedge part is written in blue in between. Correct? Hedge part के साब से मुझे बताओ. MECDs ने क्या किया था? MECDs had entered into an F plus position at rupees 25. Yes, no. कर जब भाव 55 रुपए हो गया, तो MECDs made rupees 10 because of this hedge position. Yes, no. Effective price उसको भले 25 का ही पड़ जा रहा था. लेकिन उसको hedge में तो benefit हो रहा था. हाँ या ना है ना बहुत सारे MECDs और बहुत सारे what you call farmer के transaction को देखके मेरे जैसा person जो side में बैठा हुआ था. He identified a business plan. He said boss, I have no exposure. I do not want to be a MECDs. I do not want to be a farmer. I just want to play in this blue domain. दुबारा मैं MECDs नहीं हूँ, मैं farmer नहीं हूँ. मुझे लगता है एक साल के बाद potato का भाव 50 उर्पे होगा. ठीक है? यह मुझे लगता है एक साल के बाद आलू का भाव 100 उर्पे होगा. आज की डेट में जो forward contract trade हो रहा है. वह हो रहा है 25 उर्पे पर. I can enter into an F plus position at rupees 25. Yes, no. मुझे लगता है एक साल के बाद जो price होगा, वो क्या होगा? 100. तो मैं क्या करूंगा इस contract में? इसमें long जाओंगा या short जाओंगा? Long जाओंगा. क्यों? मुझे लग रहा है 25 में एंटर करनूं transaction. एक साल बाद तो भाव का 100. मैं बोलू मैं मेरे से cash settlement कर ली. तो मैंने, because I am the long party and भाव is above 25, I will get 75 rupees over there. Yes or no? Everyone with me till this point. देखना, मैं यही चीज़ एक बार दुबारा करा रहा हूं आपको. hedge party क्या कर रही थी? hedge के case में क्या हो रहा था? Megdees was f plus farmer was f minus, correct? f is equal to 25 बोल देता हूं मैं आपके, correct? देखना, at t1, s1 is equal to 100. S1 is equal to 100. ठीक है? एक साल के बाद spot price is rupees 100. मुझे बताओ, अगर मैं cash settlement करता हूं, अगर cash settlement करता हूं, तो Megdees को पैसा मिलेगा या देना पड़ेगा? Will Megdees be experiencing a profit or a loss? Profit क्यों? Because it's F plus position है, F plus position मतलब bullish position. अब final अपनी line बोल रहा हूं, bet क्या है पता है इसकी? hedge वाले case में इसकी bet क्या है? bet है, price at t1 will be more than 25. यह समझाना चाहिए आपके, correct? bet, at t1 भाव है 100 रुपए, शर्थ, Megdees, जीता या हरा? जीता, कितने रुपए से जीता? 25 की bet, 300 रुपए जीता. आपको पूरा का पूरा derivative, bet के शब्दों में समझाना चाहिए. एक बात बताओ, शो देखा किसीने मिर्जापूर, चौपेंट पर्दोजाबस हुए फीन मिर्जापूर, जो नहीं नहीं देखा, तुम बताओ, जीवन में कर क्या रहे हो? पाइनेंशल न्यूस पर हमने पढ़ा ली, विग शॉट हमने देखी नहीं, मैं पूछूँगा दिन में पढ़े कितना गंटे हो कह रहे हैं दो, कॉलेज चल रहा है रहना, जॉब कह रहा है वो पापा करते हैं, तु दो गंटे पढ़ने के निकाल दे, छे-अट गंटे सोने के निकाल दे, दस होगे, बाकी 14 गंटे कर क्या रहे हो, बैंक में जमां करा रहे हैं कि यहां भागवान जी बात में देना तुम्हें नलाएक कर क्या रहे हो बतानी, मिर्जापुर में ना एक दो बेटे देना उसके, वह जो दुद्धू ना जो बड़ा वाला था, उससे उसके फादर पूचते हैं क्यों कर रहे हो ऐसा, फिर मजा आने लग गया, अब लोग ऐसे मज़े में करने लग गया, देखना मजबूरी क्या थी, फार्मर वाज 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 वरीड, वाटेव दे प्राइज इंक्रीज, तो ही टूक अबेट टूक अहेज, उसका डर सही साबित हुआ, उसकी बैंड बजी पड़ी थी, वो डर रहा था कहीं पक्चिस से उपर भाव में हो जाए और बच गया उसने ले लिया है, वरना उसको सौरवे में आलू खरीदने पड़ते थी, ठीक है न, उसको हैज में 75 रुपए बचे, येस नो, ये लिए 75 इन है फार्मर विल लूज 75 इन है ये तो हो गया हैज के केस में एक सब्सक्राइब लूज 75 इन हैज और जो एक्सपोजर था एक्सपोजर में किस रेट पर होता है हमेशा ट्रांजेक्शन मार्केट प्राइस पर है न, अगर ये हैज में नहीं एंटर किया रहता तो मैगडी का क्या एक्सपोजर था इफ दे वुड़ एव नॉट एंटर्ड इंटु दे हैज ट्रांजेक्शन में इसको पोटैटो लेने के लिए कितने पैसे देने पड़ते हैं सौ रुपे और इसे इसे कितने पैसे मिलके सौ रुपे Оп ओवरॉल एलुन नेट प्राइस क्या पढ रहे हैं नेट प्राइस इस से पढ रहा है पच्छिस इस से पढ रहा होटाइस और पर ना भी था यही तो सब्सक्राइब देखना जो दूसरा पर्सन है कि सट्टेवाज कि एक्सपर्ट गया है थे स्पेकुलेटर वह क्या बोल रहा है वह बोल रहा है एक्सपोजर गया तेल नहीं मेरा कोई बैट है कि कल एक साल बाद आलू का भाव सौर पार करेगा बैट ही तो नहीं है न ड्रीम एलेवन में टीम बना रहा है इसमें क्या ही डिफरेंस हा रहे है यू आर सेंग एफ प्लस एक 25 जैसे बजार में स्पॉट का भाव पता चलता है यू कें गो टू अवोडियू कॉल इसी जरीके से मार्केट में जाके फॉर्वर्ड का रेट भी चेक कर सकते हो कि वन यह फॉर्वर्ड का पोटैटो का क्या भाव चल रहा है अगर मैं कैश डीलिंग कर रहा हूं अगर इसने एफ माइनस पोजिशन ली होती अगर एक बुलिश बैठाए बंदा अगर अगर एक बुलिश स्पेकुलेटर बैठा है अगर एक बुल बैठा है तो एक बीश बैठा है अगर एक तेजी कर रहा है तो एक मंदी भी कर रहा है एक साल बाद निकला प्राइस और रुप है बहुत गलत था है बंदा लगे इसकी लंगा हाँ या ना विच्मी सोफर अगर इसका हैज भी होता साथ में अब सुनना मैं इसको कहरा हूँ A इसको कहरा हूँ B इसको कहरा हूँ C इसको कहरा हूँ D ठीक है अब जो बात बोल रहा हूं यह किसी बुक में नहीं लिखी दिखेगी आपको emotionally और IQ के साफ से समझ आनी चीए इफ यू आर परसंड एफ यू आर परसंड एफ यू आर परसंड एफ यू आर एंट्रिंग इंट्रिंग इंटु दो हो कि हाया ना कि इफ यह परसंड बी यह प्रेंग टुग बबाबाजी प्लीज प्राइस क्या करा दो कुछ भी करा दो फरक निवर्दाफ तो मैं कॉंट्रैक्ट एंटर कर गया तो ए और बी को खाक पर्वानी है बजार का क्या बाव होगा इफ यह परसंड सी देन यह प्रें आउंगा आप पूरी घूस खोरी करोगे क्या बोलने के लिए बुझा बच्चेश से उपर रखना प्राइस नॉनमेस खाना छोड़ दूंगा हां मम्मे की बात मानूँगा यह वो फलान दिमकान सब कुछ किस बात के लिए बाव पच्चेश से उपर रखने के लिए यह ऐ इस केस में विकॉद आपको कोई फरक नी पढ़ रहा हो क्या रहा है यहां पर आपको रिस्क मिल रही थी यहां पर आपने रिस्क पास ओन कर दी यहां पर नो रिस्क रह गई यहां पर कोई रिस्क थी नहीं जो मैं बोल रहा था ना बात यहां मजबूरी में रिस्क पासाउन कर रहे थे अब मजा रहा है अब आप रिस्क ले रहे हो तो यहां पर रिस्क है ना इसी लिए यूर प्रेंग कि रिस्क तो ले लिए कहीं सही सावित ना हुजा है मेरी देश कि यूव टेकन दर रिस्क नो यह प्लेस्ट अगर एक ग्राफ इमाजिन कर सकते हो तो आपने 25 रुपीस की लाइन डाल दिये अब भाव ऐसे उपर नीचे हो रहे हैं आप बोल रहे हैं इसके नीचे ना इसके नीचे मेरी लंका लगे अभी टीवी में अचानक लिखा आजाए कि गुडगाओं में रियल एस्टेट के प्राइस बुरी तरीके से क्रैश हो ना बगवान करें मेरा एक्सपोजर है लेकिन मान लो एसा नहीं कुछ नहीं मेरे पास मान लो टीवी में लिखा आजा है नॉइडा में रियल नहीं है कि विल सीइंग दस न्यूज विलाइबी हैपी और भी साइड मुझे कोई निपट रहा है मुझे क्या फरक्ट पट रहा है प्राइज उपर जाए नीचे जाए मुझे कोई फरक निपट है ठीक है बटे गुड़गाओं लिखा आजाता तो मैं बहुत घबराज आ ठीक है न क्यों वहाँ एक्सपोजर था तो रिस्क आ रही है यहाँ एक्सपोजर नहीं था अभी पोटेटो का वहाँ उपर जाए नीचे जाए स्पेकुलेटर को कोई फरक नहीं पढ़ना चाहिए छूड एप्सेल्यूटली नॉट भी वरीड आउट पोटेटो उनका डिमांड सप्लाय मैंको इनका प्राइस का पैटन समझ रहा है मैंने केंडल्स बनाई है अपने इसाफ से रेड्ड ग्रीन यह वो मुझे लगता है एक साल के पाद 25 सब्सक्राइब क्या है कि अर्विट में सो फार पक्का को कि दिस वस हैज वर्सेस स्पेकुलेशन कि लिए प्रस्पेक्टिव से एक वीडियो देख रहे है रियल को एंद फॉस्ट देखना आ ए सुनल देख़र निडियो प्रस्पेक्टिव फ्र्स त्यद तो अंदेसन का प्रस्पेक्टिव यह फार्म का प्रस्पेक्टिव अगया लॉंज फ फॉर्वर्वड इस फॉर्म ए चांट फोर्वड सेजल कोंट्रैक्ट अगर आपने नहीं बनाया तो यह मैं अपलोड कर दूँगा आप यहां से अपने नोट्स में डिटेल डाउन कर लिजेगा करेक्ट गोईंग बाक्ट दिस पीस मैं फॉर्वर्ड अब्लीक फ्यूचर की बात कर रहा हूं अभी तक कि at this point of time forward and future should mean one and the same thing for you आपके लिए कोई डिफरेंस नहीं फॉर्वर्ड और फ्यूचर में अभी के लिए जो डिफरेंस होंगे वो लेटा स्टेजिग में डेरिवेटिव के डिसकुशन में आ जाएगा अभी के लिए नो डिफरेंस बोट ऑफ देम मीन वन इन दे सेम तिंग करेक्ट बेसिक टमिनलोजी जो फॉर्वर्ड कॉंट्राक्ट में देखा था उसकी बेसिक टमिनलोजी की बात क्योंते हैं अंडरलाइंग एसेट आपके केस में क्या था पोटैटोज ठीक है लॉंग पोजिशन किसकी थी मेकडीज शॉर्ट पोजिशन किसकी थी फार्मर ठीक है सेट्लमेंट डेट क्या थी वन इयर टी वन फॉर्वर्ड प्राइस क्या था पच्चेस रुप है जो एक्जामपल लिया था उसमें 25 रुपीज वस दे प्राइस कॉंट्राक्ट साइज क्या थी 100 kgs price versus value वी प्राइब डिसकॉस्ट अभी क्लियप आप कर देता हूं शैट्लमेंट फिसिकल डिलिवरी वी टॉक्ट बावट इडिवरी दिखा दे रहा हूं यह फिसकल डिलिवरी पिसिकल डिलिवरी नीचे कैस्ट अट्लमेंट पिसिकल डिलिवरी इन केस्ट प्राइस if the price at t1 s1 जिसको मैं बोल रहा हूँ if s1 is 20 if s1 is 35 यह दोनों के दोनों cases में मैंने आपको physical delivery और cash settlement में क्या होगा वो दोनों explain कर दिये है ठीक है underlying asset क्या क्या हो सकते है they can be commodities ठीक है it can be stocks indexes crypto interest rate currency non-financial variable that is weather अभी मुझसे मत पूछना weather कैसे होता है छोड़ दो ठीक है अभी के लिए example किसका लिया था commodities यहां दो टाइप के बोल रहे हैं hard commodity soft commodities just read about it soft commodities is agro या primary products hard commodities is metals ठीक है जी है jar versus speculator this is the third piece we did this in fact let's call this as third terminology was third part ठीक है इस में settlement को लिख लो fourth we have done this settlement piece over here let's call this point number four ठीक है next is hedger versus speculator point number five we have done this part as well ठीक है रीड कर लीजेगा it'll be all done and settled कुछ भी नहीं है hedger क्या कर रहा है इसका exposure भी है जो अभी वैसी मज़े लेने आ गया एक फ्लस एस माइनस ही इस दुए बेसे से प्रेडिक्शन ऑफ प्राइस एक्जामपल्स वी आफ दन इन पॉइं पॉइं नॉमबर फइग थीक है this is spending as of now this is spending as of now these three pieces are pending अगे मूव कर रहा हूँ में फॉइं टुटी नेक्स पीस अम डिसकेसिंग हाव टू डिटर्मीन दी फॉट प्राइस डिटर्मीन दी फॉट प्राइस मीनिग अभी तख आपको जितने examples दिये थे उसमें मैंने का था कि the forward price is 25 look the forward price was 25 in this case how did we reach 25 अभी एक example किया था जिसमें forward f was 12 rupees किया था नहीं एक example 12 rupees का जब s 0 was 10 and f was 12 we did one of those examples no which example was that just give me a sec not here यह वाला प्राइज एट टाइम जिरो अस्टेन बट एस वास्ट ट्वेल एना यह कैसे ट्वेल वह देख रहे हैं यह इन जनरल एफ पावर्ड प्राइस कैसे डिटर्मेन होगा वो देख रहे हैं सुनना मैं बोल रहा हूं एजम्शन मेरा है कि पोटैटोज आर नॉट पेरिशेबल यह एजम्शन है मेरा ठीक है मैं इकडीज का फियर बोलना प्राइजेज एट टाइम वन इंक्रीज हो जाएंगे अभी तक कि हमने क्या ऑप्शन पढ़ा था मैं क्या करूँ एफ माइनस या प्लस गुंजन जी पक्का हां प्लस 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 इसके सिवा एक और ऑप्शन है अगर पोटैटो उस पेरिशेबल नहीं है अगर आलू खराब नहीं होने वाले और मेकडीज को पता है कि अगले एक साल में हम इतने बर्गर बनाएंगे आर शॉर दैट इन नेक्स वनियर विल मेंग सो औन सो बर्गर और सो और सो और सो बर्गर वी वोड रिक्वाइर और हंड्रेट केजीज और पोटाइटो वाट कैन दे डू एज अन अल्टरनेट दे सिंप्ली बाइट तोडे लेह आज खरीद लेते हैं वो डाउन ले लेते हैं तर देते हैं इसकी वेयर हाउजिंट आलू खरीदे हैं बरो डाउन में माल सौ के लोग डाउन में उठा के आप सिबल नॉट पॉसिबल आज का रिट मैंने क्या बोला सबसकतरों सब्सक्राइब लोग एक्सपट हो गए हैं एस प्लस लिए आइड सपोर्ट लोंग सपोर्ट बॉस टीकर तो लॉंग सपोर्ट कितने पर किया 20 रूपए पे को करेक्ट ए आज रखलो आज वेयरहाउस कर दो आज खरीद के वेयरहाउसिंग कर दी क्या खार चैँक मुझे अलुग साल बार मैंने किया वेयर फिर वेयरहाउसिंग तो आज खरीदने पड़ गए मैं तो मेरा एक हर्चारह गे लोगес का कॉस्ट क्स्ट रिए कितना है का मान लो एक रुपए का रेंट देदिया साल का तीन गुस्टा ना हो यह एक रुपए का चरिन था थी अधिन रूपए और लोग कह रहे हैं यह बीस पर तुम ने कब दिया मैंने का आज if you would have not bought potatoes you could have you could have taken some investment for this you could have taken an FD for this so there is some opportunity cost you are losing some bit of interest on this yes no man low interest cost is 10% of 20 कितना आया 2 रुपीज ये कितना आ गया 25 रुपए यस नो तो I have option 1 my first option is that if my first option is that if I do not sorry if I want potatoes at time 1 I can simply buy it at time 0 and store it for a year I'll incur two additional cost I am paying for the potatoes so this is the opportunity cost lose or two rupees for that three rupees a storage cost the warehouse liya employees लगाए होंगे this that everything happens इसके तीन रुपए और लगे मुझे net net कितने का पढ़ गया 25 रुपए गया 25 रुपए गया 25 रुपीज इस धी कॉस्ट इफ I'm using option one if I am not using option one if I am using option two if I am using option two एक एक बार यह option one की प्राइस को देखना आपने क्या किया आपने बोले और बीस रुपए यहां दोगे है ना तीन रुपए स्टोरेज के यहां दोगे है ना और यह पूरे के पूरे साल कि यह पूरे के पूरे साल का इंट्रस्ट देना पड़ेगा दो रुपए तो 20 रुपीज ओवर है इस एस गुट एस ट्वेंटी रुपीज ओवर है इस एक्यूएलेंट टुवेंटी रुपीज ट्वेंटी टू रुपीज टाइम वन येस नो इस पर तो नहीं है ना किसी को फ्रिक्शन कि आज का 20 रुपए कल का 22 रुपए इस पर है तो जाके बेसेक्स वाली वीडियो देखना तो कुल मिला के 25 रुपए देना पड़ रहा है टाइम वन पर यह किसमें हो रहा है ऑप्शन वन में हां या ना विट मी सो फार या तो यह कर लो या फिर ऑप्शन टू एक कॉंट्राक्ट में एंटर करो इस कॉंट्राक्ट में क्या लिखा होगा कि इस कॉंट्राक्ट में लिखा होगा की फार्मार्स प्रोमिस टू गें मेक डॉनल्ड्ड ज gai potatoes at what time zero 11. 011 at price determined at time 010 price determined at time 0 but the transaction will happen at time one to have offset or paysek Adhan Prasana time one the exchange of money at time one but the determination of the money to be exchanged that time 1 will happen at time 0 with me so far okay okay now what would this price be what would this price be we have to determine that यही तो डिस्क्स कर रहे हैं अगर हम यह उप्शन नहीं लेते तो कौन सा अप्शन था आज खरीए इस्टोर कर अपर्चुनिटी कॉस्ट कर कितने रुपए लग रहे थे 25 अब जब यह ट्रांजेक्शन एंटर हो रहा है मैंग डीज गया फार्मर के पास इस बोल रहे सुन्या वेको सौके लोग एक साल बाद पार्मर के ले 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 ना कि कितने रुपए पड़ेंगे फार्मर निगाव पच्छे उर्पए मैंग डीज कर नहीं नीए फिर तो मैं आज ही ले लूँगा दिए थो नहीं जो पैसे तूर अभी देगा इसका साल वर का ब्याच था पच्छिस गर वही तो मैंने मांगे पच्छिस मुझे एक साल बा what I'm trying to say is, you have two options. As MACD, you have two options. Either you can buy today and store or you can enter into a forward contract. Do not pay anything and pay at time one. Pay how much? That is what we need to determine. We are saying that the cost of both these options should be same. This is called the law of one price. law of one price. दोनों के दोनों options का भाव सेम होना चाहिए. अगर farmer बोलता मैं तो 26 रुपए पर दूँगा. तो MACD क्या करता? MACD बोलता रहन दे फिर मैं खुछ लेके store कर ले रहूँ. Yes, no. If the farmer is offering the 26 rupees after one year for this whole deal, then MACD will say no, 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 I don't want it. Because उसको उसको तो एक किलो पर एक रुपए का लॉस हो रहा है. करेक्ट. Can it be less than 25? Can it be less than 25? Can it be 24? No, farmer will not agree. Farmer को पता है, जाएगा थाँ, 25 तो वहां देगी रहा है, मुझे भी देगा? मैं तो किसान क्या करेंगे, फिर यूनियन मनाते हैं अपना इंपना, हमसे एक साल बात पर्चिस का ली हो, यह हमसे आज बीस का ले ले, जा उसके बद भर इंट्रस्ट, भर स्टोरेज को अच्ट, येस, नो, तो दिस विल अलवेज बी 25, बोथ दा प्राइज़ विल अलवेज बी 25, ये विल बी सेम वन आंड़ शेम थे लिल बी नो दिफरेंग टरेक्ट शूर इस काल लॉड ओफ वन प्राइस ठीक है, ये एक बार इसी को पूरा का बूरा कॉंटिट्रेटिव टाउंस में बोल लेते हैं, आज का प्राइस क्या है, एस जीरो, तो डेज प्राइस एस जीरो, ये ऑप्शन वन गिन रहा हूं है, तो डेज प्राइस एस जीरो, येस नो, इस पे अगर इंट्रस्ट की कॉस हाँ या ना, हाँ, प्लस स्टोरेज कॉस्ट, येस नो, करेक्ट, ओके, ये क्या कॉस्ट होगी, दिस विल भी एफ, विच मी ओन दिस और नॉट, ओके, सुनना, स्टोरेज कॉस्ट को एड़ किया है, ठीक है, मान लो, यहाँ पे जो अंडर लाइंग है, इस अंडर लाइंग इन दिस केस पॉटैटो, लेट से दिए अंडर लाइंग इन दिस केस इस शेर्स, विल देर भी ऐनी स्टोरेज कोस्ट, नो, बट, अगर मैं एक साल के ले, शेर ओल्ड कर रहा हूं तो हो सकता है, मुझे साल के बीच में डिविडेंट मिल जाए, हां य कि इसकी स्टोर करने का पैसा मिल रहा है एक और एक्जामबल सुनों लेट से दा अंडरलाइंग वॉल्स कैटल स्टॉक कि लेट से लेट से लेट से हैं के एप सी लेट से हैं वेंडीज कि मेरे लिए रो माटेरियल क्या होगा चिकन ऐसा आप बहुत गंद्या आदमी मुझे म मेरे लिए तो सिर्व एक्जैंपल वनाने की केस है बस मेरे लिए अंडरलाइंग क्या होगा चिकन मटन है न अब मुझे क्या डर है आप अब नॉट एबल तो डिटिर्मिन हाउमाच शुड़ाइप्राइज माई के एफ सी क्या बोलते हैं उसको विंग्स विंग्स आज य लगाइए न अट शूर हाओ वच उड़ाइज माई मॉटन बिर्यानी तूब अब तौ थो आप्शिन्स टोड़ द गोड़्स तोड़ वाई ध़ोड टोड़ एवल्ड़ बन यर यह ओल इवल्ड इपर 6-3 मॉन्स गिए और तो अब तो अब तो अब्स प्सिए अग्स प् कि दुबारा बोल रहा हूं लूज मत करेगा बहुत इंपोर्टेंट कॉंसेट समझा रहा हूं कि मैं बिर्यानी मैनुफाक्ट्टर हूं हुआ ठीक है क्लाउड किचन मैं पूरे डेली एंसी आर में लेट से सौ कि एक साल बात के लिए मुझे अभी से प्लानिंग करके रखनी है तो मैं क्या करूंगा मुझे एक साल में लेट से 10,000 जाहिए तो इधर एंटर इंटर इंटर इंट्वा कॉंट्राक्ट विच अ केटल स्टॉक सेलर तुसे मुझे एक साल बात 10,000 गोट डिलिवर कर देना उस सेकंड ऑप्शन इस आज ही दस जार बक्रियां खरीद लू और फिर एक पाम बनाओ बढ़िया दो चाचा जी को रख लू बोलू आप मेंटेन करो इन बक्रियों को मेरी क्या को जाएगी मानलो दस जार बक्रिया आई दस लाग रुपे लिए लाट सेकंड कोस्ट इस तैन को मैंने दिया एस जीरो इंटू वन प्लस और होल टी पावर्टी तो दस लाग रुपे दे चुका हूं इस पे साल का दस परसेंट यह हो गया येस नो प्लस वो जो फाम रखा है उनके लिए मानलो उसके भी साल के एक लाग रुपे लग गए प्लस एक लाग रुपे येस अब बेनिफिट है क्या कोई वो दूद देगी ना साल वर कि वह बेचूंगा मैं कि उसने दूद दिया मैंने साल में तीन लाग का दूद बेच दिया हाना तो मेरा फॉरवर्ड कॉंट्राइट कितना होना अच्छी है नेट नेट जो आया येस नो पर एक्जामपल समझा गया आपके लिज्जत कतम हो गई अच्छा गासा एक्जामपल माइनस भी बोल देते हैं याद कर लेते बगरियां काट भी आपने दस जार उठागे मैं फिर वेजिटेटेटे नू मुझे जच करो एक्जामपल की ज़वरती दाइस टेन लाक्स इंट 1.1 प्लस 1 लाग माइनस 3 लाग यस नो इफ दिस लेकिटेटेट आपने स्टोरेज कोश्ट बाट देर विट वी इंट्रस्ट आया ना तो कोस्ट क्या पड़ रही है एस जीरो इंटू वन प्लस आर होल्टो इपावर टी प्लस एह सी माइनस भी इस ऍपल तो एफ यस नो दुबारा देखना S0 into 1 plus R hold to the power T plus storage cost minus benefit is equal to F यह storage cost और B किस time का price है time 0 का time 1 का time 1 का तो मैं इसको बोल ले रहा हूँ plus FV of storage cost minus FV of benefit is equal to F FV of storage cost को मैं लिख सकता हूँ क्या storage cost into 1 plus R hold to the power T minus benefit into 1 plus R hold to the power T is equal to F फुल मिला के क्या बोल रहा हूँ देखना F is equal to F is equal to यह बोला ना हमने अभी अभी तक alternatively speaking F is equal to S into 1 plus R hold to the power T plus FV storage minus FV income this is F correct ya फिर S plus present value of storage cost minus present value of income into 1 plus R hold to the poverty हाँ यहाँ ना एक ही बात है you're with me so far sure no friction in this correct यह होगा determination of F आपके books में क्या करेगा वो S दे देगा R दे देगा F V of S दे देगा F V of I दे देगा और वो लेगा F निकाल time pass है कर लेंगे थोड़ी जिल बाद अभी चिंता मत करो you're with me so far correct commodities के case में पूरा का पूरा होता है लेकिन financial financial instruments जैसे equity जैसे stock उसके case में storage cost होती नहीं है सिर्फ F V of I होता है हाँ या ना sure S minus present value of income S माइनस प्रेजंट वैल्यूव इंकम इंटो 1 प्लस आर होल्टो थी पावर टी ठीक है यह S माइनस प्रेजंट वैल्यूव इंकम को मैंने यहां पे लिखा हुए यह स्टार, यह S हाइफन, यह स्टार इंटो 1 प्लस आर होल्टो थी पावर टी इस इकल टीक, ऐस्टार इस स्टार इस स्टार इस प्रेजंट वैल्यूव इंकम हाँ या ना ठीक है जी एफ इस इक्वेल टो एस माइनस पी वी आई इंटु वन प्लस आर होल्टु दी पावर टी यहां से मुश्किले चालू हो जाती है केंडिट्स की उनको लगता है यहां तक तो ठीक था चीज़ें समझारी थी अचानक कुछ अलग-अलग से नाम आने लग गया एस पी वी आई वन प्लस आर हाइफन स्टार यह बुक्स का तरीका है लिखने का चल तो सहीं ही चीज़ दरने वाली बात है नहीं को कि यह एस माइनस पी वी आई को आपकी बुक्स लिख रही है एस स्टार या फिर एस हाइफन ठीक है जी विट मी सो फ़ार कि अगर आपकी बुक्स में अगर प्रेजेंट वैल्य आफ इंकम दिया है रुपीस टर्म्स में तो उसे माइनस कर देंगे मतलब इस वूड़ वी दा केस अगर इंकम दिया हुआ है रुपीस टर्म्स में या डॉलर टर्म्स में या अमाउंट टर्म्स में तो यह फॉर्मूला होगा ठीक है जी अगर इंकम दिया हुआ है पर्सेंटेज टर्म्स में इट वूड बिकम एफ इस इक्वल टू एस डिवाइड़ बाइड बाइन प्लस इंकम बोली जे आई पोल्टू दिपावर्टी इंटू वन प्लस और होल्टू दिपावर्टी चेंज क्या किया है इसको डिनॉमिनेटर में ले गया क्योंकि यह पर्सेंटेज टर्म्स में दिया हुए इंकम इस गिवन इंटर्म्स आपको बोल रहा है विए बॉन्ड की जो इंट्रस्ट है वो 3 परसेंट डॉलर में दे रहा थ्री परसेंट दे रहा है तो क्या क्यों रुप्वे का बॉन्ड है बोलता तीन रुपे तो हंड्रेड माइनस 397 लेते ठीक है अगर परसेंटेज टर्म्स में दे रहा है तो हंड्रेड परसेंटेज में दिया तो आप इसे हटा देंगे अभी के लिए कॉंट नहीं किया हुआ तो मैं बोल दे रहा हूं आप याद कर लीजे जब कॉंट करेंगे तो आपको समझ आजएगा केस ऑफ कंटिन्यूस अंपाउंडीं घो अगर एंकम दिये कंटिन्यूस कंपाउंड नग परसेंटेज टर्म्स में उसकेस में कह देंगे ए सद्वाइड़र इपावर आईटी इंटू इपावर आईटी थिए वंड्र बलस आर के बदले ईटूदी पावर आर हो जा रहा ह इंडेक्स के क्यों में यह होता है यह होता है जो चूहिए इंडेक्स के किसमें क्या पॉर्म्मला बन गया एक बाइट पावर आई टी इंटू इटू पावर आटी कि अंजी विट मी सो फार ठेट थोड़ी देख पहले तक यह हम तुमारे साथ अब नहीं पता हम तुम्हें चब छोड़ जाए यह क्लियर है लगाइभ यह चाहिए एपॉइंट वन लिखो चैट बॉक्स में राइट वन इसको वन जी रहाइट वन दिट बॉक्स जो जो वन भी क्लियर नीवों 9 लिखो मैंने निखा जिसको वन क्लियर है वो लिको वन तो एक एंडेट्ट लिख रहा है जीरो पॉइंट पाइप क्या रहा कच्छा पक्ता है मुझे कि दुबारा देखते हैं एस इंट वन प्लस और होल टुदी पावर्टी प्लस एट वी ऑफ सी माइनस एक्वी ऑफ फाई था है ना या कि टुक्त की विटर वैल्यू मैंनस पीटर वैल्यू फिटर वैल्यू विंकम लगी थी कॉस्ट आएगी नहीं इन केस ऑफ फाईनेशल इंस्टूमेंट शेहर्ज में थे रख दिया यह क्या कॉस्त नहीं तो इसलिए फ्वी ऑप सी हटा दिया बचा कि एप्वी ओफ व बीए अपका जो ओवराल you started with f is equal to s into one plus r whole to the power t plus f v of storage cost minus f v of income. यह transition हुआ s into one plus r whole to the power ती-स अफे एंगी यह क्यों किसे इन केसी उफ फाइनेंश nào इंस्ट्रूमेंट के इस में फाइनेंश इन शेल इंस्ट्रूमेंट मेंप फाइनेंशर में इननाय वहाँ और मैंथ हुद्रेशन ऐस इक्विवल टॉ अब तीक है अब इंकम का इंपक्त क्या पढ़ रहा है इंपक्त ऑफ इंकम is that it reduces the effective spot price ठीक है so if income is given in percentage terms divided इंपक्त विल्बी से प्लस और मुल्टिप्लाइब you magnify dot then minus or divide reduce the effect if you have a minus time you have a divided on figure in case of continuous compounding in case of continuous compounding you to the power IT becomes you to the power sorry one plus our one plus I hold to the power T becomes here to the power IT and one plus our whole to the power T becomes here to the power कि यह पूरा पूरा एक जगा पर लिखना आपको तभी जांगे टीन में सेंस नियुर लाइब अधर्वाइस कुछ नहीं समझाने वाले वैसे मैंने यहां पर यह पार्ट लिखके दिया हुग है इस वन वडिटन दिस मैंने इसके बाद वाली लाइन नी लिखी आपको चाहिए तो आप यहां पर बस लिख लिजे यह तो रिमूव ओगया एस माइनस सॉरी यह रिमूव हो गया एस माइनस प्रेजंट वैल्यू आप इंकम इंटु वन प्लस आर होट दी पावर टी यह आगया डिरेक्टली यह यह भी वैसे ही लिखा हुआ है ठीक है फोटेबर विट्मी सो फार कि यह हो गया आपका डिटर्मिनेशन ओफ यह पूरा पूरा आ गया तरेक्ट कि यह यह आइडिली आइशुद टीच कि यह जो लॉफ वन प्राइस सिखाया था ना इडिली मुझे यह जो एक कॉंसेट मैंने सिखाया लॉफ वन प्राइ अब मुझे इन दोनों को जोड़के अर्बिट्राइज दिखाना चाहिए यह करते ही मेरे मेरा पूरा और एक चैप्टर क्लोज हो जाता है इसमें थोड़ा सा समय लग जाएगा और दिल बहुत बड़ा है मेरा तो आइल नाट गिव यू देट पें ठीक है मैं इसका अगल आचकल करा हूं और अब बोल रहा हूं कुछ गलत लगे तो बोलिए एफ इस इक्वल टू एस अब प्लस प्रेजेंट वाल्यू आफ टोरेज कोस्ट माइनस प्रेजेंट वाल्यू आफ इंकम फोल मल्टिप्लाइट बैवन प्लस आर होल तो दिपावर टी करेक्ट इसमें स्टोरेज कोस्ट को हटा दो एस माइनस पी वी आई इंटु वन प्लस आर होल्टु दिपावर टी यह बड़ा था हमने करेक्ट बैटरी सब करें हाँ आओ कुछ नहीं करना है टाइम पास का एक कुश्चन करने सब यह आपको इनफरमिशन दी हुई है प्राइज दफर्वर्वर्ड फॉमी इंडिस सेनर्यो प्राइज दफर्वर्ड फॉमी इंड़ कुंट एफ एफ इस एफ इस टी इस वन यह हंड्रेड इंटू 1.05 इस इक्वल टू एक सो पांच यह मेरी शराफक कि मैंने इतने लंबे लंबे में प्रोसेस लिखे अधि यही कर सकता था एक सो पांच अब मुझे एक बार इसकी इंटर्प्रेशन बोलना यह एक बार इसकी इंटर्प्रेशन बोलना यह है कंप्यूटेशन ओफ कंप्यूटेशन ओफ एफ इंटर्प्रेशन बोलना इसकी क्या है एफ प्लस एफ प्लस के एंगल से क्या इंटर्प्रेटेशन है प्राइस या स्पॉट एट टाइम वन विल भी मोर देन इक्वल टू एक सो पाँच हां या ना और एफ माइनस की एफ माइनस की क्या बैट है एफ प्लस एंड एफ माइनस इसकी क्या बैट है लेस्टेन इक्वल टू एक सो पाँच करेक्ट विट मी सो पार ओके अब बात बतालो कि एक बार मैं इसकी टाइम लाइन बना रहा हूं देखना कि एफ वन क्या हो गया एक सो पांच है ना बैट क्या है यहां पर भाव एक सो पांच पार कर जाएगा देट आग टाइम वन प्राइस विल बी नॉर्थ ओफ वन ओफ फाइव प्राइब नॉर्थ ओफ ओफ वन ओफ फाइव बैट ओफ लॉंग पार्टी करेक्ट विजमी तो फार इस प्लस पार्टी की बुलिच बैट है वो क्या बोल रहा है यहां से न बहुत पर बढ़ जाएगा एक परेक्ट ऑक्रेक्ट कि अ अब बात बताना अब मैं वैल्यू की बात कर रहा हूं वैल्यू एट टाइम जीरो कि मुझे बताओ वैल्यू क्या था अकल बताया था ना वाट इस दा वैल्यू हां वैल्यू फाइव है कैसे तो मैं क्या बता है वैल्यू की बारे बैसे यार नॉलेज ऑफ दप्रीवियस क्लास एक्स्प्लेंड मी दे मीनिंग ऑफ वैल्यू दोस्व अंड़स्टेंड दूश्व और इसको लगता है कि वो जानते हैं वहां एंड रेस करें एक्जामपल रिपीट कर देता हूं मैंने एंटर किया था पच्छेस फिल्ट थीक है एंटर इंट्व फॉर्वर्ड कॉंट्राक्ट एट 25 येस नो एफ वास पच्छेस तो मेरी बैट किया थी कि साल के बाद भाव 25 पार करेगा साल के बाद बाव था पैस वैल्यू क्या थ दस मैंने वैल्यू क्लिक क्या आप मीनिंग बताया था आपको गेन और लॉस यह बोला था मैंने इस एड़ गेन अब्लीक लॉस यह इस केस में मुझे वैली अब दे कॉंट्राक्ट बताओ आप अब तुम्प्यूट वैल्यू एट टाइम जीरो वैल्यू का मीनिंग क्या था इस प्रॉफिट अब्लीक लॉस एज ओन डेट अन विच डिट पी जिरो जिस दिन पे वैल्यू फाइंड करने के लिए बोल रहा हूं उस दिन का प्रॉफिट या लॉस क्या हो रहा है एक पर्टिकुलर पार्टी को सुर्य बात समझ नहीं पंदरा मिनट दो क्रिस्टल क्लियर हो जाएगी कि सुनना यहां पर प्राइज होता है वन वन फॉर यहां पर प्राइज होता है वन वन फॉर एस वन इस एकुल टू वन फॉर मुझे बताना वैल्यू क्या होगा value to f plus will be plus 9 value to f minus will be minus 9 ये clear right kya ना हरव मुझे बता यहां पर क्या लगाई है कि 105 होगा प्राइज One Year पे कर्रेक्ट टाइम वन येर पे 105 होगा अच्छा एक बार और रिविजिट करते हैं पूरे के पूरे डिस्कुशन को यह 105 है क्या पॉट इस वन हंड्रेट पाई दिस इस इस एफ ठीक है अब सुनना इसे बोलते क्या है इस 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 कॉल्ड अगर बजार में स्पोट सौक है अगर बजार का इंट्रस रेट पांच टकट है तो फॉर्वर्ड कितने का होना चाहिए एक सो पांच तो थेवरिटिकल एफ का क्या मीनिग है कितना एफ मतलब एफ कितना होना चाहिए शुद भी एफ एफ ए दिस शुद भी एफ एफ एग्जांपल के दोर पे एफ एम स्टुदिंग फॉर हंड्रेट अर्स डेली if I'm studying for if I'm studying for 100 hours in a month then I should pass the exam if I'm studying for 100 hours really I should pass the exam is it guaranteed I'll pass the exam not really theoretically if I'm studying for 100 hours in a month I should pass the exam correct theoretically if the spot rate is 100 and the interest rate is 5% the forward price should be 105 S 100 है R 5% है time 1 year है तो theoretical F क्या होना चाहिए 105 ठीक है अब बात करते है actual F की अब बात करते है actual F की यह क्या है यह है should be F कितना F कितना होना चाहिए और यह क्या है F कितना है यह है real F इतना होना चाहिए है इतना हो सकता है ना difference आओ देखते हैं मान लो रियल में F निकला 115 अर्वेगा रियल F इस वन वन फाइफ वाट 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 मुझे लगता है इसका ट्रू प्राइज एक सो पांच वना चाहिए उवर्य में 15 मैं क्या करूँगा मैं इसको शॉर्ट कर दूँगा इसको शॉर्ट कर दूँगा अब लेकिन वाट एल डुव इस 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 शॉर्ट दिस if I just shot this what am I betting on I am betting on my prediction I will want to create such a position कि मुझे आर्बिट्राज हो अब आर्बिट्राज वर्ड का मीनिंग समझना मैं लेवल टू में लोगों से बात करता हूं जब पूए बहुत सारे स्टुटों तो मुझे एक आंसर देते हैं यह बहुत सारी कि काथी रिस्केली κάूओ इन प्रॉफड विडाऊट इंवेस्ट मैं रिस तॉ फ्र ना तो आप क्या करोगे अब वोदोगे कर कर दे और इसको लॉइंटेट कर रहा है मार्केट एग्जिस्ट फिरेटिकल एफ दस नोट एग्जिस्ट इन दा मार्कीट नहीं है तो इन लॉइन ते अग्जिस्टप एफ आपको समझा चाहिए लॉन इंट्रस्ट टॉफ पर या ना यह टोटल में अर्बेटार्ज गेन कि दस रुपए का यह खरीद यह बेच एक सो पांच का खरीद एक सो बंदरा का बेच दस रुपए का गेन हो जाएगा पूरा का पूरा गेन कैसे होगा वह लग मैं अलग से एक्स्प्लेइन कर दूंगा आपको विट यू शूड अंडरस्टाइंग डाट इफ त्यूरिटिकल लॉए इस नुपर प्रेश हाए टीयर दिले घठता जाएगा लिदी धिरे जाके होगा क्या त्योरेटिक लेफ हो जाएगा एक सो नो ऑर एक्षल एक हो जाएगा एक सब्स्क्राइगा हां यह ना अच्हा टि वैोटिकल यू एप 605 actual F इस एक सो दो अब इसको करेंगे को एक सो पांच को जरेंगे लॉंग मेहंगा खरीदेंगे इसको खरीद लेते हैं दो दुकाने एक सो पांच में सोना दे रहा है दूसरा 102 में लें दिन कर रहा है 105 वाले से खरीदो 102 वाले को बेचो दल दिन में एक दिन में कंगाल नहीं करेंगे भाई खरीदने बेचने का मुद्दा लाइस में हमेशा देस्ट वन रूल बाय लो प्राइस सेलेट हाई प्राइस धंदे का नियम ही यह सस्ता खरीद महंगा बेच यह महेंगा बेच और सस्ता खरीद अर्बिट्राज गेन प्लस थ्री अब इसको खरीदते रहोगे क्या होगा इसके उपर अप़ड प्रेशर इसको बेचते रहोगे इसके उपर डाउन्वर्ड प्रेशर अल्टिमेटली होगा क्या थेओरिटिकल एफ एक्सो तीन ए इन यह न अब सेंव द्वारब पूछ रहूं थेओरिटिकल एफ एकशो पॉस्च है एक्सो पाँस है एक्सोपांच ही होगा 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 हो ही नहीं सकताना ओंat क्योंकि अगर नहीं होगा तो आर्बिट्राच करा करा के पहुंच जाएगा वहां पर तो थियॉरिटिकल एफ विल अलवेज बी इक्वल टू मार्केट एफ या एक्च्छल एफ ठीक है न दुबारा अगर मैं हर महीने सो गंटे पड़ता हूं तो क्या पास होना गैरेंटीड है नहीं अब है है मैं तो पहले दिन से बोल रहा है मानते नहीं हो तुम लोग अब आपने बोलनी एक ही बात होती है न कहानी कुछ भी चालू कर पहुंचती वहीं अभी आपको वर्ट कितने बता चले एक पता चला है एस जीरो यह क्या है दिस इस दा भाव एट टाइम जीरो एक है एफ-वन मतलब अब वो क्या होगा शेयर हो पोटेटो हो जो भी हो तो आज के दिन पर जो कॉंट्राक्ट की है एक साल बाद का वो क्या होगा तो है एक साल बाद एक साल बाद का अलू प्याज शेयर गोल्ड वोटेवर का भाव करेक्ट तो अब तरक के तीन टंस होता चले है थोड़ी देर में एस बान आज़ेगा एकस्पेक्टेड्स पॉट्रेट टाइम वह यह क्या होगा मुझे टाइम जीरो पे बैठके लगता है वह B का थो कॉंट्राक्क मार्केत में मिलता है मुझे लग daha नहीं बहुत करेंगे व्र ये फ़ीन हो फिर एक बार वैल्यू कराता हो फिर कररेंगे श- lemon ठीक स्काने, मुझे एक बार वाल्यू बताना दुबारा वाट वाट वर्यू व्यू वाल्यू गेल अब्लीक लॉस बाइद वर्चीव गिपर ओंटेरिंग इन्ट इंटो इस कॉंट्रार्प्रेक्ट न न शुनना लगा करते से इसंद आर्स फोन इसका इसका मार्किट प्रै पुराना फोन है कोई वन प्लस का इसे एज़ देता हूं तो दस रुपे मिलेंगे रेट मत लिखके भेजना नहीं सर दस नहीं मिलेंगे यह जितने मिलेंगे मैं बुर रहा हूं दस रुपे मेरा फोन इसके मानलों मिलेंगे दस रुपे ठीक है आई वांटेड टू बाटर दिस फोन आई वांटेड मैं यह फोन किसी को दे दू और उससे एक न्यू फोन ले लूं दस रुपे का पैसे नहीं दूंगा उपर से कुछ ठीक है मैं मार्केट में गया आई गेव अवे दिस फोन और बॉट अब बेसिक 10,000 रुपी न्यू फोन मैंने उसे यह वाला फोन दिए उसने मुझे दस जाहर रुपए दिए ठीक है मेरे से कैश आउट प्राइस दप्राइस ऑफ गिविंग लेग एंड रिसीविंग लेग वह से जितने का माल लिया तो में को अपने जेव से कुछ पैसा देना पड़ेगा क्या नहीं मैं गया मैंने बोला यह फोन रख ले इसके बदले में मुझे कर दें हो सकता है क्यों नहीं होगा वह मुझे फोन ले लेंगे मुझे लाक रुपा का फोन दे देंगे और जो लैग में ले रहा था इसके प्राइज में वेरिएशन था सब्सक्राइब लाग रुपा समान ले रहा था हाँ या ना बेकॉस देर वास वेरिएशन दाट वाई कि देर वास संब कैश कि डाट गॉट एक्सचेंज है ना दुबारा एक लेग की वैल्यू दूसरे लेग से वेरी कर रही थी, इसी लिए जो balance value थी, वो मुझे मिल रही थी, वो मुझे दे नहीं पड़ रही थी, sorry, correct, सुनना, at this point of time, at this point of time, futures, time 0 पे, futures कितने का होना चाहिए? ja theoretically कितने गा होना चाहिए 105 आप है कितने गाउन 105 तो देर्स नो विविनिंग पार्टी देस लूग्व रूजजं पार्टी के ना कि रुपार अब बजार बाओ एस जीरो कितना है एस जीरो एस एसंड़रेइड rate of interest is 5% अब वापत चलते हैं आलू होगे पोटेटो ठीक है इसकी मान लो there's no storage cost मान लो there's no income if there's no storage cost if there's no income and potatoes are non-perishable in that scenario tell me what should be theoretical एक सो पांच कैसे निकाला अब मैं बोल रहा हूं ध्यान से चलना आलू एक रुपए सौरी एक किलो अलू आज क्या बहुआ पर मिल रहे हैं अगर मैं एफ माइनस बन रहा हूं if I'm being f माइनस तो what is my promise कि अभी बैट के टाउं से बात मत करो अभी प्रॉमिस के टाउं से बात करो what is my promise एक साल के बाद एक सो पांच और रुपए के आलू डिलिवर करूंगा हाँ या ना यह 105 कैसा आया सो और पर मैं आज खरीद लूँगा ठीक है कि सहाइम में खरीद लूँगा नियां घर पे रख दूगा क्योंकि स्टोरेज को देनी नहीं पिज़्ाइब कि प्री घर पर रख दी रिशा है सॉपर क्योंकि आखी च़्य लिए तो इसके उपर पांच काके का इंटरस्ट कर दिया तो सौपर सबस्वाइब rating यह कैलकुलेशन माईनस पार्टी जानती है या प्लस पार्टी जानती है यह दोनों तो यह हो नहीं कितने चाहिए सबस्थ का और लेट आज ले इस रहां पाइब कि that is why there cannot be any gain of loss in this case सीरो बेकोज इफ इस दप्राइज इस दिफरेंट देन वन हंड्रेट देन इपूड बीडिफरेंट वर बोट दपार्टी नो तो एट टाइम जीरो एट गॉंट्राइक इनिसियेशन देवाई ओड फॉर्वर्ड कोंट्राक्ट इस जीरो यह आपके एक्जाम में कुश्चन पूच तेव एट कॉंट्राक्ट इनिशेशन देवाईल्यों फॉर्वर्ड कोंट्राक्ट इस इस इपल टू एस इंटू एपल्ट इपलट इपलट प्लस बेनेफिट सॉरी माइनस बेनिफिट प्लस टोरेज पॉर्ट ऑप्शन जीरो अब कुछ करना ही नहीं है इसमें बाइड डेफिनिश वैल्यू टू एफ प्लस कितनी होगी जीरो वैल्यू टू एफ माइनस कितनी होगी बता हूं कि विच्पी सोफा श्योर आगे मुव कर रहा हूं तुनना एक्सपेक्टर्स पॉट्रे अट टाइम वन इस एक्सो पंदरह ए as per Mr. SK expected spot rate at time 1 is equal to 115 would you advise would Mr. SK take F plus position or F minus position at F is equal to 105 F plus KF minus would Mr. SK take an F plus position or F minus position yeah no position कुछ मत कर बैठ गर पे और दोस अवास उसे plus show of hands minus minus में कोई नहीं आ रहा 115 का हो दाएगा okay 105 का क्या है करेंट में 105 का है करेंट में 105 का है okay and how many of us say no position why no position why no position वर्वी जी आप ही के लिए तीन बार बोला मैंने मुझे पता था hand raise होगा I got sense it why no position करेंट में लिख दिया था देखना L0 इसका क्या मतलब है बजार भाव आज का बजार भाव 100 रुपे F1 105 यह है बजार भाव ठीक है न यह this 105 is अच्छा एक स्केंट रुको theoretical F1 यह क्या है should be F1 price actual F1 has to be 105 due to arbitrage यह क्या है यह क्या है real F1 price इस इस वन यह क्या हिंदी में कैसे बोलेंगा लगता है इतना होगा अब देखना यह तीन इस इस कॉमन फॉर ओल अब मार्केट में कोई भी बंदा है वो जाके रेट चेक करें तो 100 का ही मिलेगा ना अब if I ask you to find me the price of reliance today आप सबके सब सेमी भाव बताओगे ना है ना अब कोई अत्रम होगा को बताया कोछ अला ग्यान की बात नहीं तो क्या करोगे जाके सुरूदा में मनी कंट्रोल में लिख दोगे जाके reliance उसमें Friday के close का आ जाएगा भाव है ना यही होगा ना F1 यह भी सब के लिए सेम होगा क्यों बिकाज रेट तो सबको पता है है ना और F1 तो लिस्टेट में मिल जाएगा तो actual F1 भी पता चल जाएगा आपको नहीं होगा ना यह आर नहीं मैंने कल लिखा था यह आर एफ होता है हाँ हाँ तो आर एफ भी सब के लिए सेम है है ना? मारकेट का एफ तो सेम ही है हना अभी इंडियन के टी बांड गए तो लेना है では सबके लिए सेम हो गया तो सबके लिए सेम ak 45 के लिए सेम क्योंकि क्या करना है जैसे जरूधा पर जाके कर लाएंस का spot देखा एप इस का future देख लोगके तीन महीने बाद, छे महीने बाद, एक साल बाद का लिस्टेड मिल जाएगा, रिलाइंस फ्यूचर का भाव मिल जाएगा ये तीनों सब के लिए सेम अब फरक क्या होगा ES1 ये क्या है प्राइस लगता है प्राइस जो आपको लग रहा है लगता ऐसा होगा अब ये ये तो सब के लिए सेम हो जाएगा इसलिए मैंने इस क्वेश्चन में लिखा as per Mr.SK as per SK it can be 115 as per someone else it can be different अब सोच के देखो मान लो let's say I come from a family of farmers है न and I stopped I mean I convinced my family to stop farming I said पैसा वैसा नहीं है इज़्जद से movies बनेगे आपके उपर किसान आज में कुछ नहीं होगा बाद में पैसा वैसा खाग नहीं आएगा है न तो ये दंदा छोड़ दो लेकिन उनके साथ रह रहे के प्राइजिंग करने आगई अगरिकल्चर बेस्ट प्रोड़क्स की नेटवर्क विद ओल दीज किसान अंदोलन किसान मुद्दा वाले लोग ठीक है मुझे इन सब ने बताया हम तो ने इस बार आलू की फशल लगाई नहीं देख कि इसका इसका इंपैक्ट क्या होगा अच्छा मान लो मैं पॉलिटिकल आजमी भी हो तो मैंने इनको और नेगेटिव इंसाइट क्या बरगलाया लगावी मस्ट के प्राइस को दो चड़ा डालेंगे कहीं और इस दुनिया वो पता चरहें इंफलेशन किसे कहते हैं आलू तीन सो अब इकना चीए है एकनोमिक टाइम्स की आलू के नाम पर काहे काम बानी काहे का अदानी आलू आने जीवां पर तीक है वाट विल देडू दिल से ओके लेट्स नॉट लेट्स नॉट लेट्स नॉट्स प्रोड्यूस पोटेटोस ठीक है नो अब मेरे पास यह इंसाइट थी मैं क्या है यहां पर मुझे पता है यह अभी का भाव 100 रुपे और अगर इसे स्टोर किया जाए तो 5% पर स्टोर के वह पहुंच जाएगा लेकिन मुझे पता है अगले साल तो आलू आने ही नहीं है तो भले इसका एक तो पांच पर हो जाए लेकिन तो एफ वन भले 105 का हो लेकिन उस समय का भाव तो 200 पार कर जाएगा मैं क्या करूंगा मैं चुप्टा प्लस खरीद लूँगा किस भाव पर जिस पर अवेलेबल एक प्लस अवेलेबल कित्ते पर एक साल बात की क्यों क्योंकि मेरी एक्सपेक्टेड प्राइज आता है ना माइए एस वन इस मोर देन हंड लगता है आज से एक साल बात इसको दूसरे एक्जैम्बल में बोल रहा हूं मान लो मान लो मार्केट में कैसी कंपनी है वो बोल रही है आप लाक लाक रुपाट जमा कर आते हैं डिपॉसिट वन लाक में तस टुड़े यह चलो और ज्यादा प्राक्टिकली बूल लेट से यहां पर प्रॉपर्टी में अभी डवलप्मेंट नहीं हुआ फॉर एनी रीजन लेट से वहां पर कमिनल हार्मेनी नहीं रही है दंगे हुए दिस दाइक पलान दिंकान सब कुछ हुआ या दौर का एक्सप्रेस वे आज से पांक साल पहले का लेलो जंगल ही पड़ा सुरी रोडवेल्स के जो मिनिस्टर साहब है मान लो मेरी उनसे बहुत चीव बात चीव है वह कह रहे है करंदी यह जो जंगल लिख रहा है आपको एक साल में यहां पर टकाटक एट लेन आईवे दिखें कि मुझे क्या चीए रहेगा मैं उस समय वाट विला वॉंट कि मैं कि यहां पर लान खरीद लेता हूं ठीक है फिर पास 10 करोड़ रुपय ठीक है एक एकड मिलता है एक करोड़का मैं दस दस एकड़ खरीड सकता हूं और आप्शन नमबर तूप कि मैंने सब और इअ को बोलूं कि अभी लाक लाक देता हूं मैं एक करोड़ रॉपेस पूरे नहीं है में तुम्हें परसेंद रहा हूं मैं तुम्हें कर देता हूं कि मैं भी तुम्हें 10 परशेंट पेमिंट कर देता हूं बागी कि मैं तुम्हें एक साल बाद देजूंगा मैं क्यों कर रहा हूं बेकोस मुझे पता है यह करोड रुपए एक कर दो तो वाट वाट वांट तो मैक्सिमाइज माइन नंबर वेकर शना तो वह चाहर हूं कि मैं को जहादा स्यादा जमीन मिले मैं सोचूंगा क्यों पैसे दें तुम पूरे के पूरे क्या करता हूं चोटे से पैसे डिता हूं हूं कि यहां में क्या कर रहा हूं यहां मुझे पता है कि एक साल के बाद का भाव 200 होना चाहिए मुझे दिख रहा है मार्केट में 105 का मिल रहा है तो ले लुगाना जाके बोलना यह चाह रहा हूं इस वन कैन बीडिफरेंट को और एवरी इंडिविज्वल जिए टीक्ता इंडीब्र ऒर्मेंटर्ट वर बेस में तो डिखके को भावि हुग हूं दिवांट जाय जी एस ञयन स्वेलब्लिफ़ ऎंड जात एंड-गोटी इस फोल्स का एल सबिए सेम ही होगा लेकिन यह किस पर बेज़द है कि सबको अलग अलग चीज़ें लग सकती है तर मुझे लगता है पर मुझे लगता है पूछा था इसी क्लास में डूंट नो हूं और ना कंडेट फूचा था एक्जाम इंडिया में देना चीज़ें कि बाहर पूचा था ना किसी ने तुम ने पूचा लगया अच्छा वर्ट समय आस्वन उन्हें कुछ सीनियर्स ने ब कि यह दो भी चलती है ऐसी चीज़ें देर पीपल वो प्र चाटर्ट अगांट एंसी एक्जैम बट अमिन आई नोव पीपल वू आर पर डेली दे दो नॉट राइट देर एक्जैंस प्रम डेली वे राइट प्रम सम रिमोट लोकेशन दे से աाइट की वो एरिया वाइस कुछ होता है कि यहां से इतने यह निकलेंगे ऐसा वासा दिए रच जाओ अधिए अब यहां पर मुद्दा क्या है किसी को लगता है से फाइदा होगा मुझे लगता है नहीं होगा कौन सब्सक्राइब कर दिल्ली के बदले मेरे बहुत सारे फ्रेंज हैं जोनों ने काम किया था तो कुछ लोग राइपॉर से बिलॉंग करते थे वेंट राइपॉर एंड गेव दैग्जेंड फ्यू फ्रेंड को सम्हाव फाउंड प्लेस इंजीन दिन सोनीपत के हम वहां से एक्षाम देंगी संगी हाट सम लॉजिक ही सब्सक्राइब यह निकल वाय और इससे बात किये मैं अंदर इसको जानता हूं वह वहां के लड़कों पास करते हैं वहां क्योंकि वह पॉइस पॉइंट वाग्वाज पास ओवर देर तो इवन इस इन अवर दिसेंट अनुए स्काय हाई यहां बैठ के पास नहीं होगा इस वाई ही वेंट तो दैट इस तो नहीं किया यह कोई भी मार्केट पैरमीटर से मिली नहीं रहे लगता है मैंने बात कि अगटकरी साथ अब उसको लगता है नहीं बने रोड किसी को लग रहा है बने रोड अब यह लगता है मींज यहां पर डिस्क्रीशन इंवर्ड होगा इस डिस्क्रीशन के बेसे पर ही तो दंदा होगा इन एक चीप सुनो मा इन एनी मार्केट अब टू पीपल वह ट्रांजेक्टेंग उन दोनों को सेम प्रोड़क के बारे में अलग अलग चीज लग रही है और यह बात नहीं समझें चूंद दूना गोल्ड पचाल जार रपे पे अधरीद रहा हूं मैं एक्यूमुलेट कर रहा हूं क्यों मुझे लग रहे बढ़े अभी सुनना मानलों किंग फिशर का शेयर लिस्टेड यह जो था अभी तक कि उसकी लिस्टें खतम नहीं होई है मानलों किंग विशर शेयर इस लिस्टेड इवन टुड़े बट द लंडन ट्रेप अल्रेडी हैपन एस बियाई एस अल्रेड़ी है सीन दडेज मतलब ही लेट से ही हाज मेड चार्ली आउट ऑफ एस बियाई बन गया ठीक है लंडन हो गया अब मुझे बात बताओ मान लो उस तरव वाले बैठे हैं मान लोगो यह सब के पास एंग इसों तुम नहीं ढालेंगे और इतनी इतना ही टोटल इंवेस्टिबल उनिवर्स एडर हंड्रेट बीपल इन दिस वर्ल्ड फिफ्टी पीपल आर इंग फिशर शेयर होल्डर फिफ्टी पीपल आर नॉट कि दोस्वार नॉट दे डू नॉट वांट टू बी अपने हम हैं भी नहीं हमको चाहिए भी और जो पचास शेयर ओल्डर है क्यों बने हमें तो बेचना है तो तुम सब सेल का सौधा डालोगे यह सब बाइका डालेंगे लिए मार्केट में तुम अपना कोटेशन ही तो डालते हो तुम टैग ले खड़े होगे के रहा किंग फिशर का शेयर सौर्पे में तुम्हारा कोडोशी देगा बोले का सौका देना मैं अब्बेगा उसका पोडोशी का ऐसा ही कि तूट के सौधा दो रुपे में आ जाएगा औ अब कल सुभे अदानी मान लो ऐसा होगा नहीं अधानी साथ गुस्ता हूआ मान लो अदानी का कोई एक सेयर सुभे आप उठे दो और बिलिस्त है चीज़िए मान लो अब क्या होगा अब इस पर सब के बोले मुझे देते दो में कितना जितना तेरे पास है अब सब के सब खरीदने वाले खड़े और जिसके पास है उसको पता है कुछ गलती हुई है कुछ गलिच है यह दोर पर जो है नहीं तो कोई बेचेगा नहीं तो फिर क्या लगेगा इस पर बायर सर्कुट प्राक्टिकली तो यही हो रहे है ना देज वाट बायर सर्कुट एंड सेलर सब्सक्राइब तो इसके बारे में आपका क्या यह आपको क्या लगता है और दूसे इंडिविजूल ओपिनियन बेस्ट कि आगे चले कि टाइम जीरो की कहानी खतम है कि टाइम जीरो पे इसके सिवा और कुछ नहीं हो सकता कि यह पांच चीज़ें हो सकती थी टाइम जीरो पे आगे बढ़ रहे हम देखना आइम मूविंग टू टाइम कि ट्री मॉंट्स इस ताइम जरो इस ताइम वन इस ताइम जिरो इस ताइम जरो इस कि एट टी इस इकोल टू थ्री मुद्स मीनिंग कि टुड़े कि क्या बोल रहा हूं यह ऊपर वाली कौन सी टाइम लाइन है जो ओरिजिनल टाइम लाइन थी अब तीन महीने आगे बढ़ चुके हैं हूं कि अब मुझे यह बताना यह कितना दूर है मैंचे और टी किती दूर है नाइन मुद्स ठीक है नव देखना एक बार एट टाइम थ्री मुद्स यह क्या रहा है एक त्री मुद्स एट टाइम थ्री मुद्स पॉट रेट इस एक्वल टू एक सो आट रुप है rate of interest is 5% ठीक है अगर मैं इस टाइम पर कॉश्ण फाइब कॉश्ण फाइब कॉश्ण नुम्र शिक्स इफ वाट वोड वी इस टी कॉश्ण समझा गया कि यह आंसर्स मिले मुझे पॉसिबल आंसर्स है कि मैं सोचा था दो तीन मिलेंगे तो सब पर बात करेंगे कि इसमें क्या किया गये अभी इतनी वेराइटी आगे है कि इस पर बात करूंगा तो यही होगा डिसकेश्ण छोड़ देता हूं इस लिए इसको कि दिखना कि मैंने बोला कि अगर मैं आज खड़ा हूं यहां पर कि इस आम स्टैंडिंग टुड़े और मुझे नौ महीने बाद का फ्यूचर चाहिए तो क्या कैसे प्राइस करेंगे उसको तो यार आज कैस पॉर्ट रेट ले लेंगे आज का इंट्रस्ट रेट ल इसको प्राइब ये क्या कि इंट्रस्ट को ना लैं वन वन टू.0 तो आ रहे आए आज आ जो भी एंटू.02 अ यह होगा यह नहीं होगा यार एक बात बताओ ना मुझे अपने अभी तक कि क्या सीका एक बर यहीं चलते हैं कम्प्यूटेशन ऑफ यह क्या सीका करो एक साल पहले क्या था आपको इस बात से क्या मतलब है क्या सिखाय है आज याद करने की बात मुझे बात बताओ मान लो यह आलू कितने के मिल रहे एक सो आठ अलू खरीदे अब कितने महीने के लिए उसको स्टौर करना नौ महीने के लिए तो इंट्रस्स कितने टाइम के लिए लूज होगा नौ महीने के लिए तो 108 इंटुट 1.05 तो यह तो मैं ऐसे तुम्हें इदर उदर फिराने के लिए उपर ऐसे टाइम लाइन यह वह फलान डिमकान भी बना देता हूं तो मैंने ऐसे घुमाया तुम के रहे हैं अब मुझा आ रहा है तो यह थोड़ी होता है तुम्हें इस बात से क्या मतलब है कि जीरो से थ्री मंस में आगे बढ़ा और उसके बाद नौ महीने बाद यह सब तुम्हें ऐसे ही आम जस्ट मेकिंगा चार्ली आउट ओफ यू इन म इस कितना होगा अगर आज आलू घरीता हूं एक सो आट रुपे के फ्रोरेज कॉस्ट लगनी इंकम मिलनी रही नौ महीने के लिए जमा करा दूंगा वन जीरो एट इंटु वन पॉइंट जीरो फाइफ होल्ट दी पावर नाइन पाइट ट्वेल्ट हाँ या ना अगर इस से जो इंट्रस्ट रेट है यह चार परसेंट है तो क्या हो जाता इसे वन पॉइंट जीरो फॉर कर देते यह कितना आ जाता बताना वन वन टू पॉइंट बस इस दे डिफिरेंस कितना क्यों सोचना है लेट्स नॉट बी कंफ्यूज यह सोचना ही नहीं आपने की यह तीन महीने पहले क्या था क्या नहीं था डाउट्स ले लूँँगा दो मिनट दीजे मुझे ठीक है अट इस पॉइंट ऑफ टाइम थियूरिटिकल एफ क्या होना चाहिए एक सो बारा पॉइंट जीरो टू कर अब मुझे इस पॉइंट पर एक्स्प्लेइन करी गए लेट्स से यहां पर आपको वे स्टोरी बता रहा हूं मिस्टर वन अ एंटर इंटू ऑउं इंटू इंटू एंटू एफ प्लस कॉंड्राइक्ट at t0 कितने पे enter किया हुगा कितने पे enter किया हुगा at rupees 105 s हाँ या ना at f is equal to 105 इसकी bet क्या थी upside downside bullish या अपसाइड की बेट थी ठीक है ना इस शर अ तीन महीने के बाद तीन महीने के बाद मिस्टर वन इस हैपी और साइड सर कैसे कॉष्ण पूछते तो बुक में कुछ्छे नहीं लिए हैपी यह बात बनी मुझे बात बताओ टाइम जीरो पे मिस्टर वन ने बैट क्या मारी थी कि टाइम बाओ एक सो बारा पार कर जाएगा एक सो पांच पार कर जाएगा लिए बंद्ले ने का एक साल बाद 105 से उपर होगा तीन मगने बाद क्या हो गया ला वह दूसरे दरीके से में बोल रहा हुं सुनना मैंने बैट्माहरी कि कि इंडिया 200 में एक सो सतर रन मराएगी तुक्त दस वार हुआ देड़ुसों बन चुके हैं है ट्वेंटी ओर से बैटी 170 की टैन वर्ष में देड़ुसों बन चुके हैं लुक्स लाइक विनिंग बैट यार यह तो हारना इनीची अपने को है न जब 20 में 170 बनने थे एंड इन 10 वर्ष भी अल्रेडी आरेट 150 लुक्स लाइक वी विल दू बैलेंस ट्वेंटी रन इन नेक्स टैन वर्ष यह तो लुक्स लाइक विनिंग बैट यह स्नू हाँ यह नहीं गिर सकता है इसी लाइग मैं जीती चुका हूं मैं थोड़ी बो मैं भुर रहा हूं मैं बुर चुण लुक्स लाइक वे बै एज ऑस टुदे दिष्फ लुक्स लाइक इस नो सैय'd is at this point of time mr.*60 x as mr lx At this point of time mr X is happy yes said उसको क्या लग रहा है bet place करके बढ़ीया गीया बढ़ीया नहीं क्या बढ़िया गीया थिंक ना कि एक और यह को एक को है कि एक इचन्ड ने पूचा हम रेट को क्यों नहीं डिवाइड कर रहे हैं हम राइड को क्यों नहीं कर तो लिया वन प्लस और होल्ड टुदी पावर टी अच्छा एक सकंड पहले देख लेते हैं लॉजिकल क्वेरी है उनकी भी मैं हम कह रही है देखो कि यह जो रेट है पांच परसेंट का इसको भी तो अनॉलाइस करो इसको भी तो कम करो समझ आगया कुश्चन हां कि आंसर पता है किसी को कि एक क्वेरी आई एक क्वेरी लिख दे रहा हूं मैं शायद ऐसा पूछना चाहरी है वोल रहे हैं देखो वन एफ इस इक्वेल टू एस इन्टू वन प्लस आरोल टू पावर्टी अगर पिरियोडिसिटी का इंपक्ट ले तो इसको इंटू एन करते हैं इसको ऐसा होई नहीं रहा है यहां साल का रेट दिया और साल में इंपाउंडिंग हो रही है कि होल्ड कर रहा हूं एक साल से कम के लिए तो मैंने यहां पर कम वाला टाइम ले लिया या फिर और अलग तरीके से देखना अगर पांच परसेंट इंट्रस्ट है तो मुझे सिंपल इंट्रस्ट बताओ कैसे कंप्यूट करते हैं हंड्रेड इंटू फाइफ परसेंट इंटू ट्वेल बाइट वेल पी आर्टी कि पी आर्टी सौ सकारबर पेपर 5% अगर इंट्रस्ट ले रहाँ अगर कंपाउंडीड लू तो होगा सॉड का फ्रक्व्रेड इंटू one plus five परसेंट hold to the power ट्रेट प्रमाइनस हंसे ओगा तभी तो इंट्रस्ट आएगा नयक्रैस से इंट्रस्ट जाएगा तो प्राक्टिकली मैं बोलना यह चाह रहा हूं कि कंपाउंडेट वाले केस में पी इन्टु वन प्लस और होल्टु दी पावर टी करके इंपाक्ट लेते हैं अगर यहां पे साल के बदले नौ महिने होते तो क्या करते इसको भी नाइन बाइट ले लेते और क्या कि समझ के बाद क्या बुल रहा हूं मैं लॉंग स्टोरी शॉर्ट अधिक पांडेड कोटर ली कंपांडेड एन्वली कंपांडेड सेमी एनुली का केस थोड़ी नहीं हो रहा है ताइम लिखना कितना हुआ है तो टाइम नाइन मांस हुआ है तो नाइन मांस ले लिया कंपांडेड थोड़ी मतब कंपांडिंग तो एनॉली चल रही है क्या डिफ्रेंस है ठीक है जी कि लेकिन क्वेरी अच्छी थी कि कर में लेवल टू के स्टूडेंट से बूच रहा था यह मुझे बात बताओ यहां वे मैंने लिखा कि मिस्टर एक्स ने इस कॉंट्राइक में इंटर कर लिया एफ 105 वाले करेक्ट मुझे बताओ यह एट टाइम थ्री मॉन्स ही वोड़ी हैपी और ही वोड़ी साड अबाट एंटरिंग इंट इंट इस कॉंट्राइक यह वोड़ी हैपी क्यों विकॉसे बैट वाल्स आट प्राइज आफ्टर वन यह वोड़ी 105 अट इस अल्रेडी गॉन तो यह तो पांच और पहुंच कितने पे जाएगा आज के रेट के साथ एक सो बारा पॉइंट जीरो टू गेन कितना आ रहे है सेवन पॉइंट जीरो टू का गेन आ रहे है गेन क्या होता है ओ करेक्ट आयो देखते हैं वाट बिफोर वी राइट वाल्यू एंस टॉफ एक बार ना यह पूरी की पूरी इंटर्पेटेशन लिख देते हैं अब यह 112.02 आ था ना अब इसकी इंटर्पेटेशन लिख रह सुनना अब इस्टर एकस तोक एस प्लस पोजिशन on time 0 at f is equal to his bet was that price that s1 would या ऐसे ही लिखते हैं that price at t1 bracket में that is s1 would be more than equal to x05 है अब देखना in one year the price increase was estimated to be rupees 5 but in reality in just three months the spot price has risen to कितना एक सो बारण पॉंट 0.2 108 गर्रेक्ट अब देखना अब मिस्टर एक्स क्या सोच रहा है अब मिस्टर एक बार सब्स्टिट्ट कर दो है से मेग दीज क्या बोल रहा है अच्छा थाइम जीरो भेट मार दी अच्छा हुआ टाइम जीरो पर कांट्राइक में अब अपने को एक साल वाज तो कितने मिलते एक सो बारा एंटर कर लिया तो एक सो पांच के मिल रहें नहीं किया होता तो 112 के मिलते कितने का फाइदा साथ उर्पेद दो पैसे का फाइदा हुआ क्या करके एंटर करके तो गेंड बाइद वर्ची आफ एंटरिंग इंटू था कॉंट्राक्ट इस 7.02 अर्यू विट में तिल दिस पॉइंट हिएंट थमया धिए प्दर विए विए थी तैमज बदू था विए इट विद अर्टिंबध यह थिए की तैम लूर्टिंद मोकर्थ आएद विएडगां जे दिस आउर्यू विएगें लगेंट ओजरे हूँ लगें ले च्टरत दिए जेईए। 0.02 हाँ या ना मैं अब मैं जो बोल रहा हूं समझेगा आप मिस्टर एक्स इस इस थिंकिंग अब यह मैं इंग्लिश में लिखवा करूं मैं आपकी जगह होता है हिंदी में ही लिख लेता पूरा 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 एडी नॉट प्लेज़ दबेट लिख अब लुख लेत है विग्था विखवा लेता हि लेता विखवा लेता है 33 months, he would have received the same underline at 112.02 and not 105. 35, resulting in a loss of 7.02, हाँ या ना, अगर नहीं प्लेस किया होता, had he not placed the bet, तो लॉस होता, ठीक है ना, अब क्या किया है, प्लेस किया है किया है, नहीं किया है, but he has placed the bet, he had placed this bet and received and that's why theoretical gain of आपने यहां पे बेट कौन सी प्लेस किये, बुलिश और क्या प्राइस बढ़ भी गया है, हाँ बिल्कुल बढ़ गया है, तो बिना निकाले भी आपको पता होना चीए था कि वैल्लिव पॉजिटिव ही आएगी, gain हुआ होगा, भाई टाइम जीरो पे प्राइस क्या था, त चाओ रुपए का, और टाइम थ्री मंद्स पर प्राइस क्या है, एक सो आठ बाई बुलिश बैट मार रहे थे, बुलिश गई है, मार्केट तो आज के दिन के इसाप से क्या लगता है, बैट सही गई है, गलत गई है, सही जा रही है, बैट हाँ या ना, this theoretical gain, this theoretical gain is called value of the original forward contract, जो original contract डाला था, 105 का, उसकी value कितनी है, आज, अच्छा, दुबारा, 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 original contract जो डाला था, वो फायदे में, जो original contract डाला था, वो फायदे में, 105 का डाला था, आज के साब से 112 का होना चाहिए, तो साथ रुपए दो पैसे का फायदा आ रहे है, तो वो डाल के फायदा हुआ था, तो इसकी value क्या होनी चाहिए, positive या negative, positive, this theoretical gain is termed as the value of the contract, ठीक के न, अ पॉइंट नमबर एट लिखो, पॉइंट एट, compute, value of, the, original, forward, contract, निकालो, किती आएगी, 7.02, हाँ या ना, ना, यह साथ रुपए दो पैसे का फायदा किस दिन पे है, कि साथ रुपए दो पैसे का फायदा किस दिन पे होगा, 12th month पे, 105 रुपए का मिलेगा, जो आज के इसाब से 112 का मिलता, तो यह 7.02 का फायदा किस दिन पे होगा, यहाँ पे, आपको किस दिन पे चाहिए value, यहाँ पे, क्या करना पड़ेगा, ओ, कि देखना एक बार, कि देखना टाइम नाइन मन्स पे क्या हो रहा है, एक सेगंड रुकिए याद करना चाहते हैं, तो दो मिनट में भी फॉर्मूला देने वाला हूं, याद कर लिजेगा, बढ़िया हो जागा जीवें, न्यू एफ कितना है, औरिजनल एफ, वैल्यू, यह वैल्यू कब है, वैल्यू एट टी, जीरो, यह आफ्टर थ्री मन्स की साइकल देख रहा हूं ना, मैं, इसको इसको नौ महीने पीछे लाना पड़ेगा, इसको नौ महीने पीछे लाना पड़ेगा, तो वैल्यू कितनी होगी, कितनी होगी बताना, यह प्रेजेंट वैल्यू ओफ 7.02, यह कैसे निकाल होगे, प्रेजेंट वैल्यू ओफ 7.02, यह है पी, यह है ए, तो पी क्या होता है, ए इंटू, ए इस एक्वेटेड़ पी इंटू, वन प्लस आर होल्डु दी पावर टी, तो पी क्या होगा, पी इस एक्वेल टू, ए डिवाइड़ ब़ाइंट वै वन प्लस आर होल्लु दी पावर टी, या फिर A into 1 plus R hold to the power minus T 7.02 into 1.05 hold to the power 0.75 negative कितना आ रहे हैं निकालो ठीक है ना अब इस narrative को ठीक करना आके आओ resulting in a loss of 7.02 at maturity है ना maturity का मतलब क्या है वन इयर और इजनल टाइम लाइन नाइन मुंस निव टाइम लाइन यह theoretical gain of 7.02 कब होगा इxt ना अ त्यक्या है ना चीक के ना शारत्या शारत्या ओल कि घृड मांना है ना थर्यूरिकल Rosen प्रेजंट वैल्यू ओफ रुखो दो प्रेजंट वैल्यू ओफ दो थियॉरिटिकल गें इस तांड अज दे वैल्यू ओडिजिनल कॉंट्राक्ट अब आओ यहां पर देखो विथ मी तो फार अगर यह सारे कुछ स्टोरी समझ आई हो तो ग्रेट यह दूइंग सुपर नहीं समझ आई तो बहुत इजी तरीका सुनना एफ कंप्यूट करने आता है आपको यह 105 तो कंप्यूट करने आता ही था है न एक सो पांच कैसे कंप्यूट किये थे स इन्टी वन प्लस र होल्टो दी पावर टी एच ओल्ड वाला दी यह नो अब निव及 कैसे होगा इन्टी आला और इन्टी थीए चिए घिंके जी न्यू एड यह कौन सा वाला लिया था देखना एस जीरो एसे आट-टाइम-जीरो इंटी टी एट-टाइम-जीरोए सुझ टैम बालनस टैम लेफ्ट ऍपिर मेच इड़ टम तरी मथ तरी मूंस क्योंकि टॉरिटी वाई हमेचरती क्लिक Mega Man खेंव plante B टॉइल मॉंस करें गार्वाज कर यह लो नियू-m Lex आपको बहुत अच्छे से पता होना चाहिए न्यू एफ ओल्ड एफ माइनस प्रेजेंट वैल्यू खतम अंसर आजाएगा लेकिन लॉजिकली इफ यह नॉट एक्ट दा हाइएस लेवल कि यूचर वर्बाद देखना मैंने सिर्फ नोटेशन थोड़े से चेंज किये एक बार यह मार्क कर लीजिए मैंने या लिखा था एड्ट थ्री मंट्स वैल्यू एड्ट टी जीरो लेकिन वो सब्सक्राइब को तो मैंने से वैल्यू एड्ट त्री मंट्स कर दिया ओरिजनल कॉंट्रैक्ट इन फाक्ट वाट आम अबाउट तुदू इस मैं इन सब पर डेट ही डाल दे रहा हूं देखेगा डेट डाल रहा हूं मैं मेभी यूगन राइट इस डेट्स विथ मी एक ऐस्टर संबर 2 है ऐस सब्सक्राइब आक जैनवरी संवेर वुजाओ complete so this is 31st March 2020 this is 31st March 2000 sorry this is 31st December 2020 टीक है नो टोड़े मीनिंग एक 31st March 2020 एक एपरेल भी लिख सकता था मैं आप चलता मुझे एक एसम्न अग्येस्ट मार्च टीका पर्गोट्य एक एप लिख सकत्रींग एक आप गडिए्ट रिख स्ट्रीं एक त्टीस्ट मार्च टी मुझेंट आफ एक ट्टस्ट्बूट्ण भरच टीमांस मतलब बालू एक त्यर्ट्यू अटिस्ट हाट्ट्ड तो हजार बीस is 6.76 ठीक है जी विट मी सो फार सही है न आगे चले एक काम करते हैं साथ में एक टेबल फिल करते जाते हैं प्राइस वाल्यू यह फॉर्वड प्राइस लिख दीता है यह स्पॉट रेट यह टाइम जीरो यह टाइम थ्री मॉंद्स यह टाइम ट्वेल मॉंद्स स्पॉर्ट रेट क्या था यहां पर सो एक साल बाद हुआ एक सो आठ यहां फॉर्वड प्रैस क्या थी एक सो पांच यहां पर क्या या वन्वन्ट टू फॉआइंट वाल्यू क्या है जीरो यहां पर वैल्ली ऑए ठीक है अब मुझे बताना let's say spot price at time zero is 114 sorry spot price at time 12 months is 114 अब मुझे बताओ क्या होगा क्या करना क्या यह समझागे आगे मूग कर रहा हूं देखना at t is equal to 12 months मतलब मतर आठी तुर्ट इंच पूंपुट आप्ट पौंपुट परवड़ प्रड प्रष एंच प्रक्राइब कि वैल्यू कि बन जाएगा कि रूप एट मैच्यारिटी और मैच्यारिटी टीज इकोल ट्वेल मांस ना एक त्रेस बारा दोहजार भी ठीक है जी प्राइज निकालना वैल्यू निकालना खुद निकालना पड़ोसी गया तेल लेने एस इस इकोल टू एस इन्टू वन प्लस और होल्टी पावर्टी कि एस कितना है वन प्लस आर आर कितना है सेम टी किता है करेक्ट है वैल्यू क्या है हुँ है वन पॉट्ट नाइन एट कैसे निकाला कि कंप्यूट वैल्यू ओफ दो ओरिजिनल कॉंट्राक्ट यह ओबिस्ली बैट क्या थी इस पे बैट थी दाट एस वन विल बी मोर दन इक्वल टू एक्सो पाँच है ना और एक्चुल एस वन क्या हुए यह बैट वाला एस वन है है ना यह बैट इस वन बाइव मच बाइण रूपीज इसी को दूसरे तरीके से बोल रहा हूं आप सुनना लेट से मैं एफ प्लस पार्टी था एफ प्लस मतलब मैं इस था मैंने क्या एग्रिमेंट किया था कि मैं टाइम वन पर मैंक डीज वाट विल मैंक डीज डू इट विल इट विल पे एक सो पांच रुपे हाँ या ना एंड रिसीव पोटेटो फ्रॉम दर डेरिवेटिव डीलर और और फार्मर और मार्केट जो बोलना बोलो तो कि एक सो पांच रुपे दे दिए जा क्या रहा है आपके जेट से यह एक सो पांच क्या था एफ गलत प्राइस कहां से हो गया है यह एफ था है टाइम वन पे स्पॉर्ट एक सो पांच है प्रॉमिस क्या थी मेक डीज ने बोला मैं 105 दूंगा 105 क्या था मैं एफ दूंगा और पे एफ एर रिसीव वाट आइर रिसीव पोटेटोश ठीक है तो टाइम वन पे मेकडीज को क्या मिलने वाला है बताना at time one point of view of मेकडीज he is plus potato minus f हाँ या ना potato उस समय है कितने गा potato at time one है कितने गा 114 का या फिर मैं बोलू तो I will be plus s minus f हाँ या ना यह हुआ ना 114, 105 रुपए दूँगा और इसके बदले potatoes लूँगा potatoes जितने के होंगे वो चलेगा मेरे को potato अगर लेट से 70 रुपए के निकलते तो value would have been 35 negative yes no अगर यह 70 रुपए के निकलते तो value would have been 35 negative और क्या कुल मिलाके है क्या potatoes मिलेंगे that's why plus potatoes f देना पड़ेगा that's why minus f minus f is how much minus 105 plus s ये क्या होगा ये पता चलेगा उस दिन जाके उस दिन पहुंचे कितने का निकला 114 रुपए का 114 minus 105 this is plus 9 रुपीज हाँ या ना ठीक है देखिएगा एक समरी वीडियो रेकॉर्ड कर रहा हूं ध्यान से सुना टाइम जीरो टाइम स्मॉल्टी टाइम कैपिटल टी आपकी बुक्स क्या कहती है इन्हें ये देखिएगा कि इनिशियेशन मतलब कॉंट्राइट के स्टार्टिंग पर ठीक है ना कि ड्यूरिंग दा लाइफ और कि मैच्यारिटी ठीक है एस गिवन होगा हर केस में इसे बोलेंगे एस जीरो इसे बोलेंगे स्टी इसे बोलेंगे एस कैपिटल टी यह होगया स्पॉर्ट्रेट है ठीक है जी कॉंट्राक्ट पर एंटर किया फॉर्वर्ड प्राइस फॉर्वर्ड प्राइस क्या होता है अगर मैं मैं जिस भी दिन पर वाटेवर दे आइसे रहे एफ आई एंटर इंटु दे कॉंट्राक्ट एट डाट डिए वाट वोट बी दा थेओर्टिकल एफ देट आइट इस फॉर्वर्ड प्राइस करेक्ट यहां पर फॉर्वर्ड प्राइस क्या होगा एस जीरो इंटु वन प्लस आर आर एक टाइम जीरो पोल्टु दी पावर पोल्टु दी पावर कैपिटल टी हाँ या ना क्योंकि इतना ही टाइम बचाel ठीक है ना देखना अब जीरो इंट लाइफ टी तो कितना टाइम बचा एक टाइम बचाel इके पॉवर्ड प्राइस अच्छा रोको एक सेकेंट वैल्यू कर लेते हैं यहां पर वैल्यू क्या होगी ना लाइट जीरो रट लो जीरो कुछ कंप्यूट करने की कोई बुद्धी लगाने की ज़ूरत ही नहीं इन इस जीरो ठीक है ओके फावर्ड प्राइब टी एट टाइम स्मॉल टी यह क्या होगी एस एक टाइम स्मॉल टी इन्टु वन प्लस आर एट टाइम स्मॉल टी कि यहां क्या आएगा कैपिटल टी माइनस स्मॉल टी आपकी बुक्स में यह लिखे रहते हैं वर्ड यह जाहिल बेहुदे वर्ड यह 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 आपके बुक्स में फॉर्मॉला लिखे हुए कि मुझे नहीं अच्छे लगते हैं मेरे लिए हमेशा जो फॉर्वर्ड प्राइस निकालने का तरीका है वह बहुत सिंफल है मेरे लिए फॉर्वर्ड प्राइस निकालने का क्या तरीका है में को करेंट एस चाहिए एस मतलब होता भी स्पॉर्ट ही है तो उस दिन का स्पॉर्ट इंटु वन प्लस आर उस दिन का टी मतलब बैलेंस टाइम लेफ्ट पॉर कॉंट्राक्ट तो मैं ऐसे तीन तीन फॉर्मुला नहीं याद करता हूं मेरे लिए एक यह चीज ठीक है बस और यह भी मैं खुदी बैठके बनाई सकता हूं से समय कि आलू लिए जमा करा दिये ताता हूं ठीक है यार लाइफ बी बेटर इस थेंग ओन दीज लैंस इफ नॉट इफ नॉट रोट लान रोट लान प्रॉपर्ली रटना है तो अच्छे से रटना है ठीक है कम से कम एक्जाम तो पास हो अब यहां क्या एगा एस एट टाइम कैपिटल टी इंटु वन प्लस आर एट टा पूरा का बूरा क्या बन जाएगा यह पूरा का बूरा क्या बन जाएगा वन तो यह पूरा का बूरा क्या बन जाएगा एस टी ठीक है अब इस टाइम की वैल्यू वोलो क्या बनेगी एक सो चौदा एक सो पांच है ना एफ माइनस क्यों हो रहा है क्योंकि यह तो देना है यह वैल्यू किसकी है वैल्यू टू एफ प्लस पार्टी एफ देने वाली है और एस मिलने वाला है तो एस प्लस पे रहेगा एफ माइनस पे रहेगा विच मी सो फार हाँ या ना यह क्या होगा कि करवाया तो था यह न्यू एफ माइनस ओल्ड एफ का प्रेजेंट वैल्यू करेक्ट श्यूर यहीं करवाया था ना यही तो करवाया था वन वन टू पॉइंट जीरो टू माइनस बन जीरो फाइफ सेवन पॉइंट जीरो इसका प्रेज़ेंट वैल्यू शिक्स पॉइंट सेवन जो भी आया था अब एक बार दुबारा इंटर्प्रेटेशन वाइज देख लेते हैं यह ओल्ड एफ क्या थ एस एट कैपिट एस एट टाइम स्मॉल टी इंटू वन प्लस आर एट टाइम स्मॉल टी होल टु दी पावर टी माइनस टी हाय ना माइनस ओल्ड एफी लिख दे रहा हूं अभी के लिए इसका प्रेजंट वैल्यू प्रेजंट यह वाल्यू किस दिन पर आ रही है यह टाइम ट्वेल मंस पर आ रही है इसको पुल बैक करके कितने पर लाना पुड़ेगा तो कितने महीने पुल करना पड़ेगा नाइन मंस मतलब ट्वेल माइनस थ्री नौ महीने पुल करना पड़ेगा तो इसका प्रेजंट वैल्यू कैसे निकालू वन बाइवन प्लस आर होल्टु दी पावर टी माइनस टी अगी न यह अंदर एंटर कर गया दिसन दिस गेट्स कैंसल यह क्या बचा स्टी माइनस ओल्ड एफ डिवाइड बाए ए वन प्लस आर होल्टु दी पावर टी माइनस टी यह क्या बचा स्टी माइनस प्रेजंट वैल्यू ओफ और यह क्या है यह स्पॉट एड डाट डेट माइनस प्रेजंट वैल्यू ओप ओरिजिनल कॉंट्राक्ट टुडए तो इसके इसे कैसे निकाल सकते हैं महाँ इजी है इतना डरो मत अभी थोड़ी देर के बाद ना बिना फॉर्मुला देखे होगा डेरिवेटिव में खु देखना एक बार किया था यहां पर न्यू एफ माइनस ओल्ड एफ का पी यह फिर टीवी आफ न्यू एफ क्या होगा कि स्टीवेरी गुड माइनस प्रेजेंट वाली ओल्लन वर्ड अबस सिंपल अगर मैं आपको यही चीज है अगर मैं यही चीज आपको सिखाता 3 months पे value निकालनी है, ठीक है न, old f कितना है, 105 और s at time 3 months कितना है, s at time 3 months 108 है न, दोनों तरीकों से कर रहा हूँ, देखना, मैं कर रहा हूँ एक बार new f minus old f का pv, new f minus old f का pv, आप क्या करते हैं, new f कैसे निकालते हैं, 112, minus old f 105, इसका pv, pv of 7.02, this is 6.67, दूसरा तरीका, मैं आपको बोलता, अब देखना, लॉजिकली कर रहा हूँ, दूसरा वाला method भी, यह formula wise नहीं कर रहा हूँ, आज का spot कितने पे हैं, 108 पे, correct, आज का spot 108 पे है, मुझे बताना, maturity पे value क्या होती है, value at maturity, value at t, यह क्या होती है, st minus f, correct, यह old f था, st minus original f, अब, अगर मुझे चाहिए value at small t, तो यहाँ पे क्या आना चाहिए, minus, यह original f तो time 1 का है, कीच के लिए आता हूँ, तीन महीने पे, यह क्या होगा, original f, divided by one plus, आर, जो आज exist कर रहा है, कौन से time पे, at three months, hold to the power, कितना हैगा, nine months, very good, यह st कितना है, 108, minus original f, कितना था, 105, divided by one point zero five, hold to the power, कितना आता है, निकालो, निकालो एक बार फिर भी, इजी, तर, इजी, पीजी, इसे करेंगे आप, 105, अच्छा, आ गया, six point seven six, यहार है, ठीक, भाई, भाई, नहां बोलते हैं, उसको ना लाए, एक पैसा ले के दे के जाएगा, तू, क्लास के बाद, ठीक है, six point seven six, easy, any doubts, any friction, happy to answer that, एक बार फेजर ट्राक करा रहो, मोड्यूल 72, यह मैंने आपको कल का था, हो गई है, जिस पे डन लिखा था, यह दिखा रहो, explain how the value and the price of the forward contract are determined at initiation during the life and at expiration, सारी बात हो गई न, यही तीन करा है न भी तक के, नौबे स्टार्ट किया था, साड़े गारा हो गए, डाही गंटे लग गए, इसमें एक paragraph दिया हुए, यह, ठीक है, इसको read नहीं करते हैं, इसकी summary भी दियो यह last page पे एक बार उसको read करते हैं, देखना क्या बोल रहे है, और अधा value is zero at initiation, during the life, the value is, the value to the buyer is, spot price of the asset minus the present value of the forward contract price and the value to the seller is, present value of the forward contract price minus the spot price of the asset, इसे ने गदे हैं यह नहीं लिखे रहे हैं कि value to this is minus of that one, तो दूसरा formula एक और बार बार आगे लिखा है, at expiration, the value of the forward to the buyer is the spot price minus the forward contract price and value to seller is ultra, यह है आपकी बुक में लिखा हुआ, आ जाएगा समझ में आपको यह पड़ेगे, be honest, अब problem देखना क्या है, अब कहने गले सिर्फ theory है, है ना, क्योंकि इन्होंने लॉस में लिखा, explain how, अब मुझे यह नहीं समझ आता, मैं number के बिना दिखाऊं, तो क्या ही समझ आ रहा है, और formula ही रटने के लिए बोलना है, तो मैं क्यों ही नहीं है, इस class में हो, तो वैसी note से देता हूँ, रट लो, समझ थोड़ी ना आएगा कुछ आपको, अब डाउन साइड इस, यह सोन नालायक कि लेवल वन में यह दिया है, लेवल टू में इसका computation दिये, अब मुझे नहीं पता, लेवल वन में बिना नंबर देखे, किसकी आउकात है, इसको समझ नहीं की, I can't perceive that people can solve this, you understand this without using the numbers, तो आप से एक्जैम में क्या पूछा जाएगा, वो जो लास्ट में टेवल बनाया था ना समझी का, बस वो, लेकिन मुझे नहीं लगता, वो टेबल पर आप पहुँच सकते हो, without all those numbers, ठीक है, सिर्फ यह कराया है, मैंने पिछले डाइगन पर, as it is, whatever I taught in previous two and a half hour, this can, and I will, just put this video in the level 2 group, अद देख लो, हो गया, पुस्टन भी से में वहां फास्ट कराया था, उनको बोलेंगे स्लो करना है, आराम से देखना तो यह देख लें, यहां डीटेल में बताया हुए, बिकॉस देव डन इट अल्रेड़ी या, यह हर्ट सिमिलर थिंग्स वाइल देवर सिटिंग इन इस क्लास, तो यहां अल्मोस दो डाई गंटे में प्राइस वैल्यू, आर्बिट्राज और तीन कॉंसेप्ट और करा दिए, तो पांच कॉंसेप्ट कर लिए वहांगे, दाई गंटे में, आपके उसमें जो पोर्टेल में अप्लोडेड है, वो बहुत स्लो वाला है, हां जी, वो अल् यजिए पहले ही रेडियो वीडियो की वाव फास्ट कर लेते हैं, जस्ट इन केस यूँ आर उन तॉप आफ दाट तो इसे फास्ट वीव कर लेना क्या फरक पर दो दाए, तो यही टॉपिक है वहां पर वहां पर वहां पर कैल्कुलेट लिखा हुआ है, यहां पर यह वाला पॉट्शन दन है, नेक्स देखना, इंप्लाइट फॉवर्ड रेट आपका डन हो गया था, फिक इस इंकम में, ठीक है, करो एक बारी कॉश्चन सॉल, जेट टू इस टू परसेंट, जेट त्री इस त्री परसेंट, कंप्यूट एफ टू वन, कंप्यूट करो, क स्कॉएड वाइड़ बाइट वाइन पोइंट जिरो टू माइनस वन एना, जिसने फिक्स इंकम नहीं किया, नहीं समझ जाएगा, अभी लिए छोड़ दो, दुबारा कर रहा हूंवा, तुमने नहीं किया ना, अभी लिए छोड़ दो, कि 1.03 square divided by 1.0 sorry 1.03 cube divided by 1.02 square कि माइनस वान कितना रहे है कि प्रिसाइज नंबर बोलू ना कि कितना रहे है कि क्यों प्रिकेज़न कम नहीं किया जो ने तरो एक बार कितनों से बनता है यह बताओ कि 1.03 cube divided by 1.02 square minus 1 5.02 के आसपास आएगा वही आ रहा है ठीक है नेक्स कॉंसेट पे चल रहा हूं एफ आरे वीडियो ना रहा है भी है पावर्ड रेट एग्रिमेंट द्यान दी जगाओ पावर्ड रेट पता है आपको क्या होते हैं करेक्ट पावर्ड रेट एग्रिमेंट मतलब एक ऐसा डेरिवेटिव जिसमें अंडर लाइंग क्या है इंट्रस्ट रिट्स ठीक है एक एक कुश्चन करा है था आपको दिखे को कुश्चन दुबारा दिखा रहा हूं इस वाज दुश्चन मिस्टर एसके ने अपने बेटे को दो साल के बाद कॉलेज में बेजना था लाख रुपे की फीस है चालिस जार उसके पास आजेंगे बचे हुए उसको साथ हजार रुपे लोन के लिए लेने पड़ेंगे ठीक है ना साथ हजार मिलेंगे नहीं मिले बढ़ गया तो तुबारा मैं टाइम जीरो में बैठा हूं मुझे पता है एट सम अधर पॉइंट ऑफ टाइम मुझे लोन की जहुरत पड़ेगी माइफियर इस दाट इंट्रस रेट वोड गो आप या गो डाउन अप मैं टाइम जीरो पर बैठा हूं यह टाइम वन मन्त है यह टाइम फूर मन्स है ठीक है मैं टाइम जीरो पर बैठा हूं यह टाइम वन मन्त है यह टाइम 4 months है ठीक है I am supposed to take a 3 month loan at time 1 month today's time 0 मुझे पता है मुझे आज पैसे की जहुरत नहीं है मैं को पैसे की जहुरत पड़ेगी एक महीने बाद आज का interest rate है 5% आज का interest rate है 5% ठीक है मुझे लग रहा है आज 5% है एक महीने के बाद कहीं है 10% हो गया तो कहीं है 12% हो गया तो बहुत hypothetically बोल रहा हूँ 5-12 नहीं होता पता है मेरे विए समझाने के लिए बोल रहा हूँ आपको loan आज चाहिए या एक महीने बाद एक महीने बाद कितने महीने का loan चाहिए तीन महीने का आपको डर क्या लग रहा है कहीं 3 months 3 months floating rate increase हो गया तो एक महीने के बाद जो तीन महीने का applicable rate है कहीं वो increase हो गया तो मेरा outflow बढ़ जाएगा हाँ या ना पार्टी कौन है loan requirement इसका fear क्या है जो fear है वही बैट है इसकी bet क्या है interested would rise किसी क्या गेंज दूसरी पार्टी होती मुझे लगता है let's say in next one month I am supposed to get some inheritance या let's say I have just retired in next one month I will get my gratitude पीएफ का जो भी वेक वन शॉट पेमेंट आती है I am expecting to receive that in next one month कि वोट विल भी माई पीएफ के इंट्रस रेट गिर गया तो अच्छा में को अभी एक महीने में पैसे मिल जाएंगे और मुझे पता है कि मैं आज से तीन से चार महीने पांच महीने में को घर खरीदना है तो एक महीने पैसे मिलेंगे आजाए कौन सा इंट्रस रेट त्री मंथ इंट्रस रेट वन मंथ फ्रम नाओ त्री मंथ इंट्रस रेट वन मंथ फ्रम नाओ तो यहां पर क्या है पार्टी क्या है इन्वेस्टर इसको क्या डर है इंट्रस्ट रेट किरने का अ कर्रेक्ट विए अचर्व अंडरलाइंग क्या होगा दोनों के सेज में और यह अंडरलाइंग इंट्रस्ट एक हैज क्या होगा है नहीं है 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 इसमें अध प्लस इसमें म認 170 फ्क ब्रॉस कि एस प्लास औंपोटेटो क्या था यह बता थिया प्लास प्लास औंपोटेटोपोस इंटर्प्राटेशन जा थी इंटर्प्लाटेशन मत बताओ, interpretation बताओ, मतलब sorry, bet मत बताओ, position बताओ, promise बताओ क्या थी, अच्छा ये f plus किसकी bet होती थी, mcd's की, mcd's क्या बोलता था, I will receive potatoes and pay a fix price, pay a fix price, correct, sure, पका, अच्छा ये ऐसा क्यों बोलता था, मेकडी ऐसा इसलिए बोलता था, क्योंकि मेकडी का एक exposure है, क्या मेकडी मार्केट प्राइस देने वाला है, पोटैटो लेने वाला है, ठीक है न, अगर उसको hedge मिल जाएगा, if he gets this hedge, ठीक है न, तो अगर cash settlement हो रहा है, तो जितने से पोटैटो का भाव बढ़ गया होगा, उतने का इसको delta receive हो जाएगा, है न, उसको additional delta, जो gap है वो उसको मिल जाएगा बाहर से, सही बोल रहा हूँ न, भाई, मैंने बोला, मैंने बोला 25 रुपए का खरीद लूँगा मैं, original example, 25 रुपए का खरीद लूँगा, मान लो उस समय 35 के हो गया आलू, तो मेरी position क्या बनेगी, मैं 35 रुपए के आलू खरीद लूँगा, मुझे आलू मिल गए, and derivative dealer मुझे क्या देगा, 10 रुपए देगा, तो मुझे net net क्या price पढ़ गया, net price मुझे पढ़ गया, 25 रुपए का, correct, तो मुझे derivative dealer से increase का delta मिल जाता है, हाँ या न, sure, with me till this point, okay, अब मैं क्या बोलूँगा सुनना, अब में को loan लेना है, है न, यह Mr. SK, ठीक है, इसको interest rate कितना देना पड़ेगा, बढ़ा हुआ, FL देना पड़ेगा न, इसको, floating rate देना पड़ेगा, बढ़ा हुआ इंट्रस रेट देना पड़ेगा, है, चीक है, अब interpretation क्या है, एक बार को मैं बोल देता हूँ, जैसे bet, मदब इस person की bet, मान लो है, 5% से उपर, F plus at 5%, इसका, इसकी bet क्या बन रही है, कि interest rate 5% से उपर हो जाएगा, है न, इसने जैसे इस bet में enter किया, तो इसको क्या, इसको satisfaction क्या मिल रहा है, कि 5 से उपर जितना बढ़ेगा, उतना, उतना compensation, उतना delta मुझे receive हो जाएगा, derivative dealers है, with me till this point, sure, मान लो interest rate हो जाता है, 7%, मान लो interest rate हो जाता है, 7%, तो यह S के, यह bank, यह derivative dealer, मुझे बताओ, कैसा दिखेगा overall graph, यह हो जाता है, 3%, मुझे बताओ, overall graph कैसा दिखेगा, यह derivative dealer, यह exposure transaction है, यहाँ पे आएगा 7%, इसको कर लेते है, है, let's say, 4.5%, यह इसको कर लेते है, 4%, 7 and 4, yes, no, और यहाँ से मिलेगा क्या, यहाँ से टू और यहाँ पे, कि यहाँ पे देना पड़ेगा 1%, yes, no, तहीं कह रहूंना मैं, मेकडीज क्या बोल रहा था, मेकडीज बोल रहा था, रिसीव पोटैटो, यहाँ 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 प्राइस फिक्स कब कर रहे थे, अब जो लोन ले रहा है, लोन टेकर, यह क्या बोल रहा है, रिसीव, लोटिंग रेट, बाइ पेइंग, फिक्स रेट, इस फिक्स रेट, has been determined at time 0 ठीक है दुबारा देखना यह time 0 यह time 1 month यह time 4 months आ देखने का यो यह इंट्रaунд रिट परसेन यह परसेन यह इंट्रॉस्ट मेण मी 有 इंट्रीनटर्स रिट थोडओं सा चेंज कर रहा हूं लुट से ड़ीससी 502,000 डीससी यह क्या है यह सिक्स्टी डेज या फिर जेड सिक्स्टी डेज स्पॉट रेट फॉर्ट डेज यह फाइफ परसेंट यह सेवन परसेंट अगला कुशन पता ही आपको क्या रहा है आपके तरह कैलकुलेट करो कितना आएगा देखिएगा अभी तक क्या आपने जो कुश्चन की है जनरली उसमें क्या फरक था वह यह मंस में हो रहा है मंस डेज वॉटेवर डेज बोली जए ठीक है 240 डेज में अब देखना कॉंसेट क्या था यह दोनों रूट्स का चाहे मैं पाथ वन लूँ चाहे पाथ टू लूँ मेरी वैल्यू एड टाइम 240 डेज सेम रहनी चाहे है है ना यह पाथ वन यह पाथ टू ठीक है अगर मैं यहां पर सौर पर डालता हूं तो पाथ टू में 240 डेज के बाद क्या होगा मेरे पास 100 इंटू 1 प्लस 7 परसेंट इंटू 240 बाइ 360 यह नो और पाथ वन में क्या होगा 100 इंटू 1 प्लस 5 परसेंट इंटू 60 बाइ 360 इंटू 1 प्लस आर इंटू कि वन एक्टी बाइ 360 कि येस नूँ कि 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 ठीक है ना कि कैंसल कि यह आर कैसे आएगा वन प्लस आर कि वन प्लस आर इंटू कि वन एक्टी बाइ 360 इस इक्वल टू कि वन प्लस सेवन परसेंट इंटू टू टू फॉर्टी बाइ 360 डिवाइड़ बाइ वन प्लस फाइफ परसेंट इंटू 60 बाइ 360 यस नो कि ठिक यह ना इसको डिनॉमिनेटर में ले गया करेक्ट अब क्या करूंगा को माइनस वन इसके आगे क्या करूंगा बताणा अब इस नो कि आ जाएगा यह किया क्या देखना बिग फैक्टर डिवाइड़ बाइस्मॉल फैक्टर माइनस वन इन्टू थ्री सिक्स्टी बाइग अब यह टू फॉर्टी है यह सिक्स्टी है दोनों का गैब वन इटी ठीक है वहां पर क्या किया था मुल्टिपल यह का किया था यहां पर लेस्ट देन वन इयर का कैलकुलेशन दिखा रहा हूं यह आता है आपको करने अल्रेडी है ना एक्जाक्ली मैं वेट कर रहा था कि कोई यह लॉजिकल कुश्चन पूछे बहुत बढ़िया सुनना हम जो केस कर रहे हैं वह लिबर का केस है कि लिबर में कि दक कंवेंशन इस थर्टी ओवर थ्री सिक्स्टी एंड कि सिंपल इंट्रस्ट कि यह कंवेंशन है कि ठीक है जी कि आगे चले यह रेट निकालो कि यह रेट निकालो कि इतना और है मैं ट्रय बाओ सब्सार वाट इस रेट इस एकल टौत वाट फॉमला इस और लाएट न को लाएट वाट फॉमला है इस इस ओ हरे रेट बताओ भाई कहा रहे तुम लोग और यह यह आप जहां पर लिबर लिख रहे हो यह इसी को यहां जो फ्लोटिंग रेट लिखा हुआ है यह भी वही बात है एस एल इस इक्वल टू एम रार इस इक्वल टू लिबर सब सेम एक ही बात है ठीक है अब बताओ यह क्या है सेवन पॉइंट सिक्स परसेंट इसकी इसकी इंटर्प्रटेशन कि है इसकी इंटर्प्रटेशन कि एस प्लस पर्टी के लिए यह सेवन पॉइंट सिक्स का क्या मीनिंग है क्या मतलब क्या आप एफ प्लस हो तो आपकी जिंदगी में क्या परक्पड़ आप क्या बोलना चाह रहे है इसके बारे में यह सेवन पॉइंट सिक्स परसेंट के निकालने में तो फूरी कलाकारी थी नहीं यह तो सिर्फ क्या डिफरेंट चीज कराई यह मैंने अगर लेस देन वन इयर का गेम बने तो कैसे करेंगे वह दिखाया मैंने ठीक है ना कि यह थी एफ आरे की क्यक्लिशन इसे कहते है एफ रफ रस इस दिप्रस एफ एफ आरए प्राइस अभी अभी की दिडीने फ फिर पहले अअ यह थे त движ लेवल टू क्या होगशन यहार वाड एक प्रैजिंग है प्रैजिंस प्रेव्यत इनिशियेशन द्यूरिंग दालाइफ मैं पुरानी वीडियो देखो कि मैंने आप लोगों को भी यह करा है अब नहीं करा हूँगा कि आपके पूर्टल पर वीडियो अप्लोड़ यह यह क्या है एफ प्लस क्या बोल रहा है सुनना अगर यह प्राइस आलू कि आई रहती इव हैड दिस 7.6 बीन एफ प्लस इनकेस ऑफ़वर्ट कॉंट्राक्ट ऑफ पोटैटोस वाट इस मेगडी सेंग मेडी सेंग आई प्रॉमिस्टू रिचीव पोटैटोस एंड गिव 7.6 एट एट टीजीरो टीवन टीवन ठीक है न अब जो लोन जो पार्टी लोन ले रही है वो क्या बोल रही है आई यह बोल रहा है कि मैं फ्लोटेंग रिसीव करूंगा उस समय का जो रेट होगा मुझे वो दे देना उस समय का जो रेट होगा मुझे वो दे दे मैगडीज क्या बोल रहा था उस समय आलू दे देना मुझे यही बोल रहा था न वहां पर अंडर लाइंग क्या थे पोटैटोस वो बोल रहा था उस समय का स्पॉट का पोटैटोस दे दे देना अब अंडर लाइंग क्या इंट तो यह सेवन पॉइंट सिक्स परसेंट पे करेगा कि पेफिक्स रिसीव फ्लोटिंग हाँ या ना दुबारा यह पूरा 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 कुश्चन करा रहा हूं ध्यान से देखिए इस परसन को डर क्या है कौन सा इंट्रस्ट रेट बढ़ जाएगा ए बी यह सी सी बढ़ जाएगा यही डरने इसको हूं दफियर इस दाटी संदिंग ए ताइम जीरो यह वोड रिक्वार ए थ्रीम यह रिक्वार आटी देलों विच माइट इंक्रीज आप्टर शिक्टी दिल्स पूनों इन एक्स्टी देस लेट से देर इस अरशिया यूक्रेयन अन्यूक्लियर अटाक वान वन फार नेबर्स को नोस एक्वानोमी गोज इंसलम वाट विल्ट गोवर्मेंट दू वांट तो रिवाइव इट क्या करेंगे नोट चापो और बांड दो इसका इंपक्ट कि इंफलेशन इसका इंपक्ट इंफलेशन इसन इंफलेशन बहुत तक के इंफलेशन रह जाएंट क्या इंपक्त है यह पैसे बढ़ गए लोगों के हाथ में अब अब इसको गंट्रोल में घरना है अब इंट्रेस्ट बढ़ाओ यही तो खेलती रहती है क्यों में फॉर वन रिजन और दी अधर इन नेक्स्ट तू मन्स इफ यॉर फियर इस डाट रेट्स में इंक्रीज वाट वुड वॉंट कि मैं आज इंट्रेट के साफ से फाइव और सेवन के साफ से फॉर प्राइज कितना आया सेवन पॉट परसेंट का आप क्या करोग आप ऊलोगा मैं शेवन पॉट शॉस्ट दूंगा कि यूएन तरेंट्रेंट आख़्ेंट ऑन अ कॉन्टरेट वा सेवन पॉंट शुक्स परसेंट सग यह 1 ii uf प्लस अन्टर गे इन्टोय कॉन्टर्क अ टू रिसीव लोन एक सेवन पॉइंट सिक्स परसेंट पॉर पीरियर्ड है क्या था यह सिक्स्टी डेस्टु टू फॉर्टी डेस हाँ या ना क्या कर रहा था स्क्राइब टू रिसीव पोटैटो श्रूमीर सेवन पॉटैटो लूं पॉटैटो उस्क्राइब लोन इंट्स परकॉट्राइबinding शेवन सिक्स्ट इस सोरी को अगर आप मेटी इसको देखते थे तो अगर वो फिजिकल सेट्लमेंट करता था तो क्या होता था पोटेटो मिल जाते थे सेवंग पॉइंट सेट सेट परसेंट मेग डीज के लिए एफ निकाला वुटा तो क्या होता ए यूओद आज सब्सक्राइब आपके लिए इस में थे इग्रीड तू रिसीव पोटेटोस पे 7.6 यह जो यह कब होता रिसीव पोटेटोस पे 7.6 तो फिसिकल डिलिवरी में इस केस में भी फिसिकल डिलिवरी तो क्या होगा अब लोन मिल जाएगा 7.6 परसेंट से इंट्रस्ट देना पड़ेगा अगर फिसिकल डिलिवरी ना हो क्या सेट्लमेंट तो क्या होगा में इस के केस में बताओ मार्केट दूंगा बाहर मैं में मार्केट में मार्केट प्राइस दूंगा और डेल्टा रिसीव कर लूँगा यह क्या करेगा यह क्या करेगा यह मार्केट में मार्केट का भाव देगा और डेल्टा रिसीव कर लेगा डेल्टा कैसे रिसीव करेगा ऐसे मान लेगा और प्लस प्रमान लिगा कि आना उस्में का प्र रिट प्र एक महीने के बाद का स्पॉट्र एक संद्धरेट उस फ्लोक्रन एंद कम फ्लेट मैं सब्सक्रेदब में तो हमेशा है जलेक क्या थी बताना प्लस एस माइनस एफ कि येस नो एफ ए प्लस की पोजिशन क्या होगी माइनस एफ एक्स प्लस एफल हाँ या ना चौर अभी तो आ गया समझ में एक घर में जब बैठ के हम करेंगे ना बुट्टा बन्जाना दिमाग का कि क्या हुआ यह आफ अलू तक के गेंट सिंपल रहती है क्योंकि यू आरे बल्ट थो सेग्रिगेट आलू ऐस अ प्रोड़क्त एंड रुपे अज़ाओ यहां एंट्रस्ट्रेट यह रुपे अप्रोड़क्त क्या है रुपे आप बोलते हैं ये दोनों तो एक ही है तो सब मिक्सी हो गया बी and pull the game forward you are fine कि दुबारा बोल रहा हूं फिजिकल सेटल्मेंट में क्या हो रहा था फिजिकल सेटल्मेंट में मेंग डीज क्या कर रहा था मेंग डीज वास पेइंग दा फिक्स रेट वाज रिसीविंग पोटैटो ठीक है और कैश डिलिवरी में क्या कर रहा था मेंग डीज वास पेइंग मार्केट प्राइस रिसीविंग पोटैटो इसकी चिंता नहीं है आपको अब इसके साथ-साथ क्या हो रहा था वह देखना यह तो गया एक्स्पोजर परना वैप को तो है से मतलब है ना ऑज में आपको मिल रहा था ये डेल्टा कैसे मिल रहा था एस माइनस पाप तो वैल्य ये में फर एमें क्या होगा लोन मिल जाएगा एफ एक्स देना एफ एक्स किता है सेवन पॉइंट सिक्स परसेंट पर एनम हां कि न अब क्या होगा यह एसके बैठें बीच में यह जितना उस समय फ्लोटिंग रेट चल रहा होगा उतना उतना दे है और उसके बदले में लोन ले लेंगे और इन्हें क्या मिलने वाला है कि प्लस एफ एल माइनस एफ एक्स अब सुनना यह प्लस एफ एल माइनस एफ एक्स को ऐसे लिख सकता हूं प्लस एफ एल माइनस एफ एक्स अब मुझे दूसरा साइड बताना कि एसके साहब के लिए लोटिंग रेट आ गया फ्लोटिंग रेट चला गया फ्लोटिंग का एक्स्पोजर ही खतम एक बात यहां पर देखो मैक डीज के लिए यह प्लस एस माइनस एफ था ना तो एस आ गया एफ चला गया यह नोट और यह एस होगा कितना मार्केट प्राइज उस समय का तो यह दोनों के लिए नेट नेट पॉजिशन क्या बन रही थी उसको पोटेटोज मिल जा रहे थे और उसके जेव से प्रेसाइज एफ ही जा रहा था इतनी बार करके देखा 25 रुपई निकलता था ना यहां भी क्या हो रहा है सेम ही तो कहानी है लोन मिल रहा है फिक्स रेट पर मिल रहा है खतम आपने फ्लोटिंग रेट को फिक्स में कनवर्ट कर दिया यूजिंग एफ और या ना सब सेम कुछ फरक निए अवरी गॉड़्डाम ब्लडी थिंग इस एक्जाक्टली सेम इफ यूंडरस्टांड में इस एंड पोटैटों यू एप्सलिट्ली बॉस्ट्ट ऑपर इपोई दिफरेंस निए वाच दिस वीडियो अगें इफ यू आर लिटल शेकी अब इफेक्टिव रेट क्या पड़ेगा आपको यह बंदा चाहे मार्केट रेट कुछ भी हो जाए मानलो मार्केट रेट 14 परसेंट हो जाता तो क्या होता इसे 14 बाहर देने पड़ते और यहां पर इसे हैज में मिलता कितना क फूटीन पॉइंटश्एक्स होजाता मानलो मार्केट करें तो फूटीन पॉइंट सिग्स बाहर देता और है जग में इससे 7 मिल जाता और इसने यहां पर 14.6 दिया होता और इसे लोन मिल जाता एकट के क्या हो जाता है सेवन पॉइंट सिक्स जोन मिल रहा है सेवन पॉइंट सिक्सपική तो चाहए कुछ भी कुछ भी हो कि अगर कोई तो न खरलoss धश्वा इफेक्टि रेड्डै इस सेवन पॉइंट सिक्ट डैट इस दी एफ रए प्राइस करेक्ट शूर एक छोटा सा प्रॉब्लम है क्या यह तो है जर के केस की काहनी है ना अभी स्पेक्यूलेटर तो साइट में बैठा है अब मेरे भाष्णा में बोलो मैंने एफ प्लस मारा मैंने एफ प्लस मारा सेवन पॉइंट सिक्स पे कि एफ आरे खतम मतलब जब पीरियड खतम हुआ टोटल उस टाइम पे रेट है नाइन पॉइंट सिक्स मुझे क्या मिलेगा दो टका कितने पे जितने अमाउंट होगा जितने की बैट मारी होगी मैं वूलूगा दो करोड पे दो परसेंट लेकिन दो परसेंट तो साल का है तो दो करोड का दो परसेंट इन टू यह कितने पीरियड का था वन एट्टिट डे इसमिमी सौफर मारा भेट जीता कितने से दो परसेंट लेकिन अपर कि दो करोड़ गाया एक तो लेकिन रोको करोड़ दो परसेंट तो चांबिया नुद्ट की आ कि तो दो करोड़ के दो परसेंट का वन एक्टी थ्री सिक्स्टी हां या ना लड़ी इजी मक्षन अगर समझ आए तो और यह ऐसे बेवकूप समान बुक में जो लिख रहे हैं तो इस वाहाँ कि शेओर कि सबकुछ सेंट एफरे प्राइस क्या है एक्षण एफरे प्राइस कि मार्केट में हमेशा सेवन पॉइंट नहीं होगी तो आर्बिट्राज सबकुछ सेंट कि कुछ टर्मिनलाजीज हैं आपके एक्जाइम में बहुत काम आती है एक अलग से वीडियो क्रियेट कर रहा हूं वो देखिए अभी जो कॉंसेट किया था वो देख रहे हैं यह जीरो मन्स यह वन मन्स यह फोर मन्स कि मुझे बताना मुझे डर क्या है मैं टाइम जीरो पर खड़ा हूं मुझे डर क्या है कौन सा रेट बढ़ जाएगा यह वाला करेक्ट हां एक एफ आरे का इनीशियेशन कब होगा एक एफ आरे का एकस्पायरी कब होगा कि एक स्पाहिरी कब होगा है कि एक स्पाहिरी बी या सी अच्छा आंसर को छोड़ो कुश्चन समझ आ गया कि आप मैगडी जो कि एड टाइम जीरो ये टाइम वन ये वाट इस यूर वरी वाट इस यूर फियर वाट इस यूर इन वाट टाइम एड टाइम वन एक साल बाद कहीं आलू का भाव जादा हुआ तो इसको हैज करने आए यहां पर फियर के एक महीने बाद अगर इंट्रस्ट रेट बढ़ गया तो वह थ्री मंस इंट्रस्ट रेट है मांग गया मैं लेकिन कौन कितने टाइम बाद एक महीने बाद तो यह क्या है दिस इस एफ आर ए स्टार्ट एंड डिस इस एफ आर ए एक्सपाइरी आपके एक्जैम में यह कुश्चन पूश कहता है यह पता है करें हां करें फिर नंबर दूंगा सब्सक्राइब मुझे नहीं आता तु इतना कर ले बास मुझे भी नहीं आता यह अधार का स्टार्ट एए फरे की एक्सपाइरी यह क्या है लोगे अधिव टेपाजिट मेच्वरिटी इस तीक है अधिक समरी क्रीट कर रहा हूं है यह पॉंट नमबर वन नूटेशन पता होने चाहिए यह फडियरह बिशल्ट है यह सरी यह इसको क्या लिखा था मैंने 0 Yeta 60 इशने ता च Gitya formal है अगि इससे आपने क्या निकाला था इससे आपने निकाल लिया था यह 550 woven ऑना इसकी इंटर्प्रिटेशन क्या थी कि एफ प्लस कि क्या इंटर्प्रेटेशन थी कि बैट क्या थी थ्री मॉंस एफ एल एट टी इस एक्वल टू वन मन्थ इस मोर देन एक्वल टू सेवन पॉइंट सिक्स परसेंट हां या ना और प्रॉमिस क्या कर रहा था यह करते हैं कि अग्वलों कि एक्ष और सिफ्रेट और सिवन पॉइंट इस परसेंट है क्या अफ्र आरे प्राइस नैन्टी ना इन परसेंट यह अभी आपकी स्क्रीं पर जितना लिखा है एक्जैम में इतना ही कुछा जाएगा तो यह रट लो यह फार रे एक्सपाइरी एज रिपोजट मेचारिटी यह दो रेट दे रखे हो तो यह 7.6 परसेंट यह निकालना इस वारे प्राइस यह आना चाहिए उसके बाद इसकी इंटर्प्रेटेशन बस इतना आना चाहिए आपको मेरे ख्याल से इससे बियूंड नहीं पूछे का एक्जाइम में कि वैल्यू ओफ एफ रए वैल्यू ओफ इस एफ एफ ए ऑन डिजिट कैसे निकालेंगे zum zero निकालना नहीं है value at initiation of a forward contract is nil निकालना ही नहीं है इसकी प्राइस कैसे निकालेंगे प्राइस तो निकाल लिए आपने इसकी वाल्यू कैसे से निकालों को निकालनी नहीं है वो 0 यह आने वाली है ठीक है ना कि ठीक है कि अ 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 कि एफ प्लस की इंटर्प्रटेशन है ठीक है न कि एफ प्लस की इंटर्प्रटेशन है मैं आप हो कैश डिलिवरी फिजिकल डिलिवरी वह सब नहीं लिखा रहा हूं वह आपको चीछ समझ आ गई है कि अगर किसी का एक्सपोजर है और वह लेता है तो उसको नेट नेट 7.6 परसेंट का एक्टिव रेट पड़ेग वह सिर्फ और इसमें ईसा बेट एंटर कर रहा है तो उसको एस माइनस एफ कर्षीव होगा अगर वह अगर फॉर्ट्व दियन्त परट्व करें यह बात समझ आथी वह लिखते हिए अपने इसाथ से नहीं पूछेगा एक्जाइम में आगे चलता हूं कि अच्छा एक बार मैं वैसे ही मन मैं से लॉजिकल थिंकिंग के बेसिस पे कुश्चन आया अगर आज से दस दिन बाद आफ्टर टेन डेज एड़ टी इस इक्वाल टू टेन डेज कि मैं आपको न्यू एफ रे प्राइस निकालने के लिए बोलू तो कर लोगे हां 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 यह टाइम जीरो पर था आज से दस दिन बात मैं आपको बोलू न्यू एफ रे प्राइस निकालो यह था जीरो यह था सिक्स्टी यह था टू फॉर्टी नियू एफ रे प्राइस मतला यह कितने दिन बच जाएंगे 50 और यह कितने दिन बच जाएंगे 230 क्या आप यह वाला रेट निकाल लोगे तुछ हो जाना चीए कोई दिक नहीं एवन फ्लस बिक फैक्टर डिवाइड बाइट बाइव न प्लस स्मॉल फैक्टर माइनस वन इंटू थरी शिक्स्टी डिवाइड बाइड और गाप कितना होगा गाप तो सेम रहने वाला आवनेट्टी डेस बस पहले बिक फैक्टर और स्मॉल फैक्टर कौन सा लिया था 240 और 60 अब क्या करेंगे 240 और 60 अब क्या करेंगे 230 और 50 निउ रेट आजाएगा दोनों के निउ रेट बेगा दोनों के निउ डेज देगा 360 by 180 यह 180 विल रमेन सेम्स नो अगें एग्जाक्ली लाइक फॉरवड है या नहीं एग्जाक्ली लाइक फॉरवड हो गया ना वन प्लस एस वन फ्लस बिक फैक्टर डिवाइड बाइड नया वाला स्मॉल फैक्टर नया वाला और तो सेम रहने वाला यह और टाइम पास लेगर मैं देद हूं यहां पर मैं बोलता हूं यहां पर लेट से फिफ्टी डेस का जो रेट है यह है से यह से एट पर संट और टू ठीदेज जो रेट हे जेलपरसंटुटी जय अर्फटी जयों बालेट आजएक वन प्लस ट्वए Eight पर संट इंटू 50 उअ कि माइनस वन हिंटू कि ट्री सिक्स्टी डिवाइड बाइग गैप कितना है वन एट्टी है ठीक है न यह था पॉइंट नंबर वन एफ आर एप प्राइज एट टी जीरो एट टी जीरो मैंने देखा प्राइज और वैल्यू एट टी इस इक्वल टू टी मैंने देख लिया प्राइज मैं इसका वैल्यू नहीं करवारा मुझे लगता है एल टू में करेंगे तो बहतर है यहां पर पूछे गई लिए ठीक है यह एट टी इस इक्वल टू टी क्या है तेन डेज अब थर्ड एट मैच्यारिटी मैच्यारिटी कब होगी ती इस इक्वल टू वाट शिक्स्टी डेज या टू फॉर्टी डेज है एँ शर्त क्या लगाई थी यह टाइम जीरो पर थे यह टाइम सिक्स्टी डेज यह टाइम टू फॉर्टी डेज शर्त क्या लगाई यह कि इस समय इस समय अट इस पॉइंट ऑफ ताइम थ्री मॉन्स फ्लोटिंग रेट विल भी नॉर्थ ऑफ सेवन पॉइंट सिक्स हां या ना मान लो केस्वन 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 कि सौरी वन एट्टी डे स्पॉट इस इक्वल टू कि एट पॉइंट फाइफ परसेंट कि पुश्चन समझा गया क्या कर रहा हूं है कि साथ दिन के बाद बैट क्या लगी दी सेवन पॉइंट सिक्स का रेट होगा कि साथ दिन के बाद रेट सेवर एट पॉइंट 5 परसेंट दो चीजए कर रहूंगा क्या पॉर्वड प्राइस कि एट पॉर्वड प्राइस कि कि ती होगी एट पॉंट पाइव एरी गुड क्यों मैं चारीटी पे स्पार्ट और फॉर्वर्वड से होता है वही से पड़ के आए थे आलू ने बता है है हां यह ना कि विट मी शूर कि यह सिर्व हाँ बोल रहे हो निकल कुछ नहीं रहें दर थे देखना है समरी टेबल बना रहे हैं कराने कि एट इनिशिएशन थे यह मुझे बताओ वाइल्यू है एट इनिशिएशन यह आता है मढ़ेरे की बार फारोट्लाइश कैसे निकलता है मुझे बताना है थोवर्ण प्राइश्च यह कैसे निकलता 편 उन प्लस तरेक्ट बिक फैक्टर जिस दिन का होगा उस दिन से स्मॉल फैक्टर जिस दिन का होगा उस दिन से लेंगे 360 गाप तो हर बार सेम ही रहने वाला है अब इसमें यह और यह दोनों के दोनों उद्धे कवर हो गए है ना यह यह नो तो दीज तूर अल्सो डण हां या ना शौर विट मी देखना मैचारीटी पर क्या है मैचारीटी पर एफ इस एक्वल टू एस तो फॉवरड रेट इस इक्वल तो यह क्या होगा जो भी स्पॉट रेट है हाँ यह ना यह करने की ज़़ूरत ही नहीं है न यह भी डन श्यूर यह वाला पॉर्ट्शन कि खुशी मनाओ कि यह सबसे अच्छा लगा मुझे यह सब में क्यों नहीं लिख रहा तू सब लेवल टू तू उसे डिगरी ले जा मुझसे पैसे दे डिगरी ले खतम यह लास्ट वाला बोलना इस माइनस एफ जीरो ना लाएक जीरो यहां पर था किसने का जीरो इसने का यह बहुत अब देखना यहां क्या हो रहा है इस केस में क्या हुआ है तुमने कॉंट्राक्ट कितने का किया है कि बस्टेश्थ गया एक सैबैन पॉइंट भॉंट वैटक्व लेकिन यह तो में ऑच यह लिखते है दिया टाउमस में टुम्हें टुम्हेंटतर रुपीज के टांस में त्यूंट जीए अडियार क्यों निपिए बंदा के रहें है यह तो मैं ट्रेड कर रहा हूं तो मुझे जीतने क्लिए यह मेरी फूपाइल को अपंग्रेड कर देंगे मैं खूश होंगा गया नहीं ना उसने बोला येस यूवांट मैंने कहां वो इजद इजद मिली यह पैसे की बात पर बोलेगा ना बता तुन्हें बैट लगाई कितने की थी चीक है ना तो दो बैट अमाउंट इसकाल्ड नोशनल प्रिंसिपल लेट से नोशनल प्रिंसिपल वाज वन मिलियन ये तो पर रहेनम मैं मेरी बैट कितने टाइम की थी ये उल्युक्त 10itte ये इनल तो मुझे क्या मिलेगा 0.90% इंटु वन मिलियन इंटु एटिवाई 360 अलभ यान अरूल इंटमें ऑ dov य स्मिल इप्स पॉइंट मूएं गैं विट मी तिल दिस पॉइंट ध्यान दीजेगा खतम नहीं यह कहानी और नीड यॉर अंडिवाइड़ एटेंशन एक पॉइंट पॉइंट फाइव आने वाद है एक बार वैल्यू देख रहे हैं यह है टाइम जीरो यह है टाइम सिक्स्टी यह है टाइम टू फॉट्टी है ठीक है हम यहां पहुंच गए एफ वाज सेवन पॉइंट सिक्स एस इस एट पॉइंट फाइफ है तरेक्ट मैं बैट का पर्स्पेक्टीव एक बार को छोड़ देता हूं प्रॉमेस वाला पर्स्पेक्टीव लेता हूं मैंने मुझे मदब मुझे क्या कमिटमेंट है मुझे लोन मिलेगा किस रेट पर 7.6 और अगर मैं यहां पर सिर्फ और सिर्फ है जो आला पर्स्पेक्टिव लूँ तो मैं ऐसा बोल रहा हूँ मैं F प्लस हूँ F प्लस विल पे फिक्स और रिसीव फ्लोटिंग येस नो तभी तो माइनस F प्लस S आ रहा है या फिर S माइनस F आ रहा है यही पता था ना आपको तो यह ना यह एस को क्या कर रहा हूं F L लिख दे रहा हूं इसको FX लिख दे रहा हूं bracket मैं मैं लिख देता हूं कि एस माइनस एफ हाँ या ना शॉर पक्का यहां था कोई फिरिक्षिन नहीं करेक्ट कि मैंने 7.6 की बैट लगाई थी मुझे 8.5 मिलने थे 7.6 से उपर की बैट लगाई थी 8.5 हो गया तो इसका जो डेल्टा है वो मेरी कमाई यह चौर मुझे बात बोलना आव अर्ण दिस अमाउंट फॉर पीरियद अफ दिस गरेक्ट मैंने बोला रिसीव फ्लोटिंग पेशिक्स एना रिसीव फ्लोटिंग का क्या मतलब है रिसीव फ्लोटिंग ऐसा हो गया ना कि मैंने वन मिलियन डॉलर इन्वेस्ट कि हैं फॉर वन सब्सक्राइब और पेशिक्स कैसा हो गया मैंने वन मिलियन डॉलर बॉरो किये फॉर मैं बोल रहा हूं इस पीरियड के लिए ही तो हो रही है ना सारी कैलकुलेशन अब देखना यह है एफ एक्स यह है एफ एल मुझे फ्लोटिंग मिलने वाला है कितने कितना फ्लोटिंग मिलेगा इन टू गए 185 परसेंट इन टू 180 बाइट टू आथा इस नो और पे कितना पड़ेगा माइनस वन मिलियन इन टू सेवन पॉंट इक परसेंट इन टू 180 बाइट रिचीश्टी मुझे पह कितना करना पड़ेगा निकालना एक बार तो हममच्छ विल आ पे आप अरी कितना आ रहा है यह बताओ यह मुझे बताओ एक इतना रहा है मुझे बताओ बी कितना रहें माइनस थर्टी एट थाउजन बी किता आ रहे है कि पॉट्टी पक्का हाँ होगा ना एट पॉइंट फाइब करेक्ट फॉट्टी टू फाइवंड़ी आ रहा होगा सब्सक्राइब भगवान ऐसे एकदम देवदाद जैसे मूँ बनाया सारे नालाइकों ने यह देखना यह पॉइंट नाइन परसेंट है कि नहीं है है ना कितने क्लिए वन मिलियन और वन एट्टी वाइट्री सिक्स्टी कितना आता है साड़े-चार अजार आ रहा होगा इतना क्या टेंशन ले यहीं तो किया है दूसरे तरीके से विन का कॉंटम इन पर्सेंटेश टर्मस दिन विन कॉंटम इन रुपी टर्मस इस उसको एनॉलाइज कर दिया तो यह सारा तो 45 तो है क्यों टेंशन में आगे इतनी है सार अब तो हम हैं जन्वे कि विट्वी सो फार इस आस्क राइट विए एक फोटा से टाइप हो था मेरे एंड पे यह 360 मैंने गलती से 240 लिग दिया था ठीक है जस्ट करेक्ट इस ठीक है कुल मिला के यह यार यह समझ आ गया ना सेवन पॉइंट सिक्स की बैट थी एट पॉइंट फाइव का भाव हो गया तो एक प्लस वाला जीद गया कितने से पॉइंट नाइन परसेंट से शर्त कि लगाई थी एक मिलियंग की और कि लगाई थी एक प्लस पार्टी क्या बोल रही होगी मैं तुझे 30,000 देता हूं त से 42 पार्ट तो लूंगा तो नेक नेक में चार चारहजार 500 पर मिलेंगे हाँ या ना अब क्रिटिकल बात वैल्यू ऑफ दिस कॉंट्राक्ट एट मैच्यारिटी इस 4500 पॉल्स फॉल्स एट डिपॉजिट मैच्यारिटी इस 4500 आप से कुश्चन क्या पूछता है एफ आरे की मैच्यारिटी तो यहां है ना एफ आरे की मैच्यारिटी पेस की वैल्यू क्या होगी परेजेंट वैल्यू ऑफ 4500 यह क्या है एगा 4500 डिवाइड़ बाइड बाइवन प्लस आर इंटू पीछे लाना है 180 बाइट्री सिक्स्टी कि इंटू 180 वाइट्री सिक्स्टी क्यों किया क्या था सिंपल इंट्रस्ट और थर्टी वर थरी सिक्स्टी का तो इसलिए ऐसा करना पड़ा वन प्लस आर ओल्टू दी पावर टी नहीं करेंगे अब कोश्चन यह यह आर क्या होगा सेवन पॉइंट सेक्स्ट यह एट पॉइंट फ़िए इस कमरेटार था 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 अंसर छोड़ो जिसको कुश्चन नहीं समझाया वो नो लिखना चैट बॉक्स में मैं कर रहा हूं यह 45 रुपए तो डिपॉजट में चॉरिटी के टाइन के हो गए ना लेकिन आप तो कम निकालते हो फॉवर्ड यह दिस इस दिस जीरो दिस स्मॉल टी दिस इस यह तो यहीं हो गई इसके आगे तो जाने का मुद्द ही नहीं आया कभी तो 4500 वाल्यू एट डिपॉजट मैचॉरिटी यू और रिक्वाइट तो कंप्यूट दे वैल्यू एट एफ रे मैचॉरिटी तो यूल डू दो प्रेजंट वैल्यू नो प्रेजंट वैल्यू पर करेंट रिट क्या है यह सब इसको कहते हैं कॉंसेट्स पूरे के पूरे के पूरे cfm there is no exception to this the present value decisions are the present value exercise is always done at current interest rates period कोई फराग नहीं है इसमें कि 4500 divided by one plus eight point five percent into 180 by 360 कितना रहा है बताओ मेरे को कि डिसकाउंटिंग विटेमरार सही लिखा था जिसने भी आंसर लिखा था कितना रहा है यह बताओ फटाफट अंधर आ रहा है फोर थ्री वन सेक्स पॉइंट फाइफ फॉर ठीक है आपके एक्जैम में पूस्चन ऐसे दिया होगा जैसे मैं लिख रहा हूँ मैं बहुत बार यह पूरा पूरा वैल्यू निकालने का कुश्चन एट में चारिटी की आइकन सॉल दिस पट मैं को सॉल करने से पहले आंसर पता होता है देखना क्या किया होगा आपके एक्जैम में वह लेगा वैल्यू और फॉवर्ट कॉंट्राक्ट एट मेच्यारिटी कंप्यूट करो ठीक है वो बोल देता है एफ एरे प्राइस है सेवन पॉइंट सिक्स और फ्लोटिंग रेट एट टी सिक्स्टी इस एट पॉइंट पॉइंट फाइफ ठीक है जी वो बोल रहा है कि वैल्यू ओफ एफ आर ए माइनस निकालो ठीक है यह दो चीज़ें दी उसने फिर बोला नोशनल प्रिंसिपल इस वन मिलियन और पीरियर्ड कि इस कि पनेट्टी डेस कि है ना कि ऑप्शन्स दे रहा है वा आपको एंटर पीशन पॉर्टी फट्टी फाइव पंडरेड माइनस कि पॉर्टी वन सिक्स मान लों चार ऑप्शन दे रहा अब देखना मैं क्या करूंग एग्जाइम में कि यह यह फर माइनस है कि इसने बैठके आमारी बिलिश बिलिश भी लिश बेरिश इसने बोला रेट होगा सेवन पॉइंट सिक्स से कम क्रेट किता हो गया है एट पॉइंट फाइव जीता की हारा हां हां हार गया क्या आंसर नहीं हो सकता करने की जबूरती नहीं सरी है क्यों क्यों क्योंकि पैटाले सो तो तब आरा होगा अधर्वाइस तो माइनस करने पर पूरा एकदम राउंड ऑफ वाला आंसर आता है ना जैसी खीचूंगा तो उससे थोड़ा सा कम हो जाएगा आंसर इस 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 तो मैं यह टिक मार देता हू उसके बाद कम्प्यूट भी करता हूं अब मैं इसने कहीं और ही कुछ हिला रखता और मैं को पागल बना दे बट अगर मैं आखरी के एक देड़ मिनिट में हूँ अच्छे कुशन बागी है कुशन बड़ा टिक मार आगे कुछ करना ही नहीं कॉनसी मेचुर्रीटी है हमेशा edge- हमेशा फरे मेचुरीटे टक तो जाई नहीं सकते शर्त का तो लेना देनाWhy यहींत वह एक पर ही शर्त लगी दो महीं अबoupe लेट की शर्त लगी थी तो ढोलई न हुआ न दो महिने बाद दो महिने बाद दिखाऊंगा दो महिने बाद तुम बोला था ना 7.6 पैसे निकात तुम बोलोगे लेकिन पैसे तो उसके उस टाइम पे होने चाहिए न दफाटी विल टेल मी दाट येस आई ओव यू 4500 बट आई ओ यू दिस 4500 एड़ टाइम एट टू फॉर्टी एथ डे बट वियर सिटिंग एट शिटिए तो लोगा ठीक है पैसा दे मेरा तू मेरे को या तो पैतालिस सो तब देगा और नहीं तो पैतालिस सो का प्रेजेंट वैल्यू आज ही दे नकी शर्त तो दुहार चुक कि 병 theoret है या नहीं ऑश्य नहीं कि यह एक बर्यूस प्लस पार्टीव रेजीव 4500 एक टाइम 240 यह गैरंटी धेश मैं कोई माख ही यह मिलने ही मिलने है यह सर्टेंट पैसे है या नहीं है this is 100% certain is there any risk in it no there is no risk so this should be discounted at what rate this money is risk free so it should be discounted at risk free rate risk free rate is spot rate spot rate is 8.5 तर दो इजी डिफिकल्ट तर वेरी इजी ठीक है जी आपके एक्जैम में कुश्चन क्या पूछेगा 99 परसेंट चांस बतारों में वो बोलेगा वैल्यू निकालो एड्ट एफारे मेच्यॉरिटी एक ये कुश्चन पूछ सकता है दूसरा वैल्यू एट टाइम जीरो पूछ सकता ह यहां पर दिखा रहा है जो मेरे इसाब से आप से कुश्चन पूछे जा सकते हैं मुझे यह कुश्चन पूछने का चांस दिखता है यह पूछने का चांस दिखता और यह पूछने का चांस दिखता है बीच में पूछेगा एंड मैं स्पॉट्रेट पूछे को चांस नही है इन फाक्ट मुझे लगता है यह भी लॉजिकली नहीं पूछेगा वह देडोंट लाइक गुगली सौट आफ कुस्टिन जिसमें बंदा ट्रंप हो जाए उनको वैसे कुशन नहीं पसंद तो वैल्यू एट इनिशेशन पूछेंगे मुझे उमीद नहीं यहां पर या तो प्राइस निकॉलेंगे या तो मैचौटे से और इमें बोलना रहे गया था बोल दे रहा हूं सुनना अपको फिजिकल डिलिवरी और कैसे लिमिंट दोनों समझाया मैंने लेकिन इसमें होगा हमेशा कैसट सेट्लमेंट किया हूं विक भीकोग कोटक के पास जवाब ऊसको तो आज से 3 महीने बाद दो साल का लॢठ देना आफा उ सद्रूसाल का फीर सब्सक्राइब ने एसमें पाल रहा है तुम झाल हुए Сब्सकी ka जी सब्सक्राइब बैंक विल टेल यू यहां पर क्या होगा मार्केट का एक लेग रहेगा एक्स्पोजर का दूसरा लेग रहेगा है इसी लिए प्लस एस माइनस एफ या प्लस एफल माइनस एफेक्स समझाना ज़रूरी आपको कर्रेक्ट कि दूसरी चीज एक तो हमने बोला इसा क्याश सेटल्ड इंस्ट्रूमेंट दूसरी चीज में एक लिए बोला जाता है इस एडवांज्ड सेट्ट एडवांज्ड सेटल्ड सुनना यह 45 और पर कब मिलने चाहिए विनिंग पार्टी को डिपॉजिट मेचॉरिटी पर कब मिल ठीक है उसकी लेंदारी टू फॉट्टी एट डे पर मिल रही है लेकिन वह रुके क्यों एडवांज में सेटल कर देना भले पूरा माउंट ना दे उसका प्रेजेंट वाल्यू देज़ें ठीक है जी लिख सकते हैं पहला कैश सेटल्ड दूसरा एडवांज सेट एडवां इस वीडियो आपको इसके जस्के टूपर एक मीडियक मिल जाएगा गो सॉल्ड एक 30 मिनुट्स वीपर एं देन कम तो विव दिस वीडियो पर दो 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 फॉस वर सिटिंग लाइट सी क्या आंसर से रहेंगे आयो देखने इस विशन वन इस एसके एंटिस एंटिस एंटि 2sma.000.000.000 inheritance in six months शे लो यंव भॉदिम इंट इंट-पर वनियरश एंट जाक्यास के अगरें जी मेर आंटिए गौट्छटार माव नियु का प्ला इसका एफbolड WWE What is the most reasonable position that she would take long a short six months of a one year 360 118 1 truth she is receiving a million dollars she has to invent this not if she has to invest in that this here is interest rate would go down so that's why she wants to lock in interest rate would go down बिए अब बुलिश विए अब इस विए अब इस फारे शॉट का होगा अपना तो यह तो शॉट एपारे इसमें नहीं कि अब कितने टाइम में पैसा मिलने वाला है इस सिक्स मुंस में तो एक स्पारी कितनी लेंगे इस एहां पर होगा शॉट यहां पर होगा 6 मुंस और कितने साल के लिए इंवस्ट करना है एक साल के लिए तो कौन सा अमरार लेंगे 360 ने तो तो दी आंसर एस शॉट एश्वाट आगे चलते हैं कि या बाद आगे चलते हैं कुछ इन टू इट सेज सर्टाज कॉप एंटर इंट इंटू ए शॉर्ट पोजिशन इन फॉर्वर्ट कॉंट्राइट बेरेश बुलेश है कि इसे इसे कितनों से नहीं बना सबसेवन गया नहीं बना क्यों कि सर्टाज कॉप एंटर इंटू इंटू इन फॉर्वर्ट कोट्राइट बुलिष बेरेश बंदी कर रहा है इसकी बैट है डाउनसाइड बेट स्वाट प्रैसे सौ में कॉंट्रैक्ट इस फोर इसिक्स मन्स रिस्क फ्री इंट्रस्टेट इस फॉर पॉंट ली यूश्या काम नहीं गया कि वर्ट शुट बी दो एक्षरसाइस प्राइज ऑफ दी कॉंट्राइक उसिंग रिस्क नूट्रल प्राइजिंग प्रिंसिपल एस्यूम डाइट देर नो बेनिफिट्स एंड कॉस्ट एस्टोशेटेड विट फोल्डिंग दी कॉंट्राइक सिक्समांस का फ यह आते हैं एक्षाइम में कुश्ट देख क्या अंसर होगा बुलिज भी इस तिखाग पर वानी है कि क्या ही करना है आपको दो एफ निकालना है इसे कुश्चन पढ़ने में लग रहे हैं दस सेकंड फंद्रा सेकंड तो हो नहीं सकता एक सो चार जादा होगा क्योंकि साल पर होता तो एक सो दो यह आंसर चे महीने में आलमोस आफ है कंप्यूट कर मतब इस्ट यू नीड तो पिक यॉर पैन फॉर दिस यह कि दियांसर इस बी कि नेक्स्ट सर्ताज कोब एंटेड इंट्व शॉर्ट पोजिशन इन फोड़ कॉंट्राक्ट इस पॉर सिक्स मॉंट्स कि आरे फिस फोर पॉर पॉंट जिरो फाइब वही उपर वाला केस हो गया एक सो दो कि एक्सराइस प्राइज इस वन जीरो टू अच्छा ठीक है एफ वन जीरो टू है बोल रहा है सब कुछ निकाल के दिदिया अत्षराफत अगला कुशन पढ़ लेके तो पिछले वाले को आथा आंसर बता हो जाता है हमने वहीं किया था 3 months after initiation the stock price is x02 value plus अरी होगी minus अरी होगी क्या से था वैल्यू प्लू प्लस ये माइनस 0 तो वाली जीरो आएगी एक बार कुश्यन पढ़ लेते हैं पुला वाट इस वाल्यू आट दिस पॉइंट थर्ड मन्त पे पूछ रहा है वाल्यू क्या होगी वाल्यू पूछ रहा है वो प्राइस पूछ से नहीं रहा है कि सुनना है सुनो अगें देखना निकालना नहीं पड़ेगा मुझे तो आंसर वैसे ही क्लिक हो गया आई तेंक लॉजिकली सोचोंगे तो आपको भी आई जाना चाहिए था कि यह टाइम जीरो है यह टाइम यहां पे है सो यहां पर होना चीए था 102 102 kब होना चीए था इस इस में फरी मंट पर ही 102 हो गया अगर ? बूलिच बैट होती तो क्या वेटушка थी छे महिने में 102 थी महिने में 102 हो गया तो भारी POSITIVE आना चीए था यह शौट में अंसर नेगेटिव में आना चाहिए करना ही कुछ नहीं है फॉर्मुले की ऐसी कि तैसी निकाला जा सकता है निकालना चाहते हो करो वैल्यू तो पॉजिटिव इडिव तू एस माइनस प्रेजेंट वैल्यू ओफ एक सो दो 102 माइनस present value of f कितना है present value of f भी 102 है यह s है यह f प्रेजेंट वैल्य आफ 102 क्या होगा 102 divided by बाइब वन पॉइंट जीरो पॉर जीरो फाइब फोल्ट तुदी पावर सिक्स बाइट वैट यहीं होगा ना सही कर रहा हूं ना कि समझा रहे है कि नहीं आ रहा है यह थरी मन्स पर वैलिव निकाल रहे हूँ म ведь यहां पर क्या होगा सिय माइनस प्रेज़ेंट वैल गए चैश चितना है एक सो कितना था एक सो young तो प्रेजन वान प्लस पॉर पोईंट breaks पर्सेंट डिवाइड बाइज द्युरो पॉइंट पार्टी टो प्लस पार्टी वैल्यू टूमाइनस पाटी क्या होगा माइनस ओवाल्यू टूप्लस पार्टी यहस्ट नू सभी कह रहा हूं ना मैं तो दिस शुर्ट शुट बी नेगेटिव इसंट इट है ना तो करना ही क्यों है कैलकुलेट एक ही तो आंसर है नेगेटिव में लॉंग पार्टी बोल रहा था भाव उपर जाएगा लेकिन ऊपर चाला गया तो नेगेटिव होगा आंसर तो सिर्फ आप्शन नहीं है ना थी का एक यस नो थी एक करेक्ट आगे मूब करते हैं नेक्स्ट वन से सर्थाज कॉप एंटर इंटर इंट्व शॉट पोजिशन इंट्व और कॉंट्रैक्ट प्राइस ऑफ दी अंडरलाइंग इस हंड्रेट सारह जारा सेम कुश्चन है एक्सपिरेशन की बात कर दिया एक्सपिरेशन एट्टी है बैट क्या थी एक सो दो से नीचे जाएग कि यह चार कोश्चन इत्ती देर में होने चीज़ें तीन मिनट और क्या इस स्यादा क्या टाइम दे लोगे कि दस मिनट पर तो मैंने डिस्केस कर दोंगों की बहुत रहुत ना समझा रहा हूं है नेक्स देखना इसके आगे कोश्चन तो सी बुक से हैं इसे किया हुआ तो इडेंटिफाइब कर लिया हुआ देखना वाइट ताइगर फंट फैनेशियल इस ब्रोकर डीलर एंड वेस्ट मैनेजमेंट फोर्म ब्रोकर डीलर का मतलब पता है आप लोग इस ब्रोकर डीलर रोकर के इंटरमीटियर जो भी जो मैटा है दलाल ठीक है ना खरीजने और बेचने आले को जोड़ रहा है डीलर के वह सौधा मैचे और कराने के लिए दूसरी पार्टी बन रहा है मतलब मार्केट में सिर्व खरीदार है तो मैं बेचता हूं सिर्फ बीकवाल है तो मैं खरीदा हूं तो वूसरी दीलर डीलर डीलर इस दावश्च अवन हूं वीकम्स गाॉंटर पाटी खूज थो ब्रोकर विकम्स थे कि गोटर मैंच दा फॉलाइंग देफिनेशन विद देर कर्रिस्पोंडिंग फॉर्वड प्राइसिंग और वालुएशन कंपोनेंट अगें देखना यह कुश्चन कैसे होता है यह कुश्चन मुझे एक्जाम पस्पेक्टिव से तगड़े रगते है क्यों कि कुश्चन एक पूछ रहा है यह मार्क्स एक देखा लेकिन कुश्चन तीन सौल करा रहा है तीनों आने चाहिए न आपको तब जागे ठीक तीसे बनेंगी ना बताना बोल रहा है यह किसकी डेफिनेशन है यह बताओ इक्वल तो दिफरेंस बिट्विन दी करेंट्स पॉर्ट्रेट एड वन इस बी ऐसा कैसे करेक्ट है फिल्कुल करेक्ट है बिट्वीन इंसेप्शन एंड मैचॉरिटी की बात कर रहा है वन इस इंडीड बी ओके नेक्स बूर रहा है फ्यूचर वाल्यू अब दी अंडरलाइंग स्पोट प्राइज प्यूचर वाल्यू अव धी अंडरलाइंग स्पोट प्राइज कंपाउंड एट था इस प्री रेट इन कोपरेटिंग प्रेजंट वाल्यू अफ दी कोस्ट अब बेनेफिट अब दी एसे टोनर्शुरी एक यह मैं हां कि क्या आंसर में कि क्यों तूब आंसर सिए क्यों अब ऐसा है आपने वैल्यू और प्राइस विदा टू वेरी डिफरेंट दिंग्स बट् और कॉंट्रैक्ट और प्राइज ऑफ फावड कॉंट्रैक्टर तो वेरी डिफरेंट यह क्या बोल रहा है फ्यूचर वैल्यू ऑफ दी अंडरलाइंग स्पॉट प्राइस तो यही तो है अगर आज आलू 100 के हैं तो एक साल गाद 120 के होंगे यही फॉवड प्राइज है य इस दिन आप कॉंसेप्शली बहुत ज्यादा तकड़े होंगे तो यूविल आइडेंट चीएफल चूट यहां फसा रहा था आप लोगों वैल्यू वर्ड पे आप क्यों नहीं फसे आपने उतनी इज्जद ही निदिये उसको आपने मतलब ही नहीं इस बात से हमें दिखी इंसाइड डी एक्जाम हॉल आप ऐसे नहीं ने चूंडेंगे पेपर में आपने पहले चाहिए नहीं देखेंगा ऊंड़ेशी नहीं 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 पड़ा होगा हापने पता नहीं पड़ा होगा अगी नेक्स्ट अंडर नो आर्बित्राज कंडिशन चैने सर पढ़के और गिवन अंडर्लाइंग स्कॉट प्राइस सो एड्जस्टेट बाइद कोस्टेंड बेरिफिट आर एंड आर एंड फॉवर्ड प्राइस शुडबी इक्वल तो जी रही बात वैल्यू एट इसेप्शन यही तो रटा है हमने अभी तक यही तो पता है हमें कि यह 0 होगा और यहीं बोल रहा है विल्कुल मुझे लोग कहरें मुझसे बन गया था और फस्ट बन गया था तो पता था टू तो सी होगा अब कुछ नहीं बचा है एक्जैम में बता क्या कि होगी कि तीन नहीं आई है कोई एक कोई दो हड़ जाएगा वह पर बात बोलेगा नीचे आई कर फंड क्लाइं करेंटली ओंस पांस परेंटली ओंस 5000 नौन डिविदेंट पेंग शेर्स ऑफ लिए अटा स्पॉर्ट प्राइड ऑफ 173 पर शेर पांच जार शेर से इसने क्या किया अज़ा खरीद रखें ठीक है होल्डिंग है उसकी रेक्लाइन एंटर्स इंटो अफॉर्वर्ट कमिट्मेंट तो सेल हाफ आप अव दीज है अट प्राइड ऑफ वन सेवंटीव पॉइंट पाइड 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 प दिया हुआ है तो राजस क्या किया तुने इसमें सेटें तर आपने उससे क्यों पूचा आएड इस इंट्यूशन्स चेहरे दें कहीं लगता है ना कि नहीं अभी बंदा अंदर कॉंट्रेंट सांट कर रहा है तब ही पखड़ता हूं मैं बट ऐसा वह नहीं है ठीक है इसने क्या किया लॉंगे शॉट है अब मैं एक बार पूरा पूरा कुश्चन दुबारा बोलता हूं इसके पास और डी को शेयर्स हैं उसको डर लग रहा है कि इसका भाव गिरना जैंग नहीं लोग क्या लग रहा है उसे लग रहा है मुझे खाना खाना है यह यह एंटर इंटर इंट्व और पॉरड कॉंट्राइक तो चैहल हा यह इन सिक्समेंट इस प्राइच तुट पूर डर लग रहा है वह उसकी मर्जी वह उसके शेयर से और से हैं इस दुमाइब 175.5 which of the following event is most likely to result in the greatest gain in contract MTM value from the clients perspective increase in RF deucerate decline in stock price इसरा is steady rise in stock price of view ABC B C. Adams have not stated anything about English. इस एक्स्पेन हीन क्या वह हुआ है? A B C. Okay. People are saying B. Let's analyze it. Mujha e बात बताना, He has shares already. Let's say he has 100 shares. यह यह ज़स्ट देन एफ माइनस इंटुटी आया ना इस दन एफ माइनस इंटुटी तो जो फिफ्टी पर कुछ नहीं किया उसको भूल जाते बचे फुफ्टी की बात करते हैं बचे फुफ्टी की जो सेलिंग प्राइज होगी इफेट्टिव वह क्या होगी इस वाइफ् वन सेवेंटीव पॉइंट फाइव इट इस विल बीडिए एफेक्टिव सेलिंग प्राइज नो विल ही है और विल है एनी लॉस्ट पुश्टन समझा गया इस गें तो स्पेक्यूलेटर गोता था था ना यह तो है रहा है यह जार है कि स्पेक्यूलेटर है इसको गेन लॉस्ट होगा गया विल ही गेट एनी गेन और लॉस्ट ऑफ दिस ओवराल ट्रांजेक्शन तो गेन पूछी कैसे रहे है तो मैं कुश्टन समझागे मैं क्या बूल पूल तो जस्ट गिब मीश्ट एवरीवन ओवर है इस गाया सब्सक्राइट एस नो इस एफेक्टिव प्राइज ट्वेंटीफाइगंगा पूल यह पूछी कैसे राएं गेन और लॉस्ट उपक्षिन समझा गया, इक देकृश्ट इस घ्जार, इस किरिस एफटिट प्रशूंग का चलए में अधिर कि अप्रश। एल इस एफ घ्यान के अठकिश एल्टिक अपिए प्रशूश। he is asking for it because he is saying that which of this in which which of the following events is most likely to result in greatest gain in the forward contract mtm value meaning this question is saying that effective price will be 175.58 that's okay but in which case hedge will show you the maximum plus tell us that so practically he is asking the question of a speculator even though he is giving the case of a hedger ignorance is bliss यहां आ रहाए ठीक कहीं नगहीं ठुकेगी गाड़ी यह सोचना होता है in questions में when I read this question this is what I deciphered कौन सा फाइदा कौन सा MTM में वापस question पढ़ा तो आगे लिखा था कि MTM in forward contract का hedge का value oh oh okay he's saying in which of these cases will he get the greatest gain he has an f- पॉजिशन एफ माइन अगें कब आएगा एगा फिर्ट सेट पास अग है और प्रीले है निट अट रही और देशन को एग एगा बनारे अंसर ठीका रही इंग प्रेंग इस ट्रॉक अब लॉक प्लॉक अग्ड तो ड्यूजर व्लॉक अग्ड अगल कि लग बहुत अच्छा चल रहा होगा बार बार में टेस्ट करूँ को हो जाएगा हुँ है नेक्स्ट अ क्लाइट एंटरें फिर लोंग 6 मंथ में एम एक सेट अबलीक यूसदी एफ एक्स पोवर्ड कॉंट्राइक जो जो तो इस रितना कोश्चन देख के बताऊ को इफ समवन एस एंटर इंटर इन तो इस समवन एंटर इंटर इन तो इस कॉंट्राइब लॉंग 6-month MXN USD forward contract the contract is true तो इस वो मद वाट इस दूट्रेक्ट सेंग शिक्स मॉन्स बाद क्या खरीद होगे क्या बेचोगे लिए जी खरीद होगे बेचोगे इंटो लॉंग शिक्स मॉन्स एम एक सेंड एक सब्सक्राइब इतने को देखके बताओ यूएस्टी बेस है तो यूएस्टी लॉंग जाएंगे बस इतना पता होना चाहिए इस इस वाट गुड़ कॉंसेट्स मीड आगे वह बोड़ रहे है तो इस अग्रेमेंट तो सेल एम 19.8 248 वाट इस MXN 19.8 248 इस इकल तो यूज दिवन अगें यूज की सेवा हमारे तरफ यूद रहे तरफ यूँ डिली इन देस पर देख्स मुंथ MXN forward the six month MXN risk-free rate is 4.25% 6 month USD rate is 0.5% इंट्रस्टेट डिफ्रेंशियल किता है 3.75 पक्का जिससे पूछू हम वही आंसर देगा लास्ट राजस इन six months USD विल पॉल बाइ 3.75% यह राइस बाइ 3.75% बढ़ेगा पक्का क्यों अ क्योंकि उसका इंट्रस्ट रेट कम है तो वह बढ़ेगा 3.75% पर राइनम से यह six months तो 3.75 साल का है यह मोटा मोटा 1.87 कुछ बढ़ेगा श्यार यूदों नीट कैल्कुलेटर स्टू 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 इस तर्म्स आपको पता होना चाहिए आपको मोटा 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 यह नंबर आएगा उस पर बहुत ज्यादा वेरियेशन होती देन अलाम बेल और यह स्कूरू स्कूरू आगे देखते हैं वाइट टाइगर फंड्स मार्केट स्ट्राटेजिस प्रेडिक्ट्स देड़ा मेक्सिकन सेंट्रल बैंक को टी मेक्सिको यह सब टाइम पार्स कर रहे हैं आप एक्जाम में जाओ पिच्चर यह दिखाना शुरू कर देता है देखरें देखरें देखरे यू आर थेंकिंग बहुत मैं कहां है यह क्या चल क्या रहे है क्या बैंक को टी मैक्सिको क्यों इस वाज़ाइड बट देव बंबार्ड इंफरमिशन तूर्स यू तीन मिनट दिये नहीं आपको उच्छे मिनट का डेटा देंगे ले सब कुछ दिया तू निकाल इस से क्य अधिन एक्षाम में क्या रहता है वो उसका इसुद्ध यू थे एक्षांग दीट अपॉन ते इस्ट वन्हां पूर्ण पूह थे निवे तो इसका स्ट्राइज बोल रहा है कि आधी चेंट्र बैंक इंट्रस्ट एट गटाए बेए डेविक तो धिकर शॉट यू एस या मेक्सिको मेक्सिको एंडायस मेक्सिको इन्तर्स रिए वर्ड विल बीदैंपक्त या बता था कैंग थो एश पॉट्रेट है ये 19.8 4 एट टू-पूर एय शॉर यदए रही दौ सब्सक्राइब निकालना होता तो नुमेरेटर में क्या आता 1.0370425 या 1.05 क्या आता एट तो फॉर एट निकालना होता तो यह एम एक सेन है यह डॉलर है एम एक सेन का रेट के यह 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 ना ऑविसली उपर में 6 x 12 यह होगा ना सभी कर रहा हूं ना सब कुछ ठीक है अब अगर वह इंट्रस्ट रेट गिर जाए तो उसका इंपैक्ट क्या होगा यह पूछ रहा है विच आव दी फॉलवाइंग स्टेट्मेंट बेस्ट डिस्क्राइब्स हाउद अग्सिश्ट फॉलवर कॉंट्राइट यह फ़ॉर्व कंट्राइक रोंत हो चुक आइज वे इसकी वैल्यू पर क्या फरकाएगा ना ऑड़ ब्यूर अग्जश्टीं फॉवर्ट कॉंट्राइक्ट विल बी इंपैक्टेटीम्द इसकी वैल्यू पर चुज्ड और अधर अधर फिंस बीइं पावाई लिखा हुआ है बताना दा लोवार इंट्रस्ट्रेट इपरेंशियल इंट्रस्रेट इंट्रस्रेट इपरेंशल तो लोग रही तो ठीक लग रही है दे लोवर इंट्रस्ट्रेट दिफरेंटियर विल कॉस दो में एमेशन फॉर्वर्ड कॉन्ट्राक्ट फॉर्वर्ड रेट तो बी अज़स्टेड दावन वर्ड तो ठीक लग रहा है नहीं यह ठीक लग रहा है यह लाइन मुझे ठीक लग रही है लाइन में तो फ्रॉब्लम ने दिख रही है तो लोग रिट्रस्ट्रेट दिफरेंटियर विल कॉस MXN USD कॉंट्राक्ट तो बीड़श्टेड दावन वर्ड्स मुझेज बढके फॉर्वड रेट नीचा दाईर दाउन अनुट्राक्ट वल्ट रर्ट रिजोंत पांड्राक्ट व्लाग लोग वो वह गौंट्राक्ट चेंज नियों सकते है सब्सक्राइब क्यों क्योंकि यह 4.25 के बदले 3.75 हो गया होगा येस नो परेक्ट कि दख्लाइंट पार्ट भी दख्लाइंट विल रियलाइज एं एंट्यम गेन होई नहीं सकता है क्यों क्यों क्योंकि उसने लॉंग पोजेशन बनाई टीन लॉंग पोजेशन थी नहीं यह देख इसने बनाई लॉंग पोजेशन इसने बनाई लॉंग पोजेशन न्यू एफ घट रहा है तो यह गेंद तो होई नहीं सकता तो यह तो सरासर मतलब मैं आगे पढ़ूंगा इनिक उस्ट्शन को कि ठीक है कि कि लॉस्त द से ललोगर इंट्रस्ट रिफरेंशल इंट्रस्ट रिफरेंशल दो किरर्ण विल कॉस्ट तक्लाइन है तो रियलाइज एन एंटीम लॉस यह ठीक बोल रहा है ऑन दी एमेक्सन यूस्डी एमेक्सन यूस्डी था फॉर्वर्ड कॉंट्राइट यह इसमें कुछ प्रॉब्लम नहीं देख रही इस इस राइट इस इस राइट सेवन सी यहां पर क्या था कॉंट्राक्ट रेट कम आएगा आपको यह बताओनों चीब तेको इसीलिए सेवन का यह नहीं होगा करने के लिए आपको बता оч सैवन सी है क्लाइंट सीटिंग एडवाइस ऑन फिक्स इंकम पूर्फोलियो अब्जर्ब प्राइस एंड वाइटी एंड वाइटी एंड वन यह एंड टू यह एन्वाइल कूपन गोवर्मेंट बेंचमार्ग बॉर्ण्स करेंटली अवेलेबल इन दे मार्केट क्या बुल रहे है घंब्र हो कॉन सीट यह और फिस्ट सब कुछ बताओं आप एसी लिए वाला पूश्ते हूं कॉन सा रेटेग तकूल टर रहे इसोटा कि पेड़ दूबारा प्राइज एंड वाइटी मोफ वन यर एंड टू यर अन्वल गूपन गवर्मेंट बॉंच्मार्क बॉंड करेंट्ली अवेलिबन इन पर्ट्रेट रहे टाइट रहे चलो ठीके नो वरीज अपने को कोई फोरग निवाटा आरवन और राटू दिया विच आप फॉल्लाइं इंड स्टेटमेंट बेस्ट टिस्क्राइब रहे घो थो और टू खवरण जबॉल रहे निवाट रहे झाल रहे वी अंड वन य निक एल्च स्टेंड थे लिए एंड वो लूर रहे य। कैश्फ फ्लोः मिए इन्तर्मेडियर डू तो इन्वाल भी निकर रहें इंतर्मेडियर टैश्ट नहीं आस थे टू-यर रेट इन्वाल्स इंटर्मीडियर डीडेट कैश्फ फ्लोट देवाइट दस्क्वेयर ृट ऑफ सब्सक्राइब कि कैसे करेंगे यह यह आर्टू दिया है यह आर वन दिया है यह रेट निकालना है कैसे निकालेंगे हैं जी सर बताओ आप बताना कैसे हुआ पूरा आर विर्पला कारहित है थैल बसक्राइब कि आंगे इस पापन को अब्स कि आए थिए गारेंगे तीकाल कि विल्सक्राइब को जी गळेंगे से एपिंदेट्ड इस भावर ही थाक्ति सेंगे न को अधिके और गारेंगे दो कि गविए वावल कि अन्य देखते हैं पर्स तो नहीं है सेकंड ने सिंस्ट फ़र्स यह रितॉन अर कंपाउंड़ इन दे लिन 1 plus r1 multiplied by 1 plus the break-even reinvestment rate equal to this and solve for the break-even reinvestment rate यह इभी ठीक लग रहा है मुझे तौनिया इसमें क्या कलती है कि सिंस फिर्स्ट यह रिटर्न्स आर कम पाउंड़ेट इन देश्ट इन तो के आर वन हो गया नहीं है इसेट वन प्लस आर वन मुल्टिप्लाइड बाइवन प्लस ब्रेक इवन रेट एक वल तो वन प्लस आर्टू होल स्कूर या सब सही है और वार दो ब्रेक इवन रीइंवेस्ट में रिट इस वह रहा था ना वूज़े तो बी में भी अभी तक कोई गलती न लग रहे है since first-year's returns are compounded in the second year correct set one plus r one multiplied by one plus breakeven the investment rate equal to one plus r two square and so I think this is good I think this is good third it's kind of like what that says the break even reinvestment rate involves the zero coupon cashflow first substitute the one year r one into it into the two year bond price equation to solve for the two-year spot rate or z2 and then set and then set 1 plus r1 into 1 plus break-even reinvestment rate is equal to 1 plus z2 square and solve for the break-even reinvestment rate I think I know the answers why not b b C में क्या प्राब्लम है और C में क्या ठीक है ये बताओ मुझे प्राइस प्राइस अड़ाइस अब ये अब ये अन्यों कूपन गवर्मेंट बेंचमार्ग बॉंस क्यान यह एननोल कूपन देरे हैं किया यह सपोर्ट हो सकते नहीं हो सकते लगोट दे रहे हैं कूपन देने वाले अगर इव देंड बॉपन टेंट क्या इकनल कूपन कैन चुल इंड बे इस पोटरेट बाइब कुद Spaßchy नोच वाएपी इस नО्द औरफ सेट cd तो यहां ऑर बार तो यह घजब कंपैसिजों करते हैं किसके बेसे इस से कहा निकालना पड़ेगा यह वन यह आर्वन और वन यह आर्टू से क्या निकालना पड़ेगा स्पॉट रहा है दिखना यह क्या बोल रहा है अब दुबारा एक पड़ते हैं इसमें इंटर्मीडियट कैश्फ प्लोथ यह मैंने गलत पड़ा हूँ डिवाइट दस्क्वाइर रूट ए और वन प्लस रटू रटू बाई वन फ्लस आरवन इसमें क्या गलती नहीं पता है दो चीज़े स्क्वाइर रूट नहीं होता है उसका स्क्वार होता है तो यह कर रहे हैं बैटके हैं हाँ या ना भंब गुशन ताबड तोड़ गुशन कि टेक्स एवरी बिट आप यॉर नॉलेज तो सॉल्व देस्टोइशन याद वाद करके रट रुटा के नहीं चलेगा रहा हुआ कि आपको 100% पता चलना चाहिए कि बॉस यह जो है इस पॉर्मॉला लगा दिया तो आंसर ऑप एट इस सी आप सारे सारे एट पे खुद को जीरो मार्ट दे सकते हैं भले आपने सी मार्ट किया तो तो तुक्का है क्या ही पायदा है तो याद था तो दे दिया लास्ट दो कुश्चिंज और है डवलूटीएफ फॉंड्स सीग्स तो गेन कॉंपेटिटिटिव एड्वांटेज बाइकिंग मार्जिन लोन्स एक पिक्स रेट्स पर अप्टो 60 देज तो इट्स इंवेस्टर क्लाइट्स सिंस्ट फंड बोरोज एक सब्सक्राइब बोरोज एक वरीबल 1 पर्सेंट मार्केट रफ्रेंस रेट इंटू मैं बता रहा हूं आपको एक्जाइम में क्वेशन तोड़ देते हैं आपको विकॉस्ट हाफ क्वेशन एस पास्ट एंड यू है टेकन अट लीस्ट ट्वेंटी जार्गन इंट यह पूरे की पूरा अभी तक यतना मैंने पढ़ा यहां तक यह देंट इन्ट इंट नंथ पॉर एंफरेंट वान एंट एंट अफरेंट ना कोंट राकल वन मन्त मरेंट यह निर्श्टेट एंट्स एंट इंट्रस एंट्स एपूजर ऑफट्स मार्जिन लोन बुख विच अभी तक पापना टेकवे बताओ out of this whole piece all you need to know is that he is borrowing at variable rate borrowing at variable this fear that rate will rise the rate will rise what will you do FRA long FRA long receive fix pay float or receive float pay fixed jab bhi FRA long floating rate interest rate bhandne waala mughi badawa chahiye receive float long FRA long FRA long FRA long FRA long FRA long FRA आपको मिरे साथ contract में एंटर करना हो तो आप क्या हो लेगी जितना इंट्रस्टेट करोगा उतना मुझे दे लेगी और आज मेर से टै कर लेगी मुझसे 10% तुम लोगे मैं तुझे 10 दूँगा कल जितना बढ़ेगा उतना तुम मुझे दे लेगे आज मुझे प्रॉमेस कर कि तुम मुझे दस पर्सेंट दे लेगे इसको क्या डर लग रहा है इंट्रस्टेट बढ़ेगा यह क्या करेगा इंट्रस्टेट बढ़ेगा इंट्र कर लिया वह बता रहा है लेकिन यही पूछेगा और क्या पूछने वाल यह आई विच आप दी फॉलएंग सेट्मेंट बेस डिस्क्राइब कि दे इंट्रस्टेट एक्स्पोजर एंड डिए फरे पॉजिशन इट वोट टेक तो हैज देट एक्स्पोजर यही पढ़ा है अमने अभी तक है अगर आप मेरे जैसे हो तो मैं दोनों लाइन को एक साथ ही पढ़ता हूं डब्लू टी एफ पेसेज एक्स्पोजर टू राइज इन एम रर ओवर दे नेक्स तर्टी देज दोनों से में तो इट शुड़ एंटर इंटू फोरे के बोल रहा है यह वੇए भी वाग्या मैं नहीं नहीं इसकता पॉंहें पुझ नहीं सकता फ्लोट रिसीवर एंट अज एक्टि प्राइज प्राइज तो बेनेफिट प्रम व्राइज इन वन मन्स MRR अब टसने इन फारेट यूंही और इंग और यूख का सॉ एफ टेटिस फ्राइस क्या होगा कि प्रैस क्या ये जो एक पालिए टरिक का प्राइस सिक्डु होगा वाइघत के बाढहरे बस बरुता नहीं आपको ये ठीक बढ़ रहे लेडelen कि फंड ने अब्जर्व किया वन मन्त है माराइस 1.2 टू मन्त है माराइस 1.5 विच अब फॉल्वाइं इस फॉल्वर्वड रेट वाइट वाइट टाइगर पंड वोड एक्सपेक्ट और वन एंग वन एंग यह जो रेट देर थे कि वाइटी एंगी स्पॉर्ट एंग सब्सक्राइए अब बता दो है पार्ट की दिक है मारा लिवरी तो इह फॉर्ट ही है वह स्कॉत यह हूए यह यह गो तरह यहां मन्ट सेंपोर्ड टू है वाला निकाला है कि मैं वन पॉंटिव्स फाइट तो 1.2 और 1.35 की आवरेज 1.5 आएगी निए दो ऑप्षेन बचे 1.8 एंट 3.55 कि 3.55 हो नहीं सकता बहुत बड़ा हो जाएगा क्योंकि दोनों का वेट पराबर है ना तो यह यह आंसर कितनी देर लगती है इसीलिए यूजी निया कैल्गुलेटर का एक्जाम में बुद्धी है आपके पास को कैल्गुलेटर का इस्तमाल बहुत कम होगा नहीं तो टक्षा क्योलोबैट के एकजाम में बढ़िया तो 1 प्लस रत is equal to 1 प्लस छोटा इंटी इस रत इस रतो चोटा वाला रेज इस रतो चोटा वाला टी कि थ्री पॉइंट फाइट और वन पॉइंट दो ऑप्शन बचेंगे आपको देखके बता चलना चाहिए आंसर तो वन पॉइंट एट ही है कर लो क्यालकुलेट शक होना अच्छी ची जाए मुझे भी बहुत रहता है लेकिन बिना क्यालकुलेट कि यह पता है कि आंसर वन प यह नेक्स टॉपिक डिसकस करते हैं सॉप्स आई एम वोपिंग यहां पर यहां पर अगर आप वो नहीं पढ़के आएं तो आम अफ्रेड आपसे बनेंगी नहीं आई यह देखना स्टार्ट करते हैं अगर देखना एक बार लॉंग एक और बात बोल दूं ऐसा है आपकी बुक्स में ना सॉप्स दो पार्ट में बटा हुआ है दो फर्स पार्ट इस सॉप्स इसके बाद इसकी प्राइजिंग और वैलुएशन डिसकस किया है मेरे ख्याल से कंप्यूट नहीं पूछेंगे वो एक्दाम ने ठीक है पुक्स कंप्यूट इस नॉट रिटन इन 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 वर्ट इन वर्ट इन वर्ट इन लोस दे डोंट से कंप्यूट राइट तो मुझे इसकी से टेक अप कर रहा हूं आपको इससे सारी की सारी चीज़ें अच्छे से समझ जा जाएंगी देखिएगा लॉंग एफारे क्या है जैसे पेफिक्स लॉंग है तो ओबस्ट प्लुईगेशन यां कॉंड्रैक्ट लॉंग पर ऑभलीगेशन लिख सकता हूं क्या है में लग Till Tanner तथी Curry अभलिओ है लिक्ट दे ना मचेंअ के ऐख मॐन न कॉन्टराइक्ट तो टेक्स करणा अब बोलना कि इसमें मेरी बैट के इसे मेरी बैट के अगर मैं फ्लोट कर रहा हूं तो मेरी बैट के अब साइट बैट और इसमें बहुत बहुत जादा फाइट होने भी नहीं चीए कि लॉंग का मतलब ही अब अगर मैं इसी के बदले लिख दो लॉग तो दें 10 लोंग साफ ये लांंग इंटर्स ट्रेट सब या ब्रेकेट मी लिःततोंं इंटर ट्रेयट सॉप का लॉंड अगर मैं कर रहा हूं तो यहां क्या बोलू लाइक कॉंट्राक्ट टू पेफिक्स रिसीफ फ्लोटिंग इन नेक्स्ट कॉर्टर मतलब इन नाइन्टी देज राइट और यहां पर क्या हो रहा है यहां पर क्या हो रहा है वन्स एवरी नाइन्टी देज इसका क्या मतलब हो जाएगा इस इस कॉर्टर वन एंड और टू एंड गॉर्टर थ्री एंड और गॉर्टर पॉर एंड ठीक है समझेगा वन सेट कि यह वाला जो सॉप है ना लॉंग इंट्रस्ट्रेट सॉप इसे रिस एक सेकंड रूँ इसे पैयर सॉप भी कहते हैं प्राक्टिकली बोलना क्या चारे आपको बात समझा रही है अभी तक कि हम क्या बोल रहे थे अगर मैं डिस्क्रेशन करूं तो क्या कह रहे थे दो पार्टी थी ठीक है दो पार्टी थी यह क्या कर रही थी दो पार्टी एक था डेरिवेटिव्स जीलर और एक है मानलो केश स्चेश एक है केश के आईween अब लट से अगर मैं लॉग एफ आरेरहूं तो मैं क्या कर रहा था मैं इससे फ्लोटिंग ले रहा था और इसको फिक्स दे रहा था था है अभी तक के यह कर रहा था यह जो floating और fix वाला game चल रहा है यह कब हो रहा था यह हो रहा था next quarter में next quarter में तो अगर मैं आज खड़ा हूं time 0 पे यह time 90 days तो time 0 पे जितना floating rate है floating rate है या MRR है यह तो आज ही पता है यह आज ही पता है हाँ या ना ठीक है हम यहां पर FRA में क्या बोल रहे थे देखिएगा एक बार FRA में हम कुछ ऐसा बोल रहे थे that the in in the case of FRA we were saying something on these lines at time 0 our fear was what would happen to the interested at this point of time तो हम अपनी coverage करना चाहरे थे इस time period की हम अपनी coverage करना चाहरे थे इस time period की तो let's say if we were of the opinion that the in अगर मेरा ओपिनियन यह है let's say मेरा जो exposure exposure यह है कि मुझे यहां पर funds receive होने वाले and I will invest ठीक है न तो मुझे मेरा fear क्या हो रहा था मेरा fear यह हो रहा था कि कहीं interest rate घट न जाए ठीक है तो मैं क्या बोल रहा था यार अगर interest rate डर interest rate गिरने का डर लग रहा है पतलब if my bet is that the interest rate would fall then I should pay float and receive fixed pay float receive fixed तो के लिए क्या हो रहा था यह जब market में अपने पैसे invest करेगा तो इसे float मिलेगा यहां he will enter into a pay float receive fix तो यह कड़ गया फ्लोट फ्लोट कैंसल एक एक फिक्स पेमेंट मिल गई तो मेरे उपर जो भी risk थी वह एक तरीके से मैंने evade कर ली वह मैंने shift कर दी derivatives dealer पे ठीक है ना अब क्या हो रहा है देखना यह सिर्फ एक बार हो रहा था तो मैं सिर्फ और सिर्फ इस time period के लिए protected था इस half year के लिए प्रोटेक्टेट था अब क्या हो रहा है देखिए गब कि नाओ वी आर सेंग सम्टेंग ओन दीज लाइन लेट से आए एक्सपेक्ट टू लेट से मैंने home loan लिया हुए ठीक है मैंने home loan लिया हुए और मुझे लगता है कि मुझे हर quarter में जो अपनी EMI देनी है मुझे हर quarter अच्छा जो home loan लिया हुए इसमें किया है इसमें floating rates पे करने पड़ते है floating या फिर MRR ठीक है न मैं floating बोलना प्रिफर करता हूं MRR is the new term मैं floating rate कैसा पे करूंगा यहां पे जो FL होगा वो पे होगा यहां पर यहां पे जो FL होगा इसको FL1 कहता हूं इसको FL2 कहता हूं यह पे होगा टाइम 180 पे FL3 विल बी पेड़ टाइम 270 and FL4 विल बी पेड़ टाइम 360 and so on and so forth राइट नाओ अब मुझे क्या अड़र लगेगा कि interest rate इन सारे के सारे में बढ़ जाएंगे अगर इन सारे में interest rate बढ़ जाएंगे अगर इन सब में interest rates बढ़ने हैं तो मुझे तो बढ़ा हुआ floating rate पे करना पड़ेगा तो क्यों न कुछ ऐसा जुगाड हो जाए कि मुझे हर जगा पे receive float भी मिलता जाए मुझे इन सब पे receive float भी मिलता जाए और पे fix मेरे end से निकलता जाए तो होगा क्या ये receive floating will cancel with all these और मेरे end से एक fix payment जाती रहेगी अब ये तो था ये है मेरा exposure और ये है मेरा hedge हम सिर्फ और सिर्फ hedge वाला पार्ट discuss करेंगे तो practically बोलना क्या चाह रहे हैं देखिएगा टाइम जीरो टाइम 90 डेज टाइम 180 डेज टाइम 270 डेज टाइम 360 डेज चीक है अगर मैं बात करूँ पे स्वारी रिसीव फ्लोट पे फिक्स इसकी बात करते हैं रिसीव फ्लोट पे फिक्स तो जो टाइम 180 पे फ्लोटिंग रेट है वह रिसीव होगा यहाँ पर क्या यह रेट आज पता है the answer is yes क्या यह 90 डेज वाला रेट आज पता है यह रेट हमको बता नहीं है यह रेट हमको बता ने आ तो यहाँ कैसे वाला एक बार देखिएगा तर लिबर या दर फ्लोटिंग रेट इस पॉइंट ऑफ टाइम इस नोट नोट इस नोट नोट इस नोट नोट इन दिस नोट नोट अर्यू विट में तिल दिस पॉइंट ठीक है अब यह सब रेट जो होंगे यह सब रेट जो होंगे देखना एक बार मान लो मैं अभी के लिए बोलता हूं जस्ट imagine कि आपको यह सब पता है मान लो आपको यह बताए कि यह 6 है यह 7 है यह 8 है यह 9 है लेकिन इसके बदले में मैं pay क्या करने वाला हूँ receive float है और pay करना हूँ fix तो जो मैं fix rate pay करूँगा यह वाला जो rate pay करूँगा हर बार मतलब let's say fx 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 और fx यह rate तो सेम ही होगा तो क्या यह जो rate होगा यह इन सब का average होना चाहिए नहीं होना चाहिए एक तरीके से it should more or less lie within this only इनके बीच का ही कुछ होना चाहिए हाँ या ना हाँ सर बात तो ठीक है अब देखिए मैं आपको यही चीज़ एक छोटे से example से कराता हूँ मान लीजिए चार quarter नहीं होगे दो quarter है मान लीजिए एक बार वो ठीक है ना let's say this is zero this is 180 this is 360 यह rate है 6% और यह rate है 9% यह क्या है लिबर ओफ 180 days और यह है लिबर ओफ 360 देज अच्छा एक बार इसको भी पॉस करते हैं let's let's just pause this as well मैं एक छोटा सा relationship बीच में ना मतलब I should have called it out मुझे एक बात बताओ अगर मैं अगर मैं यहां पर बोलू मुझे मिलने के वाला मुझे floating rate मिलने वाला बोलो हां या ना I am supposed to receive a floating rate तो क्या मैं यह बोल सकता हूं कि अगर मुझे receive floating हो रहा है अगर मुझे floating rate मिलने वाला है हर quarter में तो इट्स लाइक आफ गॉन लॉंग अब बॉन्ड विच इस गिविंग कॉटर ली इंट्रस्ट हाँ यह ना अगर यह बात समझाती है तो लिखो ओके अगर मुझे बार-बार लिबर मिलने वाला है तो इट इस लाइक आम लॉंग बॉन्ड विच इस पेंग मी कॉटर्टर ली इंट्रस्ट येस और नो और अगर मैं पे करने वाला हूं फिक्स रेट बार-बार तो इट इस लाइक आम शॉट अबॉन्ड पेंग कॉटर्ली इंट्रस्ट यहां पे फ्लोटिंग था यहां पे फिक्स है यहां तक कि ओके हैं आप या नहीं इस दिस पीस ओके विट यूर नॉट यह था एक एसपेक्ट इसका नेक्स्ट एसपेक्ट सुनना मुझे बात बताओ एक शुडेट ने लिखा सर्ष्ट कैसे लॉंग वाले को इंट्रस्ट रेट मिल रहा है शॉट वाला इंट्रस्ट रेट दे रहा होगा इसका नेक्स्ट एसपेक्ट सुनना मुझे बात बताओ लॉंग मतलब एक तरीके से आपने इन्वेस्ट कर रहा है और शॉट मतलब एक तरीके से आपने इस पर बॉर्रो कर रहा है मुझे एक बात बताओ मान लो मेरे पास एक आईफोन है पुराना साथ ठीक है इसकी आज की वैल्यू है ट्वेंटिफाइफ थाउजन की ठीक है आपके पास कोई e-scooter है इसकी आज की वैल्यू है 25,000 मुझे अपना आईफोन बेचना है और आपको अपना e-scooter बेचना है मैंने आपको उफर किया यार तुम अपना e-scooter बेचना चाहते हो और तुमको आगे चलके फोन खरीदना है मैं इसको बेच के आगे चलके कोई वाइकर लेना चाहता हूं क्यों ना हम दोनों एक दूसरे को बस बार्टर ट्रांजेक्शन कर ले पॉसिबल है या नहीं है ऐ अच्छा बार बताना क्या यह बाटर ट्रांजेक्शन तब भी पॉसिबल होता कि इसकी वैली होती 22,000 इसकी वैली होती 25,000 क्या है बार्टर ट्रांजेक्शन पॉसिबल होता शायद नहीं अगर होता तो पता है क्या होता मैं तुमसे ईवी लेता 25,000 की तुम्हें फोन देता 22,000 का और साथ में तुम बोलते भाईया कैश लगेगा 3000 रुपे मुझे और दो बात समझा रही है मुझे एक बात बताओ अगर दो पार्टीज एगरी कर रही है एक बोल रहा है ठीक है मैं फ्लोटिंग डूंगा और फिक्स लूंगा और दूसरी कह रही है हाँ ठीक है मैं फिक्स लूंगा फ्लोटिंग दूंगा मतलब अगर मैं बोल रहा हूं यही ट्र अगर मैं अपने ले बोलू मैं रिसीव फ्लोटिंग और पेफिक्स हूं तो मैं एगरी नहीं करूंगा अगर मुझे लग रहा है मेरे जेब में पैसा कम आ रहा है और मैं दे ज्यादा रहा हूं तो मैं एगरी नहीं करूंगा एगरी कब करेंगे, एगरी तभी करेंगे जब दोनों की वैल्यू सेम हो, बोलना क्या चाहरा हूँ देखीए गड़, एट टाइम जीरो, एट टाइम जीरो, प्राइसिंग की जा सकती है, वैलोईशन की जा सकती है, वैल्यू हमेशा कितनी आएगी, एड टाइम जीरो निल आएगी और प्राइजिंग करना क्या होता है प्राइजिंग करना अभी मैं आपसे डिस्कस कर रहा हूँ यह प्राइजिंग की करवार हूँ मैं आपको ठीक है मुझे एक बात बताओ अगर यह बॉन्ड है 6% and 9% यह लिबर है ठीक है मुझे बात बताओ अगर गॉर्ट हो की फिक्स रेट ऊन्द और दूसरे साइट पर्लोट इन एक फिक्सरोंड फ्लोательाइज पान्ड मुझे बात बताओ एक स्ल üz pon unique इस यह उटार अधन कअध का इंसेप्षिंट वैल्यू क्या होगा एक floating bond का inception पे value क्या होगा पार सही बोल रहा हूं या नहीं बोल रहा हूं अगर एक bond floating है तो उसका value होगा पार तो यह floating rate bond की value तो आ गई 100 यह तो हमको पता है यह तो आ गई 100 यह हमें यह बात हम जानते हैं अगर fix rate bond की बात करूं तो मान लो एक fix rate bond है जो interest rate देने वाला है fx लेटसे वो यह interest rate देने वाला है ठीक है तो मुझे बताओ मुझे time 180 पे और time 360 पे interest rate क्या मिलने वाला है मान लो इस bond की पार वैल्यू है 100 पार वैल्यू इस 100 ठीक है टाइम 180 डेज पर इंट्रस्ट कितना मिलने वाला है वन एंट्रेड इंट्व एक्स या फिर इसको बोल लेते हैं coupon C 100 इंट्व सी येस नो इंट्रेड इंट्व सी परसेंटेज यही मिलने वाला है यह कि एंट्रेड इंट्व सी परसेंटिस तो क्या मिलने वाले सी यहां तक के समझ आता है रुपीज से एक बात बताओ यहां मिलने वाला है सी प्लस हंड्रीड किसे डिसकाउंट बैक किसे करोगे सिक्स परसेंट से और इसे डिसकाउंट बैक किसे करोगे 9% से यह वह से इस पॉट्रेट दिये तो है लिबर हां या ना आँ इसे डिस्काउंट बैक करते हैं सी को डिस्काउंट बैक कर रहा हूं सी डिवाइड बै वन प्लस सिक्स परसेंट लेकिन ये कितने टाइम गाता इस जीरो दिस वन एक्टी देज दिस थिस थ्री सिस्क्टी देज ठीक है इंटू अच्छ अब मैं डिस्काउंट बैक कर रहा हूं तो डिवाइड बय डिवाइड बय वन फ्लस आर होट थी पावर टी करूंगा तिस इस उप्शं नुम्बर वन यह फिर वन डिवाइड बय वन प्लस आर हिंtू करूंगा ओप्शं ए या ओप्शं बी है अग्विशन एंच्विशन बी ऑप्शन बी क्यों कि कि अग्वेंशन वैसा है Sutra मैं करवार हूं आपको आपको सॉप और सॉप क्या है सॉपफ म्लिपल एफ ए और ए सॉर ए में कौनसा वाला कन्वेंशन चलता था सिंपलंट्रेट देट कन्वेंशन तो यहाँ पह क्या करूंगा वन फ्लस एक्स परसेंट इंटू 180 एंट यवाइट पाई थी सिस्टी फ्लस सी प्लस हंड्रेट डिवाइद बाइड बाई वन प्लस नाइन पर्सेंट इंटू 360 बाई 360 यह कितना आ गया सी डिवाइड़ बाई 1.03 प्लस सी डिवाइड़ बाई 1.09 प्लस 100 डिवाइड़ बाई 1.09 यह ओगया फिक्स रेट बॉंड की वैलुइशन सही कर रहा हूं गलत कर रहा हूं पर फ्लोटिंग रेट बॉंड की वैल्यू तो हंड्रेड है और यू विट मी तिल दिस पॉइंट हाँ या ना मैं आगे नहीं मूव करूंगा आप मुझे बता दीजे यहां तक के आर यू विट में और नॉट यह थ्री सिक्स्टी डेस पर क्या होगा डिवाइड़ बाई 1.09 लिख सकता था मैंने तो इन्टु तो इसक्सटी ऐसी कर दिया डिरेक्टली वन प्लस नाइन परसेंट कर सकता था ना इस पर तो अनॉलाइस करना ही नहीं पड़ेगा लेकिन चलो करना तो नाइन परसेंट इन तू थी थी वैं थी और क्या गर्म ठीक है जिए सरे सी कैसे आया मान लो कूपॉंड करेटऊ सी परेसेंटेच तो सी परसेंट किसका अएगा सी परसेंट होँड्रेट तो पूर्थी डेस पर क्या कूपन आएगा तक थी थृ सिए कूपन आएगा एक को डिसकाउंट किया च्छे टके से एक को डिसकाउंट किया नौ टके से ठीक है जी यहां से आपको सी कंप्यूट करना है हो जाएगा क्या एक काम के रूपे 1.03 1 by X this is equal to C into 0.9708 प्लस 1.091 by X is equal to C into 0.9174 प्लस 100 into 0.9174 is equal to 100 C into 0.9708 प्लस C into 0.9174 is equal to 100 minus 100 into 0.9174 सर आप यह इतना लंबा चोड़ा क्यों कर रहे हो सीधा सीधा मल्टिप्लाइ करके सॉल कर दो जादा इजीली बन जाएगा अब दोस्त बिलकुल ठीक कह रहे है मैं आपको कुछ प्रूफ दिखाना चाह रहा हूँ आपको एक्जैम में इतना लंबा चोड़ा करना होगा नहीं ठीक है जी इस एकोल टू कितना हंड्रेड माइनस हंड्रेड हंड्रेड कॉमन ले लेता हूं इंटू वन माइनस 0.9174 डिवाइड बाइ 0.9708 प्लस 0.9174 यह कितना आ रहा है मुझे एक बार बता दीजिए प्लस कर रहा है मैं इसे 4.37 यूज कर ले रहा हूं मैं इसे यूज कर रहा हूं 4.37 ठीक है यह क्या हो गया लेकिन यह कितना टाइम का आया है यह तो 180 डेस्का आया है आप इसे एनॉलाइज करेंगे तो क्या होगा 4.37 इंटू 1 इंटू 360 बाइवन इंटी मतलब टू यह कितना आ जाएगा इंटू टू इस कमिंग आउट इस एट पॉइंट सेवन फाइफ प्रिसाइज आ रहा है एट पॉइंट सेवन नाइन वन तो मैंने इसे कर दिया एट पॉइंट सेवन फाइफ परसेंटेज प्रैक्टिकली देखना कुश्चन क्या था यह मैंने पूरा लंबे तरीके से किया था एक्जैम में अगर यह आ जाए मेरे साथ से कैलकुलेशन नहीं पूछेगा एक्जैम में आपको समझ आया अच् इसका क्या मतलब हो यह फ्लोटिंस रेट आप इससे क्या करोगे इतना question given होगा जो मैंने blue में की है आप इससे क्या करोगे आप इससे discount factor निकाल लोगे वह कितना हैगा वन डिवाइड़ वाइड़ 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 वन प्लस 6% इंटू 180 बाइ 360 ठीक है जी और 9% का क्या है का वन डिवाइड़ वाइड़ वन प्लस 9% इंटू 360 बाइट थी शिक्सटी यह निकाल लेंगा अब इग्जैम ने यह थिरी सिक्स्टी और यह 9 परसेंट यह दोनों निकाल लेंगे अब यह कितना आ रहे हैं दोनों की वैल्यूज निकाल लिए कितनी आ रही है इट शुट बी 0.9708 और 0.9708 0.9174 बड़ी बात नहीं है कि आपको यह वैल्यूज भी निकाल के देगा डिस्काउंट फैक्टर भी निकाल के देगा कोई बहुत बड़ी बात नहीं है इसका जब मैंने टोटल किया समेशन किया तो यहां है वन पॉइंट ट्रिपल एट टू ठीक है जी आपको यह पूरा का पूरा टेवल एक्जैम में दिया होगा ठीक है अगर यह रेड वाला पार्ट नहीं गिवन हो तो आप इसे निकाल सकते हैं खुद से जैसे मैंने किया है सिर्फ डिस्काउंट फैक्टर निकाल है ठीक है ना वन डिवाइड़ेड बाई वन प्लस आर से डिस्काउंट फैक्टर आ जाएगा अब practically देखो मैंने क्या किया है अगर मैं आपको बोलूँ c यह c क्या था फिक्स कूपन बाउन्ड का रेड था ना अगर मैं आपसे पोछूँ यह क्या है तो it is 1-0.9174 यह .9174 क्या है लास्ट वाला डिस्काउंट फैक्टर डिवाइड बाई डिवाइड बाई इस दिवाइड वाइड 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 नाइग सेवन प्लस पॉइंट नाइग वन सेवन फोर यही दिया हुए समेशन अफ ओल डिसकाउंट फैक्टर्स इंटू थ्री सिक्स्टी बाइवन एक्टी यह है आपका सौफ का फिक्स रेट सौफ फिक्स रेट इसे सौफ पार रेट भी कहते हैं यह आपको निकालने के लिए दे सकता है एक्जाइम में यह कितना आएगा आपका किया रहा है एट पॉइंट सेवन फाइफ परसेंट और प्राक्टिकली समझने वाली बात है देखना बोलना क्या चाह रहे हैं कि डिसकशन कुछ ऐसा चल रहा है कि वन इंट्यडेश फ्रीशिस्टी डेश जो पेफिक्स पार्टी होगी वह क्या देगी वह एट पॉइंट सेवन फाइफ परसेंट पर एनम के आप से दो बार देगी है तिद्व रहे तो यह वाली को यहां मिलेगा चेगो से और यहां क्या मिलेगा नृहां क्या मिलेगा रहे आपको कोई आइडिया नहीं है यहां क्या मिलेगा तो अगर आज वाला जो इंट्रस रेट है कि यह 6 परसेंट है और यह 9 परसेंट है अगर इसे कंसिडर करूं तो एक्विलिब्रियम आएड्य driven कितना होना चाहिए 8.005 एड्यूथ.7 फ सेवंफ यहां पर mogę याप्षक्ष परसेंट की को यहां पれ है अगर यहां पकरेक 9 की पेमेंट होगी यह लिए समझने वाली बात यह है कि जो मेजर पेम dya है यहां पर सी की पंड़ेट हो रही है यहां किन वेरी मच तूर्ड नाइन वाले का जादा है तो नाइन से थोड़ा सा कम आएगा तो दैट इस एट पॉइंट सेवन फाइगा तो प्राक्टिकली यह सब कुछ को रेट निकालते थे उसको प्राइजिंग दी एफ आरे कहते थे अगर आपको ध्यान होगा तो है ना जस्ट वन फार्ट डिस इस कंप्यूटिंग दा फिक्स रेट मैं एक बार वीडियो पॉस्ट सब्सक्राइब करने के लिए दूँगा आपके बहुत सारी कॉंसेप्स क्लियर हो जाएंगे और दिस इस प्रैक्टिकली दी एंड अप इट ठीक है आम पॉसिंग दर इक प्लीज आस्क्यूटिंग प्लीज आस्क्यूटिंग कि एक स्टूडेंट ने बढ़िया डाउट कुछा उन्होंने बुला सब्सक्राइब बात बताओं कि यह चे टक है मैंने कहां जी यह नौ टक है बिल्कुल तो कह रहे हैं कि यह बारा टक टाइप का नहीं आना चाहिए कि वो जैसे फावर्ड में काल्कूलेशन करते थे कि इंप्लाइट फावर्ड रेट बारा हो गया तो यह बारा नहीं आना चीए मैंने का बिल्कुल गलत कियो कि आप दोच्पर और अले कुल एक क्लुक्त फ्लोटिंग टॉंड खरीद है जितना मार्केट में ट्रस चल रहा हो वह मिलेगा अगर नियों चल यहां तो यह आपको थोड़ी ना पता है हाँ इंप्लाइट फॉर्वर्ड रेट अगर इससे कंप्यूट करता तो यह 112 परसेंट आता लेकिन उस बात से मतलब क्या है आपने एक फ्लोटिंग रेट बॉंड खरीदा यह बूल जाओ यह सारी की सारी बात हो इसको भूल जाओ सब कुछ मैं दुबारा कॉश्चन पूछ रहा हूं आपसे मुझे बात बताओ आपने एक फ्लोटिंग रेट बॉंड खरीदा आपको फ्लोटिंग इंट्रस्ट रेट मिलने वाले बिल्कुल सर टाइम जीरो पे फ्लोटिंग रेट है कितना से परसेंट तो इंट्रस्ट रेट आपको मिलेगा 360 पे तो आपको यह आज पता की नहीं है पिकेंमंटेां लन गता है मेरा फियर क्या था यहां पर देखो अगर मैं पेफिक्स रिसीव प्लोटिंग कर रहा हूं मैं बैट इस अपसाइट मेरी बैट है कि रेट बढ़ने वाला है तो मैं क्या वोलूँगा कि समझो एक बार कि दुबारा स्टार्ट करते हैं यह समझ आ गया कि अगर लिबर छे परसेंट है और वनेट्टी डेज एंड लिबर जिसको यह पॉइंट समझ आ गया कि लिबर सिक्स आप नाइन होने के वैसे एट पॉइंट सेंट बनेगा जल्स डूआ शूअफ एंड्स जिसको यह बात पक्का क्लियर है सिर्फ एक कार्दिक ने एंड्रेश किये बाप यह नहीं समझा है डूआ शूआ फैन्स क्लियर विट फैक्ट यह 6 और 9 का एक्वेशन यहां पर 8.75 बनेगा अब मुझे इसका नेक्स स्टेप बोलो अगर इफ दिस गॉइंग तो मुझे बात बताना क्या मेरा कोई बायास होना चीए कि मैं फ्लोटिंग लूँगा या फिक्स लूँगा अगर यह होल ट्रू करने वाला है तो क्या मेरा यह बायास होना चीए नहीं मेरा ऐसा बाइस होना ही नहीं चाहिए, I should be okay with receiving either one of them, but अगर मुझे लगता है कि ये अभी के लिए तो six और nine जो दिख रहा है, इसका equivalent 8.75 आगया ठीक है, but long term में न, यहां जो interest rate है वो बढ़ जाएगा, तो मैं क्या करूँगा, मैं बुलूँगा यार, ये दोनों बरा है, एक काम करना, मुझे लगता है, यहां वाला जो interest rate है वो बढ़ने वाला है, तो ये वाले को आज pay कर दे, ये वाले को आज receive कर ले, ये तो बहुत बढ़ी है डील बन जाएगी, क्यों हो, क्योंकि मुझे लगता है, six और nine से eight point seven five आ रहा है न, मुझे लगता है, ये वाल seven five percent twice, तो let us agree to pay this, and receive this, because I think that this is not going to be 12, this is going to be much more than that, यहां पर जो interest rates है, ये इस से जादा बढ़ जाएंगे, 180 डे का interest rate बढ़ जाएगा, हाँ या न, मुझे लगता है, long term में interest rate बढ़ जाएगा, इसी लिए मैं बोल रहा हूं कि ठीक है, receive floating pay fix, otherwise मैं उल्टा बोल देता, is it clear, if you still have any doubts, please ask, you have the right to unmute yourself, मैं recording pause कर रहा हूं, एक बार न, इसी कोला notes के format में करते हैं, तो अगर मैं stop की बात करूं, तो इसमें पहला आगया, point number A, is this one, यह आप लोगों ने लिखा होना चाहिए, long FRA और long stop, यह दोनों का मिले, ठीक है जी, उसके बाद यह पीस आप ignore कर सकते हैं, अगर चाहिए, तो, part number B, यह रहा, B1, B2, B3, तीनों का तीनों लिखा होना चाहिए आपने, B4, यह सारा का सारा लिखा होना चाहिए आपने, चीक है, यह सब कुछ, अब part, C लिखा रहा हो, example, यह quarterly वाला example करवाऊंगा मैं, quarterly, मैं आपको एक, लिबर मतलब अब आप लोग इसे MRR बोलने लग गया है, ना, MRR, MRR is 7%, 7.1%, 7.2% और 7.3%, अब आपको क्या करना है, compute the soft fixed rate, compute the soft fixed rate, solution कर रहा हूं, देखिएगा, बनना चाहिए आपसे, यह क्या आएगा, 1 divided by 1 plus 7% into 90 by 360, यह कोई तो भी नंबर आएगा, इसको आप STO1 में डाल दे, 1 divided by 1 plus 7.1% into 180 by 360, इसको आप STO2 में डाल दे, 1 divided by 1 plus 7.2% into 270 by 360, इसको आप STO3 में डाल दे, 1 divided by 1 plus 7.3% into 360 by 360, इसको आप STO4 में डाल दे, अब आप करे, recall 1 plus recall 2 plus recall 3 plus recall 4, जो value आएगी, आप इसे STO5 में डाल दे, SFR कैसे निकलेगा, यह था 1 minus last DF divided by summation DF into 360 by gap, तो यह आगया 1 minus RCL 5 divided by, sorry 1 minus RCL 4 divided by RCL 5 into 360 by 90, यह आगया आपका answer, answer क्या होगा, 7.3 से थोड़ा सा कम आएगा, 7.3 से थोड़ा सा कम आएगा, actually अगर मैं बोलू ना तो यह मेरा frame किया वह example है, exam में अगर आएगा नो तो आएगा 7, 7.05, 7.07 और 7.08 ऐसा, वो इतना कम difference देंगे, मैंने थोड़ा सा बड़ा दे दिया, तो इसी लिए हो सकता है, यह 7.3 से तो कम ही आएगा, यह तो श्यार है, बट एकदम pass में आएगा कि नहीं, I cannot say with certainty, निकालिए यह कितना आ रहा है आपसे, I am surprised, सबके answer same है, 7.10, मेरे पासे एक answer आया, 3.49, उन्होंने शायद multiply नहीं है, नहीं है multiply इंटू टू करना था, यह 3.49 कैसे आया गलत है, सबका 7.10 आया, 7.107 आया सबका, अब practically देखना है, यह 7.107 का मतलब क्या हो रहा है, इंटर्प्रेटेशन क्या इस कि यह देखो, इंटर्प्रेटेशन और जो फिक्स रेट है, इस दो वेटेड आवरेज ओफ, लिबर 90, लिबर 180, लिबर 270, लिबर 360, और यही चार दिन क्यों लिए है, यही चार दिन क्यों लिए है, because these were the stop settlement dates, पर यह दुबारा बताओ, अब सुनना, अब देखना, एग्रिमेंट क्या हुए, मान लो मैं पेर सॉप हूँ, पेर सॉप का क्या मतलब होता है, पेफिक्स, रिसीव फ्लोट, ठीक है, सर, रिसीवर सॉप का क्या मतलब होता है, रिसीवर सॉप, रिसीवर सॉप इस, रिसीव फिक्स्ट, पेफिलोट, इसका नो कोई सेंस नहीं है, अगें यह कन्वेंशन है कि, जो नाम रखा गया है न, वो फिक्स पार्टी के हिसाब से रखा गया है, तो अगर आप फिक्स पे कर रहे हो, तो इस रिसीवर सॉप, अब मुझे एक बात बताना, अगर मैं फिक्स पे कर रहा हूं, तो मैं क्या करूंगा, मैं हर बार, माइनस 7.10, इसको ना 7.11 कह देता हूं मैं, मैं हर बार 7.11 परसेंट पर एनम के रेट पे पेमेंट करूंगा, मान लो यह 1.000,000 है टोटल, ठीक है तो मैं पेमेंट कित्ती करूंगा, हर बार बताना, 1.000,000 into 7.11%, हाँ या ना, मैं हर बार इतनी डॉलर की पेमेंट करूंगा, अगर मैं पेयर सॉप उतो, ठीक लिखा या गलत लिखा है, येस और नो, गलत लिखा हुए नालाइकों, ये 1 by 4 भी तो होगा, अकवी 4 बार पेमेंट हो रही है, तो हर बार पेमेंट होगी, 1,000,000 into 7.11% into 1 by 4, ये क्या पेमेंट मुझे एक ही बार में पता चल्ड़ जाएगी, क्या मुझे आज ही पता है, हाँ जी सर पता है, 7.11% divided by 4 into 1,000,000, तो मुझे पता है कि मैं हर बार 17,775 रुब है, ये, हर बार मुझे पे करना ही करना है, अच्छा मुझे एक बात बताओ, अगर टाइम 0 पर, अगर टाइम 0 पर, इंटरस्ट डेट है 8%, तो मुझे 8 मिलेगा और 7.11 देना है, तो मुझे नेट नेट में रिसीव होगा हाँ या ना, मुझे नेट में रिसीव होगा सही बोल रहा हूं या गलत बोल रहा हूं, ठीक बोल रहा हूं सर, तो यहां पे प्लस, 0.89% per annum के basis पे रिसीव होने वाला है, तो 0.19% into 1 by 4 into 1 million, ये मुझे मिल जाएगा, ठीक है जी, अब मान लो, मैंने swap कौन सा एंटर किया था, pay fix, receive floating, बताओ मैं bullish हूं या बियरिश हूं, मैं bullish हूं या बियरिश हूं, नालाइक bullish हूं ना, बियरिश कैसे लिख सकते हो, 2-3 लोगों ने लिख दिया बियरिश, हद हो गई है, सर आप नालाइक मत बुला करो, प्यार से बोलता हूं बुरा ना मानना तभी भी, अब मुझे बताओ, मैं यहां पर क्या हूं bullish, मैं हूं यहां पर bullish, तो मुझे क्या लगता है interest rate बढ़ जाएगा, मुझे लगता है interest rate बढ़ जाएगा, अब दुबारा मेरे साथ बोलना हूं, अगर मैंने potatoes का F plus कर रखा है at 110, तो मेरी bet क्या है, that the price of potatoes will be more than 110, और यह 110 कैसे आता है, यह future की price है, यह future की price है, यह future की price कैसे निकाली है, F is equal to S into 1 plus R all to the power T, हाँ या ना, हाँ सर, अब आप क्या कर रहे हो, अब आप swap कर रहे हो, इसमें क्या बोल रहे हो, आप बोल रहे हो, आप bullish हो, bullish हो मतलब pair swap enter करके रखा है, pair swap, अच्छा F plus कर रखा है at 100 tennis का क्या मतलब है, कि मैं 110 रुपए दूँगा और आलू खरीद लूँगा, मैं 110 रुपए दूँगा और मुझे आलू मिल जाएंगे, अगर रेट हुआ 1500 रुपए तो मेरा फायदा है, प्लस spot हो गया, हाँ या ना, अगर ये रेट हो गया 105 तो मेरा नुकसान है, हाँ या ना, हाँ से रहे हैं, अब क्या बोल रहा हूँ, मैंने pair swap enter करके रखा है, मतलब bullish bet, मैं क्या पे करूँगा, मैं पे करूँगा 7.11%, यह 7.11% आया कैसे, 1- last df divided by summation df into 360 by gap ऐसे आ गया, या फिर 1- rcl summation वाला divided by 1- last rcl into 360 by gap, calculator के साब से करूँ तो यह हो गया, इससे क्या आ गया, इससे आ गया मेरा number 7.11, अब मैं क्या बोल रहा हूँ, मैं 7.11% पे करूँगा, जैसे यहां पे 110 पे कर रहा था, यहां 7.11% पे करूँगा, और मिलेगा क्या, जो उस समय का spot का rate रहेगा, हाँ या ना, तो अगर मेरा यहां पे spot rate, 7% हो गया, तो क्या होगा, 7-7.11, तो यह तो negative हो गया, और होना भी चीए, क्योंकि मेरी bet थी bullish, लेकिन यहां तो rate गिर गया, मान लो यहां पे rate बढ़ गया, यहां पे rate बढ़के हो गया 14%, तो this will be 14-7, यहां मान लो rate बढ़के हो गया 14.11, तो 14.11-7.11, difference आया 7% का, लेकिन यह तो annual है, मुझे मिलेगा इसका 1 fourth into 1 million, अगर यह मेरा national principle है तो, हाँ या ना, यह सारा का सारा समझ आता है आपको अब, तो इस वजए से, this is exactly like forwards, no difference, ठीक है, मैं एक बार वीडियो pause कर रहा हूं, आप अपने doubts पूछ सकते हैं, recording pause कर रहा हूं, doubts पूछ लिजए, अगर आपके doubts कुछ नए होंगे, तो मैं recording on करके, आपके doubts बोलूँँगा, आप एर answer बोलूँगा, ठीक है, हमने ये example कर लिया, इसकी interpretation लिख ली, की fixed rate is equal to average of this, ठीक है, उसके आगे मैंने आपको समझा दिया था, I hope that you would have written whatever, ठीक है, ये इस चीज़ से मैं क्या समझाना चाहता था आपको, की shop में ना हमेशा net settlement होती है, ये आपके exam में पूछ लेता है, ये question, you should know that shop में हमेशा net settlement रहती है, एक last aspect इसका कर रहा हूँ, देखिएगा, मेरे ख्याल से, ये obvious है, आपको मैं बता चुका हूँ, फिर भी दुबारा लिख दे रहा हूँ, बस आपके लिए, एक बात देखिएगा, क्या बोलना चाह रहा ये 7.11 percent क्या मेक्शुर करता है, इस 7.11 percent makes sure that एज अफ टुदेश्ट प्रेजेंट वैल्यू ओफ पेक्स पेयाउट इस इक्वल तो प्रेजेंट वैल्यू ओफ लोटेंग पेमेंट्स यह आज की रेट पे ऐसा हो रहा है ठीक है हैंस वैल्यू एट टाइम जीरो क्या होगा बताओ निल बट इफ टुमारो लबिफ टुमारो इंदर इफ इन फ्यूचर इंट्रस्ट रेट्स गो अप तो वैल्यू इस एक्वल तो पॉजिटिव फॉर हूं पेयर सॉप या रेसीवर सॉप इंद इफ इस नेगेटिव देन वैल्यू इस पॉजिटिव फॉर रेसीवर सॉप ठीक है जी अब मैं क्या करा चुका हूं देखिएगा मैंने आपको टाइम जीरो पे प्राइजिंग और वैलोईशन दोनों करा दी इसी तरीके से क्या होगा बीच का टाइम आ जाएगा टाइम टी और एक बार फाइनल टाइम आ जाएगा कर टाइम कैपिटल टी इस टाइम टी इस टाइम पेगर मैं आपको वैलोई प्राइजिंग करने के लिए बोनुदो क्या कर लेंगे बिल्कुल मान लीजिए आपको आद से नबे बात के रेट देदेगा तो बिल्कुल हो जाएगी यह आपके लिए एक्जाम में देगा नहीं यह सब मेरे ख्याल से आपके कोर्स में नहीं होने चाहिए आपको बस इसकी एक इंटरप्रेटेशन समझानी चाहिए वह इंटरप्रेशन मैंने आपसे नीचे यहां पर डिसकस करी हुए है तो इस एक्जाम्पल वस सी जस्ट वन सेख फोर ए फोर बी फोर सी हो गया है जस्ट वन सेख वन सेख दिस इस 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 बी दिस इस सी ठीक है इसमें इसे मैं डी कहा दे रहा हूँ इस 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 डी वन इस इस डी टू इस इस डी थ्री और दिस इस डी फोर तो यह वाला जो एस्पेक्ट है यह मैंने डी फोर में डिसकस किया हुए है यह डी फोर में डिसकस हुआ हुआ है पॉइंट नंबर ए क्या था देखिएगा पॉइंट नंबर ए वाज लॉंग एफार यह और लॉंग सॉप की बात करना तो दिस इस एवन इस इस एटू ठीक है जी यह बीच वाला पार्ट लिखना जरूरी नहीं था उसके बाद बी वन बी टू बी थ्री बी फोर देन यू है यह सारा का सारा चलता जा रहा था देन यू है एग्जैंपल सी यह आंसर निकालना वो सी वन यह सी वन सेवन पॉइंट वन वन क्या है दिस इस सॉप फिक्स ड्रेट यह सॉप पार रेट जो भी बोल लिजे इससी वन कि उसके बार डी में डीवन डीटू डीटीटीटीटीटीटीफॉर इतना हुआ है ठीक है दिस इस इट एस फार आज यूर सॉप वोस कंसर्ण ठीक है इंटरस्ट रेट सॉप का प्राइसिंग और वैलेश यह था पूरा का पूरा डिसकेशन इंटरस्ट रेट सॉप पर अब मैंने सॉप में एक छोटा सा डिसकेशन आपके साथ करना चाहता हूं यह डिसकेशन मुझे लगता है कुछ कॉंसेप्चुल क्लारिटी के लिए इंपॉर्टेंट है लेकिन एक्जैम में बहुत ज्याद इसकी टेस्टिबिल्टी अब एक्जैम में नहीं है बट बहुत सारे ऐसे प्रफ प्रवाइडर्स हैं जिन्होंने इस चीज की मेंचन अभी भी कर रहा है मुझे सीबुक में नहीं मिला मुझे श्वाइजर में भी नहीं मिला बट स्टिल आय थोट कि पांच मिनिट लगा क इसको डिसक्रस करने में कोई हर्ज नहीं है सुनिएगा जैसा इंट्रस्ट्रेट शॉप में इसकेशन हुआ था कहला कि इसकेशन इकविटी सॉप कभी हो सकता है सॉप में तो कोई भी चीज की शॉपंग हो सकती है ंट्रसुरेट शॉप में क्या बोला राए एसएड़े एटी शॉप में क्या हो सकता है मान लिजे यम बुलिश औन निफ्टी बट बेरिश ऑन मुझे लगता है मार्केट डूबेगा लेकिन आईटी सेक्टर अच्छा करता रहेगा मार्केट डूबेगा तो मैं क्या बोलूगा मेरी बैटे मार्केट डूबेगा तो पे निफ्टी और मुझे लगता है IT सेक्टर अच्छा करेगा तो रिसीव निफ्टी IT हो सकता है ना ऐसा दो पार्टियां ही तो ढूंड़नी है ओवर दा काउंटर ही तो है ये पूरा का पूरा तॉप्स आर ओवर दा काउंटर इसमें क्या करना है दो पार्टियां डूंड़नी है जो अलग-अलग बातें कर रहे हूं लेट से मुझे ऐसा लगता है इनफोस बड़ेगा और टीसीएस गिरेगा तो मैं क्या करूंगा मैं बोलूँगा रिसीव इनफी मान लीजे दो लोग है बोत उफ उस है डिफरेंट ओपिनियन्स मैं इनफी में काम करता हूं मैंने का इनफी अच्छा कर रहा है तीसीएस की बैंड बजा देगा आप तीसीएस में काम करते हो तो मैं आपको क्या बोलूँगा चलो ठीक है मुझे निफ्टी के रिटर्न दे दो मैं तुम्हें TCS के रिटर्न दे दूँगा मान लिजे हमने time zero पे contract एंटर किया first six months में हमने देखा कि infi का share गया 10% उपर और TCS का share गया 15% उपर तो क्या होगा I will receive 10 and pay 15 तो net net में मैं 5% pay कर दूँगा of notional principle yes no बिलकुल ऐसा हो जाता होगा तो practically जो stop है ना इसे बोला किया गया सुनिएगा stop को ऐसा कुछ कहा गया मान लिजे ये time zero है ये time है 90 days ये time है 180 days ये time है 270 days और ये time है 360 days मान लिजे मैं आप से वापस बात कर रहा हूँ मेंटीज वर्सिस फार्मर का मैंटीज का बैट क्या है प्राइस बढ़ेगा तो ये long forward करेगा हाँ या ना ये long forward करेगा अब let's say मेंटीज की ऐसी policy है कि मेंटीज ना अपने पूरे के पूरे quarter की जो भी buying होता है वो एक बार में कर लेता है मेंटीज अपने पूरे के पूरे قोर्टर की buying एक बार में कर लेता हैं تو मैगी 對 पता है कि हमां क्या करेगा in this case मैगीज फार्मर के साथ एक बार contract करेगा contract one चार क्यांट्राक्ट्स में इंकर गsti influence और फार्मर से मैं पोटैटोज ले लोगा ठीक है फिर सेकेंड नंबर कॉंट्रैक्ट में भी यही लिखा होगा कि मैं तुम्हें टाइम 180 डेज पर एक फिक्स अमाउंट देदूगा एफ और तुमसे पोटैटोज ले लोगा टाइम 270 पे ऐसा ही एक कॉंट्रैक्ट टाइम 360 जुआ बीशिक्विय यह एक पोटैट हां यह नर्य विच में तिल दिस पॉइंट are you with me till this point मुझे बताओ इस contract का ये F कैसे निकाला होगा ये निकाला होगा F is equal to S into 1 plus R whole to the power 90 by 360 ये कैसे निकाला होगा F is equal to S into 1 plus R 180 by 360 270 by 360 और ये कैसे निकाला होगा 360 by 360 करके यहां तक के भी okay है आपको हां जी सर बिलकुल अब मैक्टीज के CFO साब आए उन्होंने बुला ये क्या किया होगा आपने का साल के चार कॉंट्राक की है CFO साब ने बुला तुम्हारा दिमाग खराब है एक कॉंट्राक नहीं कर सकते थे कि 90 डेज 180 डेज 270 डेज और 360 डेज एक सिंगल कॉंट्राक कर लो न कि तुम्हें हर बार F पे करेंगे हम और तुमसे पोटैटोज ले लेंगे सही बोल रहा हूं गलत बोल रहा हूं चार कन्ट्राक करने की जहुरत कि है यह चारों को एक ही कॉंट्राक में कंभाइन कर लो यह उपर वाले चारों क्या थे यह थे individual forward contracts यह नीचे वाला क्या हुआ है नीचे वाला एक่ाWb कॉंट्राक्त होगे पहले interest rate नीचे वाला एका Boden गया हाँ या ना अगर इतना समझ आता है तो लिखो ओके अब सुनना गेम कहां फज़ेगी यहां तक तो सब ठीक था गेम कहां फज़ेगी यह F को कैसे करोगे F is equal to S into one plus R whole to the power क्या 90 by 360, 180 by 360, 270 by 360, 360 by 360 क्या इस वज़े से यहां पे ऐसा F find करना पड़ेगा जो यह चारों को satisfy कर ले यह चारों को satisfy कर ले लेकिन अगर आप इन चारों को satisfy करने वाला F ढूंड होगे न तो उसकी जो value आएगी न वो अगर 90th day पे compare करोगे S into one plus R 90 by 360 तो उससे ज़्यादा आजाएगी और अगर last वाले से compare करोगे तो उससे कम आजाएगी सही बोल रहा हूं या नी यहांपे आप एसा कुछ करना चाहोगे की Middle कूछ find करना चाहोगे 180 बय 3 60 ऐसा कुछ करना चाहोगे पो यह रच्पी निटि डेस का होगा यह आपर क्या हो रहा था फिग हाले चालेट लेना एक सिंगल टाइम लेना तो अगर आप यह वाले फार्वार्ट 2016 इसकी बात करोगे न तो इसकी वैल्यू और इसकी वैल्यू मैच नहीं कर रही है मतलब हम यह बोलना चाहरे है तक एक्चुली सॉप जो है न सॉप इस और कॉम्बिनेशन ओफ ये तो ठीक है बट कौन से फॉर्वर्ड ओफ मार्केट फॉर्वर्ड ये लाइन समझाना चाहरा था मैं आपको सर ओफ मार्केट फॉर्वर्ड क्या होता है forward के लिए by definition time 0 की value क्या होती है बताना nil off market forward क्या होगा कि जिसकी time 0 पर value nil ना हो तो nil ना हो इसका क्या मतलब होगा कि अगर long party को value मिल रही है अगर long party का पल्टरा भारी है तो long party pay करेगा मान लिजे time 0 पर value to longest plus 5 तो off market FRS में क्या करना पड़ेगा पांच रुपए पे करो तुम हाँ या ना जैसे यहाँ पर देखो 25 रुपए और 22 रुपए ये था ना आईफोन वाला example आईफोन वाले के पास था 22 रुपए आईफोन था आईफोन था 22 रुपए का और e-scooter था 25 रुपए का जब ये बंदा e-scooter दे रहा था और आईफोन वाला 22 रुपए 22 रुपए का समान दे रहा था तो साथ में 3 रुपए cash भी दे रहा था क्यों हो? क्योंकि इसे plus 3 की value derive हो जा रही थी तो ये 3 रुपए दे के value को value को वापस 0 पे ले के आ रहा था nullify कर रहा था value को सेम तरीके से यहाँ पे क्या होगा? off market forward वो forward है जिसकी value time 0 पे nil नहीं होती है तो जो भी party winning हो जिसके तरफ ज़्यादा value आ रही हो वो party pay करता है ठीक है? तो swap की क्योंकि कभी value प्लस आ जाएगी कभी value negative आ जाएगी लेकिन end में क्या होगा? इसका जो weighted average value आएगी ना इसकी जो weighted average value आएगी वो कितनी आएगी? वो निल आएगी कभी positive रहे value कभी negative रहे इन सबका जब average calculate करोगे तो वो निल आ जाए that should be nil हाँ या ना सिर्फ एक ये point समझाना चाहरा था मैं आपको that's it इसके सबाव I have nothing more to add I am completely done with the topic of swaps ठीक है? वीडियो end कर रहा हूँ आपके कोई doubts है तो I will answer it or else thanks a lot take care bye-bye ये मैंने यहापे आपको equity swap और nifty और पता नहीं क्या फलान डिम्कान बता दिया ये सिर्फ और सिर्फ आपको conceptual clarity के ले था आपके books में तो ये example भी नहीं है आप totally ignore कर सकते हो अगर आप notes में नहीं लिखा तो और अच्छी बात है लिखना भी नहीं है भूल जाओ जो मैं समझाना चाहरा था वो बस ये वाला part था ये वाला this is what you should know additionally from what you learned in the previous video तो interest rates आप अच्छे से आए उसकी pricing आजाए ये पताओ कि value at time 0 is 0 ये पताओ कि pay or swap जो pay fix कर रहा है receive floating कर रहा है अगर interest rate बढ़ता है तो इसकी value positive हो जाएगी इतना पता हो आपको ये वाला जो मैंने अभी हाइलाइट किये आपको इन इस तर्कॉइस ब्लू टॉट और सॉट अफ कलर दिस पीस ये दूसरा पार्ट ये पताओ आपको ये और कम्क्लीटली डन नथे अर्बिट्राज रेप्लिकेशन रेट वाला पार्ट ये दिसक्स कर रहा हम आपको क्यों डेखना लेट्स से थी पार्ट रेट इस हंड्रेट रफ इस वन यूर्ट रफ ये हैं पिर रफ इस विपर्चंट रम पर्चंट तैम पिरट इस वन यूर्ट आपकुम्प्यूट नो आर्बिट्राच पॉवर्विट्राइश पर्वर्वर्वी थे इस्टेट इस प्रोंप्लस आरोल तो डिपावर्व टि थे कि case A case A say the market forward price say market F market forward price is 107 prepare प्रेडिंग प्रेडिंग प्लान किया हुए ना बैले देखना क्या हो रहा है यह मार्केट एफ क्या है यह एक्च्वल एफ है और यह क्या है कि इसका क्या मतलब होता है कि अब ट्रेटिकल एफ मिल रहा है एक सो पांच का और एक्च्वल एफ कि यह तो दोनों एक ही चीज़ तो इसको क्या करेंगे और इसको क्या करेंगे लॉंग को लॉंग करेंगे का क्या मतलब है लॉंग ट्रेटिकल एफ ट्रेटिकल एफ है क्या स्पॉट एए प्राक्टिकल यह देखो क्या करोगे आप कि यहां पर आप क्या करोगे यूविल से लेट्स लॉंग स्पॉट अब लॉंग स्पॉट एक सो पाच और पह चाहिए आपको थियुरेटिकल एफ के लिए स्पॉट क्लिक यह चाहिए कि प्राक्टिकल इबता है क्या करोगे यू विल सेल दिस एंड लॉंग दिस करें सेल दिस मतलब चलो पहले शॉट फॉवर्ड करते हैं पहले क्रिइट की अपने शॉर्ट पॉवर्ड की आपको 105 और मिल रहे हैं ठीक है न अब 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 क्या करोगे बताओ कि अब क्या करेंगे कि मैंने अभी तक जो लिखाए सब ठीक लिखा है कि क्या गलत है हाँ स्टार घाला। सौरी सॉसाथ होगा है जा हाँ का फुलते भी डर नहीं लग रहा है शॉट कर रहा हूं आज पूढ़ी नविले कि पहली गलती करो तो सब को दिखती है दूसरी दिखती ही नहीं है कि रहे नहीं 105 ठोड़ी होगा एक सो साथ होगा प्लिस किया एस प्लस किया यही करूंगा ना यह theoretical F का क्या मतलब है यह spot और इसका क्या मतलब है actual F cell F minus तो यहां पे हो क्या रहा है spot को long कर रहा हूं और forward को short कर रहा हूं यही position है ना मेरी तो मैंने F minus किया time 0 पे cash flow 0 S plus किया cash flow क्या होगा तो यह 105 है तो यह 105 है तो यह 105 हंड्रेट प्लस यह माइनस माइनस यह यह 100 आएगा कहां से हां मैं 100 किसी को दे रहा हूं तो मेरे पास 100 होना चाहिए ना आज में को खरीदना है spot में कहीं से लाना पड़ेगा ना तो वाट विल आई डू कि बारो एट कि वाट रेट कि क्या है वो कि कितना है देखना अब ज्यादा ठीक दिखेगे आपको पोजिशन कि कि इसी लिए ब्रेक नहीं देता मैं कि अब उद्धी काम करना बंद कर देती है अच्छे बहलेगे है टाइपो धगंती लिख दीदी यू बॉरो एट फाइफ परसेंट यू गेट हंड्रेड डॉलर्स आपने वही सो डॉलर यहां पर लगा दिये पॉट खरीद दिया ठीक है एफ शॉट कर दिया आपने विट्मी सो फार ओके आपने ये बॉरो किया सो एक साल के बाद कि एक साल के बाद कितना देना पड़ेगा हुआ हाँ या ना और क्या होगा एक साल के बाद कि यह एस प्लस तो पड़ा हुआ आपके पास कि आपने लेट्स कंसिड़र दिस तो भी पोटैटों हों बी आपकाल एक्ट्रीकल एक्ट्रलिकर एफ मेरेंंट साया आपने बुला यार एक आ रहा है 105 का एक आ रहा है 107 का ऐक आ रहा है 107 का तो 707 हो बेच देते 105 वाले को खरीद लेते हैं आपने यहां पर क्या किया होगा आपने सौर पर बैंक से उधार लिए यह सौर पर लेकिए आप मंडी चले गए वहां से एक किलो आलू ले आए और पर लिए और उसी समय कॉंट्राक कर लिया कि एक साल के बाद यहीं हुआ है ना एक साल बाद डिलिवरी कहां से तो के जो पढ़ा है घर पर जाके देदो के बोले हां ले पकड़ालू अपने हां कि ना कि एक साल के बाद बैंक विल टेल यू कि बहुत रीपे माइं मनी युल पे वन हंड्रेट फाइट इस नेगिटिव यह जो आलू पढ़े है आपके पास यह जो एस प्लस पढ़ा है यह हो जाएगा डिलिवर है ना एक तरीके से मैं यह लिख लेता हूँ यहां पर फ्लस अंट्रेड यह एस प्लस में क्या हुआ माइफ अंट्रेड प्लस पोटैटो जै तो यहां पर क्या हो गया डॉलर निल प्लस पोटैटो यह बढ़े हैं आपके पास हां कि ना यह यह ना position अब 105 रुपए दे दिये यह जो potatoes थे आपने यहापे potatoes deliver कर दिये ठीक है और इसके 107 रुपए मिल गए आपको हाँ या ना यहाँ की position क्या बनी है 2 रुपए मिल गए और potatoes आपने दे दिये ठीक है यह क्या हुआ plus 2 minus potatoes net position क्या बनी है जो potatoes यहाँ पड़े थे वही आपने हाँ deliver कर दिये net net में दो डॉलर बज़ गया हाँ या ना यह क्या है कि यह नो विट मी तो फार केस्टू देखना भी और थे रुपधे गए कि अगर्वें मार्केट प्रीजिजस लेट से बन जीरो वन अब क्या होगा एक्सो एक को मार्केट प्राइज जगता है और सुद्धें रहे प्रास due सौरी थेओरिटिकल प्राइज तो 105 रहा ना थेओरिटिकल प्राइज वंग जिरू फ़ाइज इस वन जीरो वन दिस वन जीरो वन अब यह सस्ता हो गया तो यहां क्या करेंगे यहां किया लॉंग यहां किया शौर्ट शौर्ट थेओरिटिकल एफ थेओरिटिकल एफ का मतलब क्या है s into one फ्लस आर होल्टु दी पाव़र t को शौर्ट करने बोल दिया है और इसको लॉंग करने बोला है तो लॉंग एस हाँ यह ना सुरी यार, long F है यह, actual F है, long F है, correct? मेरी क्या position होगी, देखना मेरी क्या position होगी, I'll go F plus, I'll go F plus, I'll go S minus, I'll go F plus and S minus, ध्यान से देखिएगा, मैंने एफ प्लस किया cash flow जीरो long forward में ट्री के है पैसे थोड़ी न देने यहां long किया यहां कितने लेने यहां पे plus आएगा या minus आएगा यहां long forward है यहां plus आएगा कि minus आएगा प्लस आएगा एगा तो दोस्त एक साल के बाद देने पड़ोने पाइसे यहां short किया था तो पैसे मिल रहे थे अब long किया थो पैसे देने पड़ेंगे कितने देने पड़ेंगे कि सब्सक्राक के एग समय कि मैंने बोल रहा हूं सो एक सो एक करेंट s- used the s- एस का what will be the impact of s- you what will be the impact of s- ए basically इंट दे रहा हो आपको तीन चीरों का सोचना है s को क्या करोगे f को क्या करोगे पैसे का क्या करोगे आपको ये पता है long f करूगा ऐसे का पैसा 101 देना पड़ेगा की मैं विए यह है नम 8 मृ ना दूसरा इसपार्ट को क्या करोगे स्पार्ट को क्या कर रहे हो बीशार्ट को देखना आपने किस आपने किस माइनस किस माइनस मतलब में आपने पोटाटो दे दिए तक डिलिवरड़ पोटाटो टेरी पेज़ लिएखना Just यह अगि योग अई- highly गो इस माइनस पैसे मिलेंगे यह नीमिलेंगे बहुत मिलेंगे यह हो पैसे आज ही मिलते हैं, पैस माइनस किया, कितने पैसे मिलेंगे, ये पैसे कहां डाल दिए, तो अब क्या होगा, ये आया प्लस हंड्रेड, ये आया माइनस हंड्रेड, नेट नेट में आ गया निल, माइनस पूटेटो, हाँ या ना, ये जो 105 रुपए इंवेस्ट किये थे, ये ए तो यहां पर मिल गए प्लस पोटाइटोस हां या ना पोटाइटोस पोटाइटोस कैंसल नेट नेट में चार रुपए येस और नो इट विल हेल्प यू अगर आप इससे उपर नीचे कर लें बस कि आपने यहां पर एफ प्लस किया ना एफ प्लस मतलब क्या एक साल के बाद आप 105 101 रुपए देंगे और आपको पोटाइटोस मिलेंगे यह पोजीशन है आपकी कि हाँ यह ना पुल मिलाके बोल क्या रहा हूं यह तो मैंने आपको पूरे के पूरे स्टेप्स दिखाएं आर्बिट्राज के आपसे एक्जैम में क्या पूछेगा आर्बिट्राज का गेन बताओ यहां पर दो डॉलर था वो कैसे आ रहा था यह दोनों का डेल्टा दो डॉलर यह दोनों का डेल्टा कितना है चार डॉलर यहां पर गेन कितना आएगा चार डॉलर एक्जैम में यही पूछ रहा है स्टेप्स क्या होंगे आर्बिट्राज के वह आपको समझ आने चाहिए आपको कैसे समझ आ जाएगा जो सस्ता है वाटेवर इस चीप यू विल गो अधिके से इसको अब इंटर्प्रेट कर रहा हूं एस इस टेओरिटिकल एफ शॉट जाना मतलब माइनस एस इंटू वन प्लस आर होल्ट टू दी पावर्टी इसका मतलब एंड यहाना यहाना यह हुआ है ना माइनस एस मतलब शॉर्ट एस वह ही किया हुए है और माइनस वन प्लस आर होल्ट दी पावर्टी मतलब वन प्लस आर होल्ट दी पावर्टी क्या था इंट्रस्ट की कॉस्ट अब यह हो रहा है माइनस में तुम्हें को क्या मिल रहा है इंट्रस्ट इंकम यह कब मिलेगी यहां याना वन प्लस आर होल क्लुम टुप्ति टू इन्टरस्ट कॉस्ट माइनस फर्लबस आर होल टू इन्टरस्ट कॉस्ट इस एक्वर ट्रस efficacy को इनकम को मिलेगी इन्वेस्ट इनक्स है यहां पर क्या किला है Netflix UK को शोट कियai इससे मतलब नहीं है लोंग क्या कर रहा है लांग क्लास ठियोरे टिकल F इसका प्लस एस इन्टो वन सार होल्टो पावड़ी इसका क्या मतलब अप्लस एस और पलस बास और क्लास तभी तो वह कॉस्ट पे कर रहे हैं हाँ या ना कि के जी है पक्का श्याथ है यह तो बन गया बताओ चल क्या रही है हम क्यूं पढ़ रहे हैं हम पतानी चालू कहां से हुए थे हम पतानी पहुंच कहां गए देखना अगर स्पॉटरीट सव और इंट्रस्टेट पांच परसेंट है तो एफ कितना होना चाहिए एक सो पांच अगर मार्केट एक सो पांच नहीं होगा तो क्या होगा आर्बिट्राज गीम एक पांच कब यह सब मेक्ट यह टा Si ता था रिस्क लेस्स प्रॉफेट प्लस जीरो इंवे tim है तो कितने पैसे की कर सकते है हमक्त थे हम उस्क्षा का हम सब्सक्राइब प्रबाटी सटो टूटन निडोल नीदॉ लिए ने कर सकते हूं कौं कौन कर सकता है हर बंदा हर बंदा unlimited funds पर आर्बिट्राज कर सकता है आप मैं everyone in this class everyone in this financial industry if we get into doing arbitrage what will happen the arbitrage gain will be juiced out the arbitrage gain का juice बचे गई नहीं तर फिर यह होती नहीं होगी नहीं there are algos in play who are already doing it तो आपको करने की जगह नहीं बचेगी कि आपके लिए करने की जगह नहीं बचेगी वैने वराइटीच आर्बिट्राज अच्छलों ठीक है गिव में टू मिनिट्स यू विल बी ओन कि एक सेपरेटली बात करेंगे कि आर्बिट्राज गें डेसंट रिक्वाइर एनी इन्वेस्मेंट तो आर्बिट्राज को रोकने का कोई तरीका ही नहीं मार्केट में और एवरीवन प्रिट्राज गें डेन देट्टीच विल मैंच इट्सेल्फ अन सच अब दाए अब देखो न क्या होगा हर बंदा उठाके स्पॉर्ट को लॉंग करेगा फॉर्वर्ड को शॉट करेगा तो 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 सपॉर्ट महंगा होता जाएगा पॉर्वर्ड सथा ओता जाएगा ठीक है यह जो पहला वाला केस था दिस केस इस कॉल्ड कैश एंड कैरी कैश एंड कैरी क्यों बोल रहे हैं कैश एंड कैरी कि देखना एक बास को अब टेस्ट वन से एक स्केंड पर कि दिस केसे स्कॉल्ड रिवर्स कैश एंड कैरी कि इफ्यार इन लेवल वन एंड लिस्निंग तो दिस वीडियो यू कैन सिंप्ली इग्णोर इस नेंश इफ्यार इन लेवल टू दें जस्ट राइट इस नेंश परक नहीं बढ़ता आपको पता होना मदब कॉंसेप्ट तो यहीं चलेगा कॉंसेप्ट तो ऐसे लेवल वन में नाम नहीं है लेवल टू नाम ले लेते यह जुए यह था आर्बिट्राज अथिए आर्बिट्राज का इंपक्स क्या होगा थे और इटिकल एफ पॉइंट नम्बर थी लिखना यह आपर कि इंपाक्ट ओफ न और बिट्राज actual F will be equal to theoretical F in long in long run reason case A में क्या होगा F minus किया था और S plus किया था F minus किया F का भाव गटेगा S plus किया S का भाव बढ़ेगा ultimately ultimately actual F will be equal to theoretical F which is S into 1 plus R hold to the power T और case B में क्या हो रहा है F plus किया था S minus किया था F का भाव बढ़ रहा है S का भाव गिर रहा है ठीक है why zero investment ma'am that's the definition no if it requires investment then it will have some friction arbitrage is frictionless profit this was whether this is the case if theoretical price is not equal to actual price if theoretical F is not equal to actual F then this would happen correct अगे चल रहा हूँ अब देखना अगला piece करा रहा हूँ अब let's say you are in the position of Mekdis who is thinking कियार मैं दो चीज़ें कर सकता हूँ I need potatoes after one year I can do two things I can do one of these two things क्या I can either buy at spot I can either buy at spot or or enter into a forward contract यही दोनों मैं से एक चीज़ करेगा न मैंकडीस हाँ की ना अच्छा मुझे एक बात बताओ अगर यह दोनों मैं से एक चीज़ कर सकता है if if it can do either of these then if this if this is costing hundred if this is costing five percent then then theoretically he should pay how much and actually मैं how much should he pay क्योंकि अगर इन दोनों में difference हुआ तो फिर मस्ती चालू ठीक है ना तो कुल मिलाके यह दोनों के दोनों सेम ही होने चीज़े तो that's why f is equal to s into one plus r hold to the power t सर यह तो हमको पता ही है यही तो prove करता है arbitrage मैंने तो तुम्हें कहा था भरोसा कर लो कि मैं सही कह रहा हूँ यही तो prove करता हूँ कि देखो अगर same नहीं होगा तो same हो जाएगा ultimately अब अगर कोई f plus की position में जा रहा है तो उसका जो उसके उपर जो financial repercussions होने चीए वही repercussions उसके उपर होने चीए कि जो s into one plus r hold to the power t के उपर जा रहा है हाँ या न न सही कह रहा हूँ न मैं कि मैंने forward contract enter कर लिया मैंने option टू लिया मैं मैं मैंगडी मैंने option टू लिया मैंने f plus किया 105 उर्पए पर ठीक है कि एस वन आया 125 उर्पए मेरा फायदा है कि नुकसान है हाँ या लॉस मैं गयन किता है है 20 आप्रेजंट वैल्यों फ्रेंटी आप कौन से टाइम पर कर रहा हूं मैं करेंगे उसके बाद बेसक्रेव करेंगे नहीं करेंगे लास्ट या पर प्रेजंट वैल्यों मैं तो वेसी पूछँ लिए कि ऐसा नहीं है मैं जो गड़्डा कूद उससे कूद नहीं है कि सिलेक्शन करें गूदना ऐसे नहीं है तो आप कोई भी आंसर दीजिए आप सब्सीक्वेंट कुश्चन मैंने f प्लस किया था 105 पे s1 is 125 एक साल के बाद क्या गेन होगा 20 प्रेजेंट वैल्यू करना पड़ेगा क्या नहीं मैं देख ही टाइम वन पे रहूं तो यहां पर 20 आएगा इसकी कोई प्रेजेंट वैल्यू की बात ही नहीं आ रही पक्का अगर मैंने f प्लस नहीं किया होता अगर मैंने f प्लस नहीं किया होता मैंने किया होता s प्लस मैंने किया होता s प्लस तब मेरा क्या गेन होता हूं मैंने f प्लस नहीं किया होता है यह डाइड ड़न एन f प्लस देन वाट वुड वुड वी मैं इंस्टेट अफ प्लस इफ आफ ड़न एन एस प्लस मैं यहां पर एस प्लस खरीटता तो क्या गेन होता तो सेम गेन होता कोई फरक नहीं आता क्यों मैं आपको बोल रहा हूं दो चीज़ें कि I want to be in a position such that at time one I have my potatoes in hand I can enter into this position by two roots root number one s plus कर और interest कॉस्ट बियर कर है ना s plus कर और interest कॉस्ट बियर कर option number two f plus कर f plus करने पर कितने का पड़ा 105 s plus करने पर कितना का पड़ा 100 interest cost cost कितने की पड़ी पांच यह कितने का बड़ा 105 फो कितने का गया 125 प्रॉफिट कितने का आया 200 रुप हैं बोद केसे यह स्नू करेक्ट अब आपकी बुक्स एक फालतू का नया कॉनसेप्ट लिकें वो बोल रही है तो नो दो दो वोड़ इसकाल्ट रैप्लिकेशन जैंग थैंगे रहाएं आप अब यह क्या पीट्ट अफाव़ड कॉन्ट्राइक यह और हो चुका यह आल्रेड़ी से रिवाइज करा रहा हूं दूसरी भाषा में सेम चीज़ बढ़ रहा हूं how can you replicate a forward contract by going s plus and bearing interest cost सरी हो चुका है पहले ही हाँ देखो हाँ do you how do you replicate a f plus by doing an s plus and paying the borrowing cost सो s plus plus borrowing cost this is the replication है आपकी books पूछेंगी देखना आपकी books की पहली लाइन बढ़ रहा हूं मैं सी बुक की the first line of c book the first question learning module self-assessment test which of the following position correctly describes how to replicate a long forward position how do you replicate a long forward position long forward position कैसे replicate करते हैं बताना कि भाई बाइंग एड़ स्पॉर्ट पाइंग एड़ स्पॉर्ट एंड यह क्या है एंड बॉरोइंग एट आरे यह यह ना लॉंग स्पॉर्ट बॉरो एट आरे ओप्शन नमबर वन देखना बोल रहा है इसलर रिस्क फ्री बॉंड इसलर रिस्क फ्री बॉंड अस्ट प्री बॉंड मतलब देखना एक बार अगर आप एक रिस्क प्री बॉंड को सेल कर रहे हो तो आप कौन हो इस अधानी यह इंवेस्टर आगर तुम ऑड्रे बॉंड सेल कर रहे हैं तो तुम इसूर यह इंवेस्टर क्या करता है एंट्रेस्ट देता है कि लेता है झाले है इस्चुर पेड शॉखिंटरस्ट पेज इंट्रस्ट या फिर वॉरो ऑरोस तो को पे बोरेंट आर्रेयर्ष क्या मतलब हुआ कि शॉट और एफ क면 या ना हम तो reimatic nd क्या ॊआ बोल रहे emphasize व Un fusion बोल रहा है लॉंग ऐफ इस इक्वल टू लॉंग एस शॉर्ट आरेफ बॉंड इस इस कॉल्ड रेप्लिकेशन ठीक है अभी से सीख लो लेवल टू में तो इंतहा कर देता है रेप्लिकेशन ठीक है आपकी बुक्स पढ़ रहा हूं देखना एक बात है कि एक लोंग फॉर्वार्ड पोजिशन इस शॉटिंग रिस्क फ्री बॉंड इंद बाइंग एकैश मार्केट पोजिशन इन्धी अंडर लाइंग हाँ या ना अब बताओ यह क्या होगा कि शॉर्ट ऐफ क्या होगा यह तो लॉंग फ ठागे अब बता ओ शॉर्ट आफ क्या होगा शॉर्ट एस और लॉंगА्रे और हां या न रेप्लिकेशन डन कु कि एक बार यहां पर लिख लो रेप्लिकेशन की नाम पे रुको यह point number 3 था न, point number 4, यहां लिख लो replication, f plus is equal to s plus plus rf bond minus, और f minus is equal to s minus and rf bond plus, यह plus का क्या मतलब है, इन्वेस्ट किये, यह minus का क्या मतलब है, borrow at rf, short at rf, ठीक है, और spot market में plus और minus, यह तो लिखी दिया है, मैंने, ठीक है, any queries, biggest query, class of children, जान कब बख्ष होगे हमारी, बख्ष दी, done for the day,